So hi everyone, welcome back to this greatest platform of education Physics Wallah PW के इस क्षितिज बैच में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। मेरा नाम है हितेश, आपका दोस्त, आपका मेंटर, एंड हम लोग पढ़ रहे थे chemical bonding. सो बच्चा, this is lecture number fourth of chemical bonding. तीन lecture हम ऑलरेडी डन कर चुके हैं जिसमें हमने बेसिक से शुरू किया था। Then second lecture में हमने सारे मॉलिक्यूल्स की हाइब्रिडाइजेशन, ज्योमेट्री, शेप, ये सब निकालना सीखा। अब आप सारे मॉलिक्यूल्स, कोई भी मॉलिक्यूल्स आ जाए, कोई छोटा मॉलिक्यूल्स, कोई बड़ा मॉलिक्यूल्स, किसी भी स्टेरिक नंबर का, आप सबकी शेप बताने में सक्षम हो। Then उसके बाद हमने covalent character, ionic character, Fajans rule, dipole moment, ये सारे एस्पेक्ट पढ़े। एंड आज हम पढ़ने वाले हैं molecular orbital theory. बच्चा ये बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है chemical bonding का, या पूरी chemistry का ही कहें। molecular orbital theory आज से पहले आपने बहुत बार पढ़ा है, बहुत बार समझा है, मगर फिर भी स्कैटर्ड है, धुंधला है। वो सारी चीजें साफ कैसे होंगी, आज हम वो सारी चीजें साफ करेंगे। जो सारी चीजें ब्लर हैं उन सब चीजों को क्लियर किया जाएगा। तो बस आराम से, इत्मीनान से ये lecture देखो। पूरा lecture देखने के बाद molecular orbital theory में आपको कोई डाउट नहीं रहेगा, कोई क्वेश्चन आपका नहीं रुकेगा। सारे क्वेश्चन आपके, चाहे पीवाईक्यू हो, चाहे जो नए प्रैक्टिस क्वेश्चन आप कर रहे हो वो, या फिर आने वाले एग्जाम में जो क्वेश्चन है वो सब क्वेश्चन आपके लग जाएंगे। सो शुरू करते हैं lecture नंबर फोर्थ। देखते हैं सबसे पहले क्या क्या टॉपिक्स हमें इसमें पढ़ने हैं। तो ये है टॉपिक्स का नाम, ये टॉपिक्स हम बच्चे यहाँ पर पढ़ने वाले हैं, ये टॉपिक्स हम समझने वाले हैं। सबसे पहला टॉपिक्स molecular orbital theory. इस पूरे lecture में ही हम क्या पढ़ने वाले हैं आप ये समझ लो, molecular orbital theory हम बच्चे समझने वाले हैं, एमओटी हम समझने वाले हैं। यही हमारा टॉपिक रहता था, ये हमें पढ़ना है। पूरे lecture में आपको कंप्लीट molecular orbital theory समझ में आएगी, बट स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। सबसे पहले हम molecular orbitals क्या होते हैं, कैसे समझा जाता है, उनको जानेंगे। molecular orbitals बनते कैसे हैं, है ना। एटॉमिक orbitals आपको पता है, आपको कोई कहे एस कैसा दिखता है आपको पता है स्फेरिकल दिखता है। आपको कोई कहे पी कैसा दिखता है आपको पता है डंबल शेप का दिखता है। अगर आपको सिग्मा वन एस कोई कह रहा है, सिग्मा स्टार वन एस कोई कह रहा है, sigma two P, sigma star two P Z, ये सब अगर आपको कोई कह रहा है, इन सब की शक्ल, इनकी सूरत, इनकी करेक्टरिस्टिक्स कहां समझी जाएगी, यहां पर समझी जाएगी molecular orbitals में। ठीक है, ये टॉपिक्स वहां पर हम पढ़ेंगे। Then molecular orbitals orbitals जानने के बाद हम molecular orbitals diagram बनाने लगेंगे। एमओ डायग्राम बनाना हम सीखेंगे। क्या सीखेंगे बच्चे हम? एमओ डायग्राम्स बनाना हम सीखेंगे। और उसके अंदर सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे, होमोन्यूक्लियर। क्या पढ़ना है बच्चे? होमोन्यूक्लियर पढ़ना है एंड हेटेरोन्यूक्लियर हमें पढ़ना है। ये टॉपिक्स अब हमारे को पढ़ने हैं। और एक बार ये टॉपिक आप ध्यान से, तरीके से एंड मन से अच्छे से एक बार समझ लोगे, है ना, पूरी वीडियो देख लोगे तो I can assure आप आराम से दो तीन मार्क्स के क्वेश्चन यहाँ से उठाओगे अगर पेपर में आते हैं तो। कई बार तो ऐसा हुआ है चार मार्क्स का molecular orbital theory ही आपके जैम में आया था।
तो क्या पता इस बार भी ऐसा हो जाए। चलिए शुरू करते हैं हमारा टॉपिक, है ना। सबसे पहले एंट्री करते हैं, इंट्रोडक्शन से एंट्री होगी, ठीक है। तो molecular orbital theory, अब आप अपने बुक्स में, अपनी नोटबुक्स में हेडिंग डाल सकते हो कि आप molecular orbital theory पढ़ने जा रहे हो। आराम से पढ़ेंगे, समझ के पढ़ेंगे बच्चे। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं, ये एक ऐसी थ्योरी है, इसके ऊपर आ, मतलब कि किस प्रिंसिपल पे बेस्ड है, तो it is based on LCAO principle. ये क्वेश्चन भी मान लो बन सकता है स्टेटमेंट वाइज, तो आप लिख लो it is based on LCAO principle, based on LCAO principle. अब LCAO प्रिंसिपल क्या होता है? ये LCAO प्रिंसिपल क्या है? ये है sir linear combination of atomic orbital. तो यहां पर क्या हेडिंग डालेंगे बच्चे, लीनियर कॉम्बिनेशन। जस्ट लिख लो कि ऐसा होता है, linear combination of atomic orbital, ठीक है बच्चा, ऑफ एटॉमिक orbitals. अब एक और चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, ठीक है। अब देखो, सबसे पहले ये linear combination of atomic orbitals बच्चे कहता क्या है, तो ये ध्यान रखना, molecular orbital theory में एटॉमिक orbitals होते हैं वो कंबाइन होते हैं और उससे आपको molecular orbitals मिलते हैं। तो एक बात ध्यान रखना, जितने ज्यादा एटॉमिक ऑर्बिटल, मतलब जितने number of atomic orbitals combine होंगे उतने ही आपको molecular orbitals मिलेंगे। लेट सपोज दो एटॉमिक ऑर्बिटल कंबाइन हो रहे हैं तो दो molecular orbital मिलेंगे। एक का नाम होगा बॉन्डिंग molecular orbital, एक का नाम होगा नॉन बॉन्डिंग molecular orbital. कोई लोग कंबाइन नहीं हो पाते तो वो किस में चले जाते हैं, नॉन बॉन्डिंग molecular orbital में बच्चे वो चले जाते हैं। तो सबसे पहले हम समझेंगे, यहां पर हम लिखेंगे when two atomic orbitals combine according to LCAO principle. LCAO principle कुछ नहीं बताता, एक छोटी सी स्टेटमेंट आपको बताता है, वो मैं आपको बताऊंगा। According to LCAO principle, then two molecular orbitals will form. Then two molecular orbitals, लिखना बहुत जरूरी है बच्चा, molecular orbitals will form. Notes बनाने अच्छे से, ठीक है। उन molecular orbitals का नाम होता है क्या, उन molecular orbitals का नाम होता है, एक का नाम होता है बॉन्डिंग molecular orbital और एक का नाम होता है एंटी बॉन्डिंग। कैसे बनते हैं, क्या होता है, किस तरीके से दिखते हैं, वो सब बताएंगे। आपका हमेशा ये रहना चाहिए कि प्रेजेंट में क्या चल रहा है वो, इसके बाद का क्या समझ में आएगा वो टेंशन मत लो, वो अगले पांच मिनट में सब कुछ क्लियर होता चला जाएगा। अभी प्रेजेंट में जो लाइन लिखी है वो समझो और उसके बारे में आगे बढ़ते जाओ। यहां पर क्या होगा, बॉन्डिंग molecular orbital, दो ऑर्बिटल्स बनते हैं, एक बनता है आपका बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर और एक anti bonding, bonding molecular orbital, ठीक है। इसको आप कैसे लिखते हो, BMO से बच्चे आप इसको लिखते हो। एंड दूसरा आपका क्या बनता है, दूसरा आपका बनता है sir anti bonding.
मोलिकुलर ऑर्बिटल, जिसे आप क्या कहोगे, ए बी एम ओ बच्चे आप कहोगे, ठीक है, ए बी एम ओ आप इसे कहोगे। अब बच्चा समझना ये है कि ये दिखते कैसे हैं, ये मोलिकुलर ऑर्बिटल दिखते कैसे हैं, वो हमें नेक्स्ट स्टेप होगा। एल सी ओ प्रिंसिपल यही कहता है कि भाई वो एटॉमिक ऑर्बिटल्स कंबाइन होंगे जिनके अंदर सिमेट्रिकल, जिनकी एनर्जी गैप कंपेरेबल होगा और सिमेट्री भी कंपेरेबल होगी। मतलब कि वो वाले जैसे कि एस और एफ ऑर्बिटल कभी भी नहीं कंबाइन होंगे, ऐसे ऑर्बिटल ही कंबाइन हो पाएंगे जिसमें एनर्जी गैप कंपेरेबल होगा, सिमेट्री कंपेरेबल होगी, वही कंबाइन हो पाएंगे। अभी हम कंबाइन करना सीखेंगे। अभी जस्ट एक हेडिंग हमने डाली है। अब बच्चा एक बात और मुझे आपको समझानी है, जैसे हम पढ़ते थे हाइब्रिडाइजेशन, आपने अभी थोड़ी देर पहले हाइब्रिडाइजेशन समझा था, आ, मतलब प्रीवियस lecture में आपने हाइब्रिडाइजेशन समझा। अब आप molecular orbital theory में हैं, हमें यह जानना है कि molecular orbital theory कैसे काम कर रही है, हाइब्रिडाइजेशन कैसे काम कर रही थी, इन कुछ बातों को भी हम समझते हैं। तो एक छोटा सा ये पॉइंट देख लो, हालांकि I know exam में यहां से एज सच कुछ नहीं है, मगर फिर भी आपको थोड़ा सा ये पॉइंट पता होना चाहिए कि भाई हाइब्रिडाइजेशन और molecular orbital theory में अंतर क्या पड़ जाता है, molecular orbital theory में अंतर क्या पड़ जाता है, ठीक है। देखो बच्चे, हाइब्रिडाइजेशन में आप क्या कर रहे थे, जैसे हाइब्रिडाइजेशन में एक कार्बन था, उसका एक एस था, उसका एक पी था। आपने कहा कि ना तो एस बॉन्डिंग करने जाएगा ना पी बॉन्डिंग करने जाएगा, पहले ये दोनों मिलेंगे और एक sp3 बनेगा और वो बॉन्डिंग करने जाएगा। इन दोनों के मिलन को ही, मिक्सिंग ऑफ ऑर्बिटल्स को ही आपने हाइब्रिडाइजेशन कहा था, और ये प्रोसेस होने के बाद जो ऑर्बिटल्स मिल रहे थे उनको आपने हाइब्रिड ऑर्बिटल्स कहा था। आपने ये कहा था कि सर ये कार्बन है, कार्बन के पास एस ऑर्बिटल है, ये रहा एस ऑर्बिटल, कार्बन के पास पी ऑर्बिटल है, ये रहा पी ऑर्बिटल, ये दोनों कंबाइन होंगे सर और आपको क्या दे देंगे, एक हाइब्रिड ऑर्बिटल देंगे sp3। ये बात आपने कही थी, sp3 hybrid orbital मिलेंगे। ऐसे ही molecular orbital theory में बच्चे क्या होता है, molecular orbital theory में हम समझते हैं क्या होता है। पहले हाइब्रिडाइजेशन में ये बात समझ में आई कि अलग अलग एनर्जी की चीज एक इक्वल एनर्जी का हाई और हाइब्रिड ऑर्बिटल दे रही है, है ना। हाइब्रिडाइजेशन की डेफिनेशन में ही हम ये बात कह रहे थे कि हाइब्रिडाइजेशन का मतलब होता है mixing of atomic orbitals of different energy to get a hybrid orbital of equivalent energy, same energies, ताकि एक अलग अलग एनर्जी के कंबाइन होके सेम एनर्जी का कुछ प्रोडक्ट दे रहे हैं। तो हाइब्रिडाइजेशन में क्या होता है, अलग अलग एनर्जी का कुछ कंबाइन होकर अल्टीमेटली जो चीज हमारे पास आती है, जो ऑर्बिटल्स हमारे पास आते हैं, वो सेम एनर्जी के होते हैं। मगर molecular orbital theory में यहां नहीं होता। सपोज ये हाइड्रोजन है।
ये हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन का वन एस है, ये वन एस है। अब ये दोनों कंबाइन होंगे और एच टू का मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल आपको मिलेगा। ये आपने देखा होगा, ऐसा नहीं है कि आपने ये नहीं देखा होगा, ये इतना तो हमेशा पढ़ के आए होंगे हर कोई, सिग्मा वन एस और सिग्मा स्टार वन एस। तो बच्चे यहां पर डिफरेंस क्या आया? डिफरेंस ये आया कि molecular orbital theory में कंपेरेबल एनर्जी वाली चीज अलग अलग एनर्जी का कुछ प्रोडक्ट दे रही है, दैट इज अलग अलग एनर्जी की ऑर्बिटल्स दे रही है, और यहां पर अलग अलग एनर्जी वाले सेम एनर्जी का एक ऑर्बिटल देती है। ये बातें जस्ट आपके पास होनी चाहिए, जस्ट आपको पता होना चाहिए, इतना मैं आपको कह रहा हूं, ठीक है, इतना मैं आपको कह रहा हूं, यहां तक आपको समझ में आना चाहिए। इसके बाद अब ये देखते हैं कि पूरे molecular orbital theory में, पूरी molecular orbital theory में बच्चे आप पढ़ने क्या क्या वाले हो। तो अगर मैं बात करूं यहां पर हमारे पास, अगर हम बात करें पूरी molecular orbital theory में हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं वो देख लेते हैं एक बारी। तो यहां पर ध्यान रखना, ये है हमारे पास एम ओ टी, ठीक है बच्चे। देखो पूरी molecular orbital theory में सबसे पहले हम शुरू ही कैसे करते हैं molecular orbital theory, atomic orbitals को मिक्स करते हैं। भाई मॉलिक्यूल क्या है, एक बच्चा दूसरा बच्चा, इन दोनों की कॉम्बिनेशन हुई और एक मतलब ये एक एटम है, ये एक एटम है, ये सिंगल पर्सन, ये सिंगल पर्सन, ये दोनों कंबाइन हो गए, एक कपल बन गया। Hydrogen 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 combine हो गए, एक मॉलिक्यूल बन गया। तो पहले एटॉमिक orbitals थे, वो एटॉमिक orbitals कंबाइन होके molecular orbitals बनते हैं। तो सबसे पहले बच्चा देखा जाएगा क्या, मिक्सिंग ऑफ एटॉमिक orbitals. हाँ जी, क्या देखा जाएगा, मिक्सिंग ऑफ एटॉमिक orbitals हम देखेंगे, ठीक है। Then mixing of atomic orbitals, जब एटॉमिक orbitals है ना, दो बच्चे कंबाइन हो गए हैं तो एक जो बना है वो क्या है, मॉलिक्यूल बना है, और वो मॉलिक्यूल के अंदर क्या होगा, molecular orbitals. तो आपके पास अल्टीमेटली molecular orbitals आ गए होंगे, वन एस वन एस कंबाइन होकर सिग्मा वन एस बन चुका होगा। वो सिग्मा वन एस दिखता कैसे है सर, वो हमें समझना है। तो अगली हेडिंग डालेंगे क्या, पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन, है ना, कि भाई ये पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन दे कह दो, या फिर आप कह दो क्या molecular orbital, just molecular orbitals लिख लो, या फिर लिख दो pictorial representation of molecular orbitals. Heading आएगी क्या, molecular orbitals की ही। देन बच्चे आप सक्षम होंगे, अब molecular orbitals आपके पास बन गए होंगे, तो आप ये करने में सक्षम होंगे कि इस molecular orbitals को यूज करके molecular orbital diagram बना लो। तो बच्चा आप क्या बनाओगे, molecular orbital diagram आप क्रिएट करोगे, है ना।
Molecular orbital diagram. भाई किस किस को molecular orbital theory से डर लगता है कि सर ये देखकर तो है ना, ये ये वो वाली सब्जी है जिसको देखकर मेरा जी खराब हो जाता है, ये सब्जी मैं कभी नहीं खा सकता, खा सकती, है ना। ये ऐसा नहीं है भाई, अच्छे से है ना, इसको अच्छे से प्रेजेंट करके हम देंगे आपको, है ना। कई बार खाने की प्रेजेंटेशन अच्छी होती है तो वो खाना खाया जाता है, तो इसको ऐसे प्रेजेंट करके देंगे कि आप इसको अच्छे से डाइजेस्ट कर लोगे, है ना। मगर कई लोग जिद्दी होते हैं, टेस्ट करने से पहले ही मना कर देंगे कि नहीं नहीं सर ये सब्जी तो खानी नहीं है। तो ऐसा रिजिड नहीं बनना, ऐसा रिजिड नहीं बनना, पढ़ने से पहले ही ये नहीं करना कि अरे नहीं सर ये नहीं, अपना हो गया है टाटा बाय बाय, ये नहीं हो पाएगा, है ना। ऐसा नहीं करना भाई, हो जाएगा, सब हो जाएगा, थोड़ा सा विश्वास रखो। इतना आप अभी तो आप कई दिनों से पढ़ ही रहे हो मेरे से, तो आपको इतना तो पता लग ही गया होगा कि चीज़ें सब कुछ समझ में आएंगी। देखो molecular orbital diagram पढ़ने के बाद बच्चे आपको क्या पढ़ना है, करेक्टरिस्टिक्स पढ़नी है molecular orbital diagram की, करेक्टरिस्टिक्स ऑफ एमओडी, जैसे कि भाई कौन होमो है कौन लूमो है, ये सारी बातें बच्चा आप इसके अंदर पढ़ोगे, ठीक है। तो ये एक सेकेंड इसको उतारो। अब ये पहला टॉपिक हम शुरू करते हैं, that is mixing of atomic orbitals. तो बच्चे मिक्सिंग ऑफ एटॉमिक orbitals के लिए सबसे पहले एटॉमिक orbitals को मिक्स करने से पहले कंडीशंस क्या है एटॉमिक orbitals की मिक्स होने की, तो ये लिखना heading conditions of mixing of atomic orbitals. क्या हेडिंग डालेंगे बच्चे, condition of mixing of atomic orbitals, atomic orbitals के मिक्स होने की कंडीशंस, ठीक है बच्चे। देखो भाई ये सिर्फ एलसीओ प्रिंसिपल ही है, ये ये एक्चुअली में एलसीएओ प्रिंसिपल ही है, linear combination of LCO principle. ये इतनी ही बात कहता है कि वो वाले एटॉमिक orbitals कंबाइन अच्छे से होंगे for better mixing, atomic orbital should have less energy gap and atomic orbital should have same symmetry. यहां पर लिख लेना फॉर बेटर मिक्सिंग, है ना, वो एटॉमिक orbitals, अगर एटॉमिक orbitals की हम मिक्सिंग ऑफ एटॉमिक orbitals पढ़ रहे हैं, उनकी कंडीशन पढ़ रहे हैं, तो for better mixing atomic orbital should have, क्या क्या चीज होनी चाहिए बच्चे, दो चीज होनी चाहिए, should have less symmetry, should have less symmetry, oh sorry, should have same symmetry, less energy gap लिख लो पहले, should have less energy gap and same symmetry. और क्या होना चाहिए बच्चे, सेम सिमेट्री भी उनके पास होनी चाहिए। बोलो हाँ या ना। बेटर मिक्सिंग के लिए एटॉमिक ऑर्बिटल्स के पास एनर्जी गैप क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए और सेम सिमेट्री होनी चाहिए। अभी मैं आपको थोड़ा सा एक और आ, शक्ल सूरत दिखाता हूं कि molecular orbital diagram आपको दिखेंगे कैसे। दो तीन टाइप के हम molecular orbital diagram पढ़ने की कोशिश करते हैं। जैसे बच्चे एक चीज मैं आपको समझाता हूं, ये देखने की कोशिश करना। यहां पर है आपके पास क्या, ए टू टाइप का कोई मॉलिक्यूल है, है ना, हाइड्रोजन टाइप का, मतलब कि जो दोनों ही सिंगल पर्सन थे, ये हाइड्रोजन और ये हाइड्रोजन, जो दोनों ही सिंगल पर्सन थे, जब वो एक कपल बने तो ये जब एक जैसे होंगे, हाइड्रोजन हाइड्रोजन बिल्कुल एक जैसे होंगे, आइडेंटिकल होंगे, होमोन्यूक्लियर होंगे, तब कैसे उनके डायग्राम्स बनते हैं, आइए समझते हैं। देखो बच्चा, ये लेट सपोज ए है, ये दूसरा ए है, ठीक है, इसको और इधर ले लेते हैं, ये ए है, ये एक और ए है, ठीक है, ये इस ए का लेट सपोज एटॉमिक ऑर्बिटल हो गया, ये इस ए का एटॉमिक ऑर्बिटल हो गया, ठीक है, इसे हमने क्या कहा, एटॉमिक ऑर्बिटल, ये एटॉमिक ऑर्बिटल कहा। ये दोनों कंबाइन होंगे तो आपको दो क्रिएशन मिलेगी, है ना। ये किसकी है भाई, ये ए टू की है। यहां पर बीएमओ मिलेगा आपको और यहां पर बच्चे आपको क्या मिलेगा, anti bonding molecular orbital, bonding molecular orbital and anti bonding molecular orbital. A two क्या है, अब क्योंकि देखो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी एक ए और दूसरे ए, ये क्या होता है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का सिंबल है ना, इसे सी एच आई काई बोलते हैं, कोई इसे अलग अलग नाम से प्रोनाउंस करता है, सी एच आई, ये इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का सिंबल है। जब इन दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सिंबल है तो इन दोनों के एटॉमिक ऑर्बिटल ए और ए के एटॉमिक ऑर्बिटल भी सेम एनर्जी पे होंगे, ये बात ध्यान रखना। ए और ए के एटॉमिक ऑर्बिटल क्या होंगे, सेम सिमेट्री पे होंगे, अब सेम एनर्जी पे होंगे। अब लेट सपोज आप क्या पढ़ रहे हो, अब लेट सपोज आप ए टू को पढ़ना चाहें, ए टू को पढ़ लिया आपने, ए बी को पढ़ते हैं, जिसमें आपने पहले कंडीशन ले ली कि सर बी की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है, ए से ज्यादा है। तो बच्चा ध्यान देना, जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होगी उस एटम का एटॉमिक ऑर्बिटल ज्यादा स्टेबल होगा, उसकी एनर्जी क्या होगी, कम होगी। यूनिवर्सल ट्रूथ है, जो ज्यादा स्टेबल होगा उसकी एनर्जी क्या होगी, कम होगी। तो लेट सपोज हमारे पास यहां पर ये ए है और यहां पर बी है, तो ये ए का एटॉमिक ऑर्बिटल, अगर ए का एटॉमिक ऑर्बिटल यहां है तो बी का एटॉमिक ऑर्बिटल क्या होगा, यहां होगा। क्यों? क्योंकि बी की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है सर, ज्यादा है। अब ये दोनों कंबाइन होंगे और आपको वापस से क्या मिलेगा, बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल और एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। इसे कहा जाएगा क्या, बीएमओ, और इसे कहा जाएगा एबीएमओ। अब आप मुझे एक बात बताओ कि इस बीएमओ में किसका करेक्टर ज्यादा है, ये ए है और ये बी है। इस बीएमओ में बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में किसका करेक्टर ज्यादा है, ए का या बी का? भैया वो जिसके पास है उसी का करेक्टर ज्यादा है।
ये क्वेश्चन बन जाते हैं। जब आप molecular orbital diagram पढ़ोगे, अंदर जाओगे, तब आपसे ये क्वेश्चन बनेंगे कि ये पर्टिकुलर, देखो पूरा molecular orbital theory हमें पढ़ना है तो वो चीजें भी पढ़नी है जो अक्सर आप नहीं पढ़ रहे हो, वो चीजें भी बच्चे पढ़नी है। थोड़ा सा टाइम स्पेंड कर लो इसमें, है ना, जितने घंटे की वीडियो बनेगी आपको देखनी पड़ेगी, अच्छे से देख लो एक बार, उसके बाद इसके क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लेना। कोई क्वेश्चन आपको गड़बड़ करे तो बता देना, कोई भी गड़बड़ नहीं होगी। थोड़ा सा समझने की कोशिश करो, ट्रिक्स भी आपको दे दूंगा, सारी एज इट इज ट्रिक्स आपको मिलेंगी। मतलब कि कई बार ऐसा होगा कि आपको molecular orbital diagram बनाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, just by tricks we can do the question. मगर उसके लिए धीरे धीरे ही समझना है, पहले मैं आपको ट्रिक्स दे दूंगा तो आप भाग जाओगे, कुछ नहीं सुनोगे मेरी बात। तो यहाँ पर मैं ये समझाना चाह रहा हूं कि बीएमओ रिजेम्बलेंस रखता है बी से, मतलब कि मान लो भाई ये बीएमओ है, इस बीएमओ के अंदर दो इलेक्ट्रॉन है, इसको बाहर घुमाने लेकर जाना है, इस इलेक्ट्रॉन को बाहर घुमाने लेकर जाना है, तो किससे परमिशन लेनी पड़ेगी, बी से या ए से? बी से लेनी पड़ेगी, क्योंकि वो बी के ज्यादा क्लोज है। तो यहाँ पर ध्यान रखना, यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है सर, यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि ये इक्वल है, ये दोनों की एनर्जी ही इक्वल थी, ये एनर्जी ऑर्डर होता है, ये ध्यान रखना, ये हमेशा एनर्जी ऑर्डर होता है, तो इन दोनों की एनर्जी क्या इक्वल है, मगर यहाँ पर नहीं है। तो यहाँ पर ध्यान रखना, BMO have more resemblance with more electronegative element, BMO have more resemblance with more electronegative element, उनकी मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट से ज्यादा रिजेम्बलेंस होती है, ज्यादा दोस्ती होती है। अब बच्चे एक और चीज पढ़ते हैं, लेट सपोज हम ए बी टाइप का molecular orbital diagram ही पढ़ रहे हैं, मगर इस बार हमने कंडीशन ली कि सर बी की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, बी की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है वो ए से कई गुना ज्यादा है, बी की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है वो ए से बहुत ज्यादा है। तो अब क्या करोगे सर? तो कुछ नहीं, थोड़ा सा सब्र करो आप लोग और समझो, ये ए है, ये बी है। लेट सपोज ये आपका क्या हो गया, ए का एटॉमिक ऑर्बिटल, क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बी की बहुत ज्यादा है तो ये इधर आएगा, ये बी का एटॉमिक ऑर्बिटल हो गया, ठीक है, ये ए का एटॉमिक ऑर्बिटल और ये वाला ए का और वो बी का। अब बच्चे इन दोनों में इतनी एनर्जी है कि ये दोनों मिक्स ही नहीं हो पाएंगे। यही तो मिक्सिंग कंडीशन थी कि मिक्सिंग होने के लिए एनर्जी गैप क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए। मगर बच्चा यहां पर एनर्जी गैप, ये ए का एनर्जी बहुत ऊपर है, ए के एटॉमिक ऑर्बिटल की, बी के एटॉमिक ऑर्बिटल की एनर्जी बहुत ऊपर है। जब ऐसा होने लग जाए, एनर्जी गैप बहुत अलग अलग होने लग जाए, तो तब जाकर आपका कुछ नॉन बॉन्डिंग मिलता है। क्या मिलता है बच्चे? नॉन बॉन्डिंग molecular orbital मिलते हैं। ध्यान रखना, जैसे आप एच एफ पढ़ोगे तो वहां पर आपको दिखाया जाएगा नॉन बॉन्डिंग। क्या मिलेगा आपको बच्चे? नॉन बॉन्डिंग, है ना। कई लोगों को लगता है कि नॉन बॉन्डिंग कहाँ से पैदा हो गया भाई, ये नॉन बॉन्डिंग कहाँ से हो गया? तो नॉन बॉन्डिंग इस वजह से होता है जब ज्यादा एनर्जी गैप होने लगती है। बोलो हाँ या ना।
जस्ट मैंने आपको शक्ल और सूरत दिखाई है कि किस तरीके के एमओ डायग्राम्स आपको मिलेंगे। होमोन्यूक्लियर मिलेगा, हेटेरोन्यूक्लियर ही हैं ये दोनों, ये दोनों ही हेटेरोन्यूक्लियर हैं, हेटेरोन्यूक्लियर इसी तरीके से समझे जाते हैं। आइए धीरे धीरे शुरू करते हैं, घबराना नहीं है भाई। और एक आपसे और छोटी सी रिक्वेस्ट अभी मैं करूंगा, रिक्वेस्ट ही कर रहा हूं मैं आपसे इतने दिनों से। रिक्वेस्ट ये है कि ऐसे भयंकर और ऐसे डरावने नोट्स नहीं बनाने molecular orbital theory के कि कल मेरा मूड करे, एक महीने बाद मेरा मूड करे इसको पढ़ने का, तो आपको डर लगे वो नोट्स देख के। ऐसे गंदी राइटिंग में नोट्स मत बनाना, आराम से तरीके से। यही दिक्कत होती है molecular orbital theory की, दिक्कत ही है बच्चा पढ़ता है तो एक बार में ऐसा पढ़ लेगा, ऐसा पढ़ लेगा कि भाई अब तो नेट गेट तक के क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लूंगा, मगर थोड़ी देर बाद, थोड़े दिनों बाद वो बिल्कुल साफ हो जाता है। तो हम पढ़ेंगे सब कुछ, नेट गेट का क्या सबका अटेम्प्ट करोगे आप, मगर तरीके से नोट्स बनाना, जैसा बताया जा रहा है उस फॉर्मेट को फॉलो करना, क्वेश्चन आपके सारे लग जाएंगे, ट्रिक्स आपको सारी मिल जाएगी, बस सब्र करनी है, टाइम के साथ साथ सब कुछ मिलता जाएगा। ठीक है बच्चे, तो ये मिक्सिंग हो गई है। अब हम क्या करेंगे, अब हम वाकई में देखने जाएंगे कि हमारे पास एटॉमिक orbitals मिक्स कैसे होते हैं। मतलब कि ये अगर एटॉमिक ऑर्बिटल, अभी तो जस्ट लिखा है कि ये एक एटॉमिक ऑर्बिटल है, इनका नाम भी नहीं दिया, इसके अंदर वन एस वन एस होगा, तब sigma one S sigma star one S होगा। तो ये sigma star one S sigma one S, बच्चा ये लोग दिखते कैसे हैं, इनकी शक्ल इनकी सूरत कैसी है, वो हम देखेंगे। तो नेक्स्ट हेडिंग पे हम जो चलने वाले हैं अब वो है molecular orbitals. Molecular orbitals heading डाल लो, या फिर लिख लो कि pictorial representation of molecular orbitals, की molecular orbitals की शक्ल सूरत है कैसी। पहली बात तो इनका नाम क्या है मैं वो आपको दिखा देता हूं। बच्चे molecular orbitals आपने देखे होंगे, जैसे एटॉमिक orbitals क्या होते हैं, वन एस होते हैं, वन टू एस होता है, ई एस हो गया, one S two S two P, इस तरीके के ये क्या है, एटॉमिक orbitals हैं। इस टू पी के अंदर two P X two P Y, two P एक सबशेल है, two P X two P Y two P Z एक एटॉमिक orbitals है। ठीक है, तो यहां पर आपके पास क्या हो गया बच्चे, ये हो गया है भाई हमारे पास molecular orbitals. Molecular orbitals में हमारे पास कौन कौन से आते हैं, sigma one S, sigma star one S, sigma two S, sigma sigma two S, sigma star two S, है ना, सिग्मा टू पी जेड और sigma star two P Z. ये सिग्मा कब बनते हैं, जब हेड टू हेड ओवरलैपिंग होती है, मतलब जब सर से सर टकराता है तब सिग्मा बनते हैं। यानी कि आपको दो टाइप की ओवरलैपिंग बच्चे यहाँ पे समझनी है। एक आपको समझनी है क्या sir, head to head overlapping. ये आपको क्या समझनी है बच्चे, हेड टू हेड ओवरलैपिंग।
बोलो हाँ या ना। अब दूसरे molecular orbitals क्या होते हैं, दूसरे molecular orbitals कैसे बनते हैं? वो बनते हैं सर साइड वाइज ओवरलैपिंग के कारण। साइड वाइज ओवरलैपिंग के कारण आपके दूसरे और molecular orbitals बनते हैं जिनका नाम है क्या, pi two p x, pi two p y, pi star two p x, pi star two p y. तो ये इस तरीके से आपके बनते हैं। अभी आपको प्रेजेंट में जीना है, प्रेजेंट में मतलब जो चीज़ें चल रही हैं उसी को देखना है, इससे आगे की समस्या, इसके आगे की टेंशन नहीं लेनी है, प्रेजेंट में चलना है आपको। यहाँ पर इसका क्या होगा, साइड वाइज ओवरलैपिंग। बोलो हाँ या ना। इसे बच्चा क्या कह दिया जाएगा भाई, साइड वाइज ओवरलैपिंग। मजा आ रहा है तैयारी में? पहले तो ये बताओ तैयारी में आप लोगों को मजा आ रहा है या नहीं आ रहा है ना? भाई वर्थ इट होगा, ये मैं आपको बार बार याद दिला रहा हूँ, जितना पढ़ रहे हो वर्थ इट होगा। आगे बहुत शानदार जगह है, बहुत शानदार शानदार जगह बची है दुनिया में आपको जो देखनी है, है ना। तो पढ़ते रहिए भाई, अभी कुछ समय है पढ़ने का। हर किसी की ज़िंदगी में एक फेज तो आता है जिसमें वो पढ़ता ही रहता है, पढ़ता ही रहता है। वो छः महीने का होता है, किसी के में एक साल का होता है, मगर हर किसी के में आता है। हमारे में भी आया था और आपके में भी वो चल रहा है। ठीक है बच्चे, चलिए तो शुरू करते हैं इन लोगों की शक्ल सूरत देखना। सबसे पहले बच्चा हम क्या देखेंगे, सबसे पहले हम हेड टू हेड ओवरलैपिंग पे चलते हैं। जब सर से सर टकराएगा वो हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो हेडिंग डालो भाई, हेड टू हेड ओवरलैपिंग। इसके अंदर सबसे पहला जो आपको पढ़ना है वो molecular orbitals कौन सा पढ़ना है, वो पढ़ना है सिग्मा वन एस। अभी आप भूल जाओ कि सिग्मा वन एस आज से पहले आपको कुछ पता भी है या नहीं पता। नहीं पता तो बहुत ही बढ़िया, अगर पता है तो थोड़ा सा उसको मिटा दो और कुछ सीखो यहाँ से। ये सिग्मा वन एस क्या है बच्चे, मोलिकुलर ऑर्बिटल है। हाइड्रोजन हाइड्रोजन मिलके जो H2 बना उस H2 का मोलिकुलर ऑर्बिटल है बच्चे। ये क्या है, H2 का मोलिकुलर ऑर्बिटल ये है आपके पास। ठीक है, अब देखो ये आपके पास क्या हुआ, ये हाइड्रोजन, लेट सपोज हाइड्रोजन छोड़ो, कोई भी एटम ले लिया हमने, उसका ये वन एस है। ये दूसरे एटम का, क्योंकि मॉलिक्यूल बना है तो दो एटम से बनेगा, ये दूसरे एटम का वन एस है। मान लो जब ये सेम फेज में होंगे, अब ये फेज है, चार्ज नहीं है। फेज क्या होता है, ये बार बार फेज क्यों आ रहा है? देखो भाई, जो ऑर्बिटल्स होते हैं उनका वेव नेचर होता है, तो उनके पास पॉजिटिव नेगेटिव दोनों फेज होते हैं। ठीक है, तो ये वो वाले फेज हैं बच्चे, ये वो वाले फेज हैं। अगर ये सेम फेज में होंगे, अगर बच्चा ये सेम फेज में होंगे तो यहाँ पर कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा। यहाँ पर क्या होगा सर, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा, ठीक है। और यहां से आपको क्या मिलेगा, यहां से कुछ इस तरीके का ये आपको मिलेगा, ठीक है। अब ये क्या बना दिया सर ड्रैगन आपने? ड्रैगन नहीं है बच्चा, ये है सिग्मा वन एस। ये सिग्मा वन एस की शक्ल सूरत है, नहीं पता होती तो इसीलिए ये पढ़ाया जा रहा है कि नहीं पता होती ये दो न्यूक्लियस जो भी हैं उसके जो भी दो एटम है उनके न्यूक्लियस। अब इनकी कुछ करेक्टरिस्टिक्स तो लिखनी पड़ेगी ना, जैसे जब हम एटॉमिक ऑर्बिटल्स पढ़ रहे थे तो उनकी करेक्टरिस्टिक्स लिख रहे थे भाई कि एस ऑर्बिटल्स की बहुत सारी बातें हमने लिखी थी, ऐसे ही सिग्मा वन एस की करेक्टरिस्टिक लिखेंगे। देखो बच्चे, जब ये सिमेट्रिक कॉम्बिनेशन होगा, मतलब पॉजिटिव पॉजिटिव कंबाइन होगा, तब हमेशा बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेगा। इसको कहा जाता है क्या बच्चे, बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। अगर मान लो ये एक पॉजिटिव होता और दूसरा नेगेटिव होता तब क्या बनता, एंटी बॉन्डिंग, यानी कि सिग्मा स्टार वन एस बनता। तब क्या बनता बच्चे, एंटी बॉन्डिंग बनता। अभी वो भी करेंगे नेक्स्ट पे वो। तो ये बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है। बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल आपने देखा लो एनर्जी के होते हैं तो वो ज्यादा स्टेबल होते हैं। और खास बात क्या है सर इसकी, दूसरी खास बात बच्चे इसकी ये है सेंटर ऑफ सिमेट्री। क्या इसमें सेंटर ऑफ सिमेट्री है या नहीं है? तो बच्चे क्या करो, सेंटर पे बैठ जाओ, ऊपर जाओ, नीचे जाओ, दाएं जाओ, बाएं जाओ, अगर बच्चा सेम चीज मिल रही है तो क्या है, सेंटर ऑफ सिमेट्री यहां पर प्रेजेंट है। तो इधर हम कहेंगे क्या, सेंटर ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट है। अगर मेरे अंदर सेंटर ऑफ सिमेट्री है तो ऑब्वियसली हम में से नहीं है, हमारे ऊपर सर है नीचे पैर है, तो सेंटर ऑफ सिमेट्री नहीं है, नहीं है हमारे अंदर, ठीक है। तो किसी के अंदर सेंटर ऑफ सिमेट्री होती है उसे क्या बोला जाता है, जीरेड बोला जाता है, इसलिए इसे जीरेड भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है बच्चे, जीरेड कहा जाता है। अब ध्यान रखना, सिग्मा वन एस की जगह अगर कोई सिग्मा जी लिख दे आपको तो समझ जाना वो बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है, एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल वो नहीं है। दूसरी बात सर, क्या इसमें कोई नोड है? अब ये नोड क्या होता है, नोड एक ऐसी जगह है जहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नहीं पाई जाती, तो यहां पर क्या आएगा, node is equal to zero. यहां पर कोई भी नोड नहीं है, ऐसा कोई भी प्लेन नहीं है जहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नहीं पाई जाती, तो नोड यहां पर क्या आ गया, जीरो आ गया, ठीक है, क्लियर है, कोई डाउट? तो ये आपका क्या हो गया, सिग्मा वन एस। अब आगे चलते हैं, सिग्मा स्टार वन एस देखते हैं। ऐसे हमें सारे देखने हैं ना, जो हमने ये देखे हैं ये सारे हमें देखने हैं, sigma one S, sigma star one S. अब देखो बच्चा, सिग्मा वन एस और सिग्मा टू एस सेम ही होगा, थोड़ा मोटा हो जाएगा सिग्मा टू एस, मगर करेक्टरिस्टिक तो बच्चे सेम ही रहेगी ना, सारी बातें सेम रहेगी, वन एस और टू एस वाले की सारी बातें सेम होगी। तो यहाँ पर आप कह सकते हो कि सर यहाँ पर ही हमने सिग्मा टू एस की भी बातें समझ ली हैं, हमें उसको दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं है। हमें जो पढ़ना है वो बच्चा क्या है, वो है हमारे पास सिग्मा स्टार वन एस।
क्या पढ़ना है अब हमें? सिग्मा स्टार वन एस बच्चे अब हमें पढ़ना है। अब ये सिग्मा स्टार वन एस बनेगा कैसे? जब दो एटॉमिक ऑर्बिटल अलग अलग फेज में होंगे, वो कंबाइन होंगे तो एंटी बॉन्डिंग बनता है। मान लो ये पॉजिटिव फेज में है एक वन एस, दूसरा वन एस क्या है नेगेटिव फेज में। बच्चा जब ये कंबाइन हो रहा है तो इसको बोलते हैं डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। क्या बोलते हैं? डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस इसे बोलते हैं। इसे क्या बोला जाता है? डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस बच्चे इसे बोला जाता है। और यहां से आपके पास क्या मिलता है? यहां से आपके पास इस तरीके से ये आपको मिलता है। ये पॉजिटिव फेज हो गया, ये नेगेटिव फेज हो गया, ठीक है। इसका नाम है क्या? सिग्मा स्टार वन एस। इसका नाम क्या है बच्चे? सिग्मा स्टार वन एस। अब इसके बारे में कुछ खास बातें, चंद शब्द इसके बारे में भी लिखने पड़ेंगे, बिल्कुल लिखने पड़ेंगे। पहली बात, ये एंटी बॉन्डिंग है। जब भी अलग अलग फेज में कंबाइन होंगे तो वो एंटी बॉन्डिंग बोले जाएंगे। तो बच्चा इसको आप क्या बोल रहे हो? ए बी एम ओ बोल रहे हो, यानी कि एंटी बॉन्डिंग molecular orbital, ठीक है, एंटी बॉन्डिंग molecular orbital है। दूसरा बच्चा, यहां पर एंटी बॉन्डिंग molecular orbital आपने बोल दिया, उसके बाद क्या सेंटर ऑफ सिमेट्री यहां पर है? सर इधर पॉजिटिव है, इधर नेगेटिव है, सेंटर ऑफ सिमेट्री का नामो निशान यहां पर नहीं है, तो हम क्या कहेंगे? सेंटर ऑफ सिमेट्री अब्सेंट है। सी ओ एस क्या है? सेंटर ऑफ सिमेट्री। कोई और इसकी फुल फॉर्म मत निकाल लेना, centre of symmetry is C O S is centre of symmetry. किसी के अंदर सेंटर ऑफ सिमेट्री नहीं है तो उसे बच्चा बोला जाता है क्या? अनजीरेड बोला जाता है। और इसके अंदर क्या कोई नोड है? बिल्कुल है सर। ये प्लेन डाल दिया, यहां पर मैंने एक प्लेन डाला जहां कोई भी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नहीं है, तो हाँ जी सर इसके अंदर कोई नोड प्रेजेंट है, तो यहां पर आप क्या कहोगे? नोड इज इक्वल टू वन। यहां पर एक नोड प्रेजेंट है बच्चा, तो इधर हम कहेंगे ये है आपका क्या? सिग्मा स्टार वन एस। अब आज के बाद मान लो आपको ये लिख दिया सिग्मा यू, अगर कोई कह रहा है सिग्मा यू, ये आएगा आगे जाके जब molecular orbitals theory हम पढ़ेंगे, molecular orbital diagram पढ़ेंगे, तो मान लो किसी का होमोलूमो, अब टेंशन हो गई होमोलूमो क्या होता है वो भी पढ़ेंगे, चिंता मत करो। मान लो किसी का आंसर आया सिग्मा, मैं ये कह रहा हूं एक क्वेश्चन है उसका आंसर है क्या? सिग्मा स्टार वन एस, और ऑप्शन में सिग्मा स्टार वन एस है ही नहीं, ऑप्शन में है sigma U, sigma G, pi U या पाई जी। तो ऑब्वियसली पाई वाले तो आपके आंसर होंगे नहीं, सिग्मा यू होगा या सिग्मा जी होगा। आपका आंसर था सिग्मा स्टार, तो सिग्मा स्टार आपको रिलेट करना है कि वो सिग्मा यू है। यू आपको किस बारे में बताता है बच्चा? ये बताता है आपको अनजीरेड के बारे में। और इसको इसी तरीके से साफ साफ एक बार नोट डाउन करो।
ये हो गया आपका sigma one S, sigma star one है, सिग्मा स्टार टू एस भी यही बच्चे होगा, है ना। सिग्मा वन एस और सिग्मा टू एस हमने देख लिया, सिग्मा स्टार टू एस का भी यही कह दो। अब बच्चा आपको क्या पढ़ना है, सिग्मा टू पी पे जाना है। आइए समझते हैं सिग्मा टू पी जेड, है ना। यहाँ पर क्या पढ़ना है आपको, सिग्मा टू पी जेड। एक तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज समझाता हूँ जो कई लोग समझते ही नहीं है कि एक डाउट भी बन सकता है। आप मुझे ये बताओ कि टू पी सबशेल में two p x, two p y, two p z तीन चीजें हैं, टू पी एक्स है, टू पी वाई है, टू पी जेड है, तो क्यों हमेशा सिग्मा जेड के अलोंग बन रहा है, एक्स वाई के अलोंग क्यों नहीं बन रहा? क्यों यहां पर आप लिख देते हो पाई टू पी एक्स और पाई टू पी वाई, है ना, यहां पर ऐसे लिखते हो और जेड के अलोंग आप लिखते हो सिग्मा टू पी जेड, ऐसा क्यों? ऐसा इसीलिए क्योंकि हम जेड एक्सिस पूरी chemical bonding में जेड एक्सिस को थ्रू आउट chemical bonding में जेड एक्सिस को इंटरन्यूक्लियर एक्सिस कंसिडर किया जाता है। तो यहां पर लिख लेना we consider Z axis as internuclear axis, इसी वजह से होता है ये, we consider Z axis as internuclear axis. Z axis को हम इंटरन्यूक्लियर एक्सिस कंसिडर करते हैं, किसके अंदर, in chemical bonding. Chemical bonding में हम ऐसा करते हैं। ये इसलिए बता रहा हूं, मान लो क्वेश्चन ये बन जाए कि एक आपको क्वेश्चन दे दिया और ब्रैकेट में ये लिख दिया consider X axis as internuclear axis, तो बच्चे आपका सारा गेम पलट जाएगा। सिग्मा टू पी एक्स हुआ करेगा और पाई टू पी जेड हुआ करेगा, पाई टू पी वाई हुआ करेगा। अगर बच्चे कुछ भी नहीं मेंशन है तो जेड एक्सिस के अलोंग ही सिग्मा बनेंगे, और अगर मेंशन कर दिया एक्स या वाई एक्सिस तो आप ध्यान रखना सिग्मा बनने लगेंगे उन एक्सिस की तरफ जो कंसिडर किया गया है इंटरन्यूक्लियर एक्सिस। ऐसा क्वेश्चन नेट के अंदर आया हुआ है, ब्रैकेट में एक्स एक्सिस को इंटरन्यूक्लियर एक्सिस लिख दिया था तो सिग्मा टू पी एक्स वहां पर लेना था। वो मैं आपको बताऊंगा molecular orbital diagram जब हम पढ़ेंगे तब मैं आपको दोबारा बता दूंगा। तो ध्यान रखना, अगर आपसे कोई पूछ रहा है क्यों आप जेड के अलोंग ले रहे हो, क्योंकि Z axis is consider as internuclear axis, internuclear axis के along head to head overlapping हम करवाएंगे। अब इसको बना देते हैं। ये मान लो हमारे पास हो गया टू पी जेड ना, ये हो गया मान लो नेगेटिव, ये हो गया पॉजिटिव, ठीक है। अब इसका दूसरे सिग्मा टू पी जेड से, दूसरे टू पी जेड से होगा, टू पी जेड ये रहा। अब बच्चा यहाँ पर सिग्मा बनाना है यानी कि बॉन्डिंग मोलिकुलर ऑर्बिटल बनाना है, तो ये क्या होगा, पॉजिटिव पॉजिटिव, तभी तो सेम फेज में बॉन्डिंग बनेंगे। और यहाँ से आपको क्या मिलेगा, यहाँ से आपको ये आपको मोलिकुलर ऑर्बिटल मिलेगा इस तरीके का।
दो पॉजिटिव मिलकर एक बड़ा पॉजिटिव बनाएगा, वो नेगेटिव वहां रहेगा, ये नेगेटिव यहां पर रहेगा, ठीक है। इसका नाम हो जाएगा बच्चे क्या, सिग्मा टू पी जेड। ये क्यों इंपॉर्टेंट है ये पढ़ना आपको थोड़ी देर में समझ में आ जाएगा। डायरेक्ट इसके हेल्प से कई चीजें आपके क्वेश्चन में लगेगी। अभी बस सीख लो कि ये बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है, इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स देख लो। क्या सर यहाँ पर सेंटर सिमेट्री है, बीच में बैठूंगा, इधर थोड़ा चला, इधर चला पॉजिटिव पॉजिटिव, उधर चला नेगेटिव, इधर चला नेगेटिव, तो सेंटर ऑफ सिमेट्री क्या है, प्रेजेंट है। हाँ, इसे क्या कहा जाएगा बच्चा, जिरेड कहा जाएगा। और जिसे जिरेड कहा जा रहा है उसके अंदर क्या है, जिरेड कहने के बाद इसे हम क्या कहते हैं, जिरेड कहने के बाद इसके अंदर नोड पूछ लिया जाएगा, तो कोई भी नोड यहां पर प्रेजेंट नहीं है, ऐसी कोई भी जगह नहीं है जहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ना हो, तो इधर कोई भी नोड यहां पर प्रेजेंट नहीं है। आई बात समझ में? तो node is equal to zero here, okay fine. तो ये आपने सिग्मा टू पी जेड देख लिया। अब एक छोटी सी बात समझो, देखो सिग्मा किसी का भी हो, चाहे टू पी जेड का हो चाहे सिग्मा वन एस का हो, करेक्टरिस्टिक सेम है, जिरेड नोड जीरो, सेंटर सिमेट्री है, जिरेड है और नोड जीरो है। यहां पर भी देखो सेंटर सिमेट्री है, जिरेड है, नोड जीरो है, मतलब सिग्मा बच्चा किसी का भी हो करेक्टरिस्टिक सेम रहेगी। आइए सिग्मा स्टार टू पी जेड पे घूम के आते हैं। नेक्स्ट जो हेडिंग है वो हमारी क्या है, सिग्मा। बस थोड़ा सा और बचा है, इसको पढ़ने के बाद ये हमारा कंप्लीट हो जाएगा बच्चे। सिग्मा स्टार टू पी जेड, ये आपका मान लो यहाँ पर इस तरीके से ये नेगेटिव हुआ, ये पॉजिटिव हुआ, इधर प्लस किया, एक और हमने लिया। अब क्योंकि सिग्मा स्टार बनाना है, क्योंकि एंटी बॉन्डिंग बनाना है, तो यहां पर पॉजिटिव है तो यहां पर नेगेटिव होगा और यहां पर वापस से पॉजिटिव। अब मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल देख लो जो आपने नहीं देखा है। देखो भाई नेगेटिव पॉजिटिव कभी भी एक दूसरे के अंदर घुसेंगे नहीं, तो ये किस तरीके का होगा, ये इस तरीके का होगा, ठीक है। वो पॉजिटिव वाला ये रहा, वो पॉजिटिव, ये नेगेटिव रहा, वो उधर वाला नेगेटिव, ये नेगेटिव वाला ये यहां नेगेटिव रहेगा, ये पॉजिटिव वाला यहां पॉजिटिव रहेगा, ठीक है भाई। ये आपका बन गया क्या, सिग्मा स्टार टू पी जेड। इसके बारे में कुछ चंद बातें हम बोल देते हैं, अगर आपका इंट्रोडक्शन आपसे ले रहे हैं तो चंद बातें आपको बोल देंगे। यहां पर आप इसको क्या बोलोगे कि ये क्या है सर, एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है, और इसे कहा जाता है क्या, एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल हो गया। सेंटर ऑफ सिमेट्री, अरे नहीं सर, इधर पॉजिटिव है इधर नेगेटिव है, सेंटर ऑफ सिमेट्री नहीं है। इसे अनजिरेड कहो, इसे क्या कहो, अनजिरेड कहो, और इसे आप क्या कहोगे, इसमें नोड प्रेजेंट है, हाँ जी भाई नोड यहाँ पर एक ये रहा नोड, ये नोड यहाँ पर वन नोड प्रेजेंट, क्या है भाई, एक नोड यहाँ पर प्रेजेंट है। बहुत घटिया राइटिंग में लिख दिया है तो सही कर लेते हैं, नोड इज इक्वल टू वन यहाँ पर है। आई बात समझ में? तो बच्चा ये क्लियर है आपको, सिग्मा वन है, सिग्मा स्टार वन है, सिग्मा टू है, सिग्मा स्टार टू है, sigma two P Z and sigma star two P Z. इनको जानना, इनको भाई किसी भी चीज को कैसे पहचानते हो, शक्ल से, उनकी सूरत से।
इनकी सूरत भी आपको पता होनी चाहिए, इन्होंने क्या बिगाड़ा है, क्या ये डिजर्व नहीं करते कि आप इनको पढ़ो? बिल्कुल करते हैं भैया, पेपर में आते हैं इसलिए डिजर्व करते हैं। अब हमें क्या देखना है, हेड टू हेड देख चुके हैं, ये देख चुके हैं हेड टू हेड। अब हम साइड वाइज ओवरलैपिंग देख रहे हैं। क्या देखने वाले हैं? साइड वाइज ओवरलैपिंग बच्चे अब हमें देखनी है। चलिए शुरू करते हैं। साइड वाइज ओवरलैपिंग अब हमें देखनी है, साइड वाइज ओवरलैपिंग अब हमें समझनी है। आइए शुरू करते हैं साइड वाइज ओवरलैपिंग का सारा खेल। अभी तक हमने हेड टू हेड ओवरलैपिंग बच्चा पढ़ ली है, अब हम साइड वाइज ओवरलैपिंग में हैं। और आपको पता है साइड वाइज ओवरलैपिंग में अगर टू पी के तीन ऑर्बिटल है, two p x, two p y, two p z, तो टू पी जेड तो हेड टू हेड ओवरलैपिंग कर रहा है, टू पी एक्स और टू पी वाई क्या करेंगे, साइड वाइज ओवरलैपिंग करेंगे। तो यहां पर जो हेडिंग डलेगी वो क्या होगी, या तो उसे पाई टू पी एक्स कह दो या फिर पाई टू पी वाई कह दो, वो दोनों एक ही बात है, उसमें कोई अंतर नहीं है। क्यों नहीं है अंतर सर? देखो यहां पर सीधी सी बात है, अगर आपके पास टू पी एक्स को आप ये कंसीडर कर रहे हो तो टू पी वाई को आप ये कंसीडर कर लोगे, मगर इनके बनने वाला जो सिस्टम होगा उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होगी, सेम होगी। तो हम rather than pi two p x और पाई टू पी वाई लिखने की बजाय पाई टू पी लिख देंगे। और ये ओवरलैपिंग कैसी होती है, साइड वाइज होती है, हेड टू हेड ये होती है, साइड वाइज ऐसी होती है। एक फेस वाइज भी होती है ऐसी, वो डेल्टा बॉन्ड बनाते हैं, वो जब आप ऑर्गेनोमेटलिक्स में जाओगे तब आपको वहां बता दिया जाएगा, है ना, समझा देंगे वो भी, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, चिंता मत करो। एक बार पहले ये बच्चे अच्छे से समझ लो। लेट सपोज ये टू पी है, ये दूसरा टू पी है। हाँ ये टू पी जेड नहीं है क्योंकि हम क्या करवा रहे हैं, हम यहां पर हेड टू हेड नहीं साइड वाइज ओवरलैपिंग करवा रहे हैं। तो ये अगर मान लो पॉजिटिव है तो अब क्योंकि आपको बॉन्डिंग मोलिकुलर ऑर्बिटल क्रिएट करना है तो बच्चा ये भी पॉजिटिव होगा, सेम सेम लोब कनेक्ट होएगी। ये नेगेटिव तो सर ये भी नेगेटिव। अब यहां पर क्या बना है, ये कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस है, पॉजिटिव से पॉजिटिव, नेगेटिव से नेगेटिव, तो ये कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस है, मतलब बॉन्डिंग मोलिकुलर ऑर्बिटल यहां पर बनने वाला है। अब सवाल उठता है वो दिखता कैसे है, वो काजू की शेप होती है ना, जो वैसा दिखता है। अब मेरी ड्राइंग पे मत जाना भाई, I know बहुत बेकार है, बट स्टिल चल जाएगा काम। दो पॉजिटिव से मिलकर एक बड़ा पॉजिटिव बना, दो नेगेटिव से मिलकर एक नेगेटिव यहां पर बना, इसे बच्चा बोला जाता है क्या, पाई टू पी। आइए इसके बारे में चंद बातें कह दी जाए। पहली बात, क्या ये सर बॉन्डिंग मोलिकुलर ऑर्बिटल है? बिल्कुल ठीक, क्योंकि ये सेम पॉजिटिव से पॉजिटिव कनेक्ट होने के बाद बन रहा है तो ये बॉन्डिंग मोलिकुलर ऑर्बिटल है। अगर पॉजिटिव से नेगेटिव कनेक्ट हो रही होती तो वो एंटी बॉन्डिंग मोलिकुलर ऑर्बिटल होती बच्चे। तो इसे आप क्या कहोगे, बॉन्डिंग मोलिकुलर ऑर्बिटल आप इसको कहोगे। ठीक है, ये हो गया आपका बॉन्डिंग मोलिकुलर ऑर्बिटल। अब इसके अंदर सेंटर ऑफ सिमेट्री क्या प्रेजेंट है भाई, बीच में बैठा, ऊपर पॉजिटिव नीचे नेगेटिव, सेंटर ऑफ सिमेट्री यहां पर नहीं है, तो इधर आप कहोगे सेंटर ऑफ सिमेट्री नहीं है। और बच्चा जो ये सोच रहा है कि ऑर्बिटल्स क्यों बढ़ रहे हैं, प्लीज अब आपका ट्वेल्थ क्लास जा चुकी है, वो वाले पेपर नहीं है। अब ये थोड़ा सा एक्सपेरिमेंटल टच आ जाता है यहाँ पर तो आपके आंसर में जिरेड अनजिरेड ऐसा ऑप्शंस होंगे जिनके आंसर में जिरेड अनजिरेड लिखा होगा, तो ये जिरेड अनजिरेड समझने के लिए पढ़ रहा है। हालांकि मैं ये सारा एक टेबल में कंपाइल कर दूंगा, मगर स्टिल थोड़ा सा सब्र रखो, वो सब समझा, टेबल तब अच्छे से समझ में आएगी जब बारीक से इसको देखा होगा। और कुछ अलग नहीं देख रहे, बस मोलिकुलर ऑर्बिटल बना बना के उनकी शक्ल देख रहे हैं और उनके बारे में कुछ चंद बातें हम लिख दे रहे हैं। ठीक है बच्चे, तो ये बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है, सेंटर ऑफ सिमेट्री यहां पर प्रेजेंट नहीं है, और इसे आप क्या कहोगे, इसे आप कहोगे क्या, अनजिरेड आप इसे कहोगे। ठीक है, क्योंकि सेंटर ऑफ सिमेट्री इसमें नहीं है। सवाल उठता है क्या इसमें कोई नोड प्रेजेंट है? भाई यहां पर एक एक नोड डाल रहे हो, यहां पर कोई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नहीं है, यहां पर कोई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नहीं है, तो इधर, हाँ जी, इधर एक नोड प्रेजेंट है, तो हम यहां पर क्या कहेंगे, नोड यहां पर एक नोड बच्चा प्रेजेंट है। ठीक है, एक नोड यहां पर प्रेजेंट है, तो ये हमारा हो गया है क्या, पाई। पाई के बारे में हमें पता है। अब देखो कई बार आपको ये पाई टू पी की बजाय, है ना, पाई बॉन्डिंग बताने की बजाय वो यूं कह देगा पाई अनजिरेड। तो आपको समझना है पाई के नीचे अगर यू लिखा है, पाई अनजिरेड है, तो वो बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है। जैसे मान लो आपको कोई सिग्मा के नीचे जी लिख के दे रहा है, तो इससे आप क्या समझोगे कि यह बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है या एंटी बॉन्डिंग? भाई जस्ट अभी देखा है दो मिनट पहले ही, तो सिग्मा जिरेड तो होते हैं सर बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, और अगर सिग्मा के नीचे अनजिरेड लिख रहे हो तो वो एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है सर। ऐसे ही अगर आप पाई के नीचे अनजिरेड लिख रहे हो तो वो बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है, और अभी दो मिनट बाद आप और देख लोगे कि पाई के नीचे अगर जिरेड लिखते हैं तो वो एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल हो जाएंगे बच्चे, एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल वो हो जाएंगे। आइए समझते हैं, एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल ही बनाते हैं पाई का। तो नेक्स्ट हम देखते हैं पाई वाला ही देखेंगे, हेडिंग डालेंगे सर पाई स्टार, बस ये खत्म होने वाला है यहाँ पर, पाई स्टार टू पी एक्स कह दो या फिर पाई स्टार टू पी वाई कह दो। ठीक है, अब यहां पर बनेगा कैसे, आइए देखते हैं। ये एक टू पी हो गया, जाहिर सी बात है ये टू पी एक्स और टू पी वाई में से कोई होगा, टू पी जेड ये नहीं होगा, टू पी जेड ये यहां पर नहीं होगा, ये टू पी है अगर, ये दूसरा टू पी है। ठीक है, ये पॉजिटिव है मान लो, इस पॉजिटिव के साथ यहां पर क्या होगा बच्चे, नेगेटिव होगा, और इस नेगेटिव के इधर यहां पर पॉजिटिव दिखेगा, क्योंकि हमें अब एंटी बॉन्डिंग क्रिएट करना है, तो पॉजिटिव को नेगेटिव टकराएगा और नेगेटिव को पॉजिटिव यहां पर टकराएगा, और यहां पर जो आपका मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेगा वो कुछ इस तरीके के दिखेगा। एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, सबर का फल मीठा, या फिर कह दे साफ सुथरा, बस बन जाए भाई।
जस्ट अ मिनट, ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया और बहुत ही बढ़िया, ठीक है। यहां पर ये पॉजिटिव वाले को सर यहां पर पॉजिटिव दे दो, इस नेगेटिव वाले को नेगेटिव, इस नेगेटिव को नेगेटिव और इस पॉजिटिव को यहां पॉजिटिव। ये होता है बच्चा क्या, पाई स्टार टू पी इसे बोलते हैं। आइए इसके बारे में चंद शब्द लिख लेते हैं। क्या पहला शब्द होगा कि ये एंटी बॉन्डिंग molecular orbital है, क्योंकि यहां पर पॉजिटिव से नेगेटिव टकरा रहा है, तो इधर हम कहेंगे कि ये ए बी एम ओ है। क्या बच्चे यहां पर सेंटर ऑफ सिमेट्री, अब सेंटर ऑफ सिमेट्री देखने में आप सक्षम होंगे, सेंटर पे बैठ रहे हैं, इधर पॉजिटिव इधर पॉजिटिव, हाँ सेंटर ऑफ सिमेट्री तो सर प्रेजेंट है, तो इधर आप कहोगे सेंटर ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट है और इसको बोला जाएगा क्या, जिरेड बोल दिया जाएगा। बात कर लेते हैं सर नोड के बारे में बात करते हैं, क्या इसमें नोड प्रेजेंट है? भाई बिल्कुल प्रेजेंट है। ये एक पूरा प्लेन डाल रहा हूं, कोई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहां पर नहीं है। ये एक और प्लेन यहां पर डाल रहा हूं, कोई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नहीं है। दो नोड प्रेजेंट है, दो प्लेन ऐसे डल सकते हैं जहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी का नामो निशान नहीं होगा। तो बच्चे अगर नोड कोई आपसे पूछ रहा है तो नोड कितने होंगे, टू नोड हो जाएंगे, ये ध्यान रखना। तो आज के बाद अगर आपको पाई के साथ जी लिखा दिखे, पाई के साथ जी लिखा दिखे तो समझ जाना वो एंटी बॉन्डिंग molecular orbital है। अब मैं आपको एक टेबल बना दूंगा, उस टेबल को आप पढ़ लोगे, जिंदगी थोड़ी सी सफल और हो जाएगी। अभी भी बहुत सफल है, थोड़ी सी और हो जाती है। आइए देखते हैं वो टेबल क्या है। यहां पर हेडिंग डालो क्या, molecular orbitals की, है ना। इधर हमने लिखा क्या सिग्मा, इधर हमने लिखा सिग्मा स्टार और पाई, इधर हमने लिखा पाई स्टार और डेल्टा, और इधर हमने लिख दिया डेल्टा स्टार, ठीक है। यहां पर हम लिख देते हैं क्या, यहां पर हम लिख देते हैं क्या, सेंटर ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट है या नहीं है, और इधर हम लिख देते हैं क्या, इधर हम लिख देते हैं जिरेड और अनजिरेड, ठीक है। अब यहां पर आप देखो, ध्यान करो, सिग्मा, जब सिग्मा था तो वहां पर सेंटर ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट थी, सेंटर ऑफ सिमेट्री वहां पर प्रेजेंट थी, और सिग्मा स्टार और पाई में सेंटर ऑफ सिमेट्री नहीं है, जाकर चेक कर सकते हो। पाई स्टार में सेंटर ऑफ सिमेट्री है, डेल्टा और डेल्टा स्टार नहीं पड़ा, बस इस टेबल को रिलेट करेंगे, टिक क्रॉस टिक क्रॉस। इसको बोला जाता है क्या, जिरेड, इसको बोला जाता है क्या सर, जिरेड बोला जाता है, ठीक है। इसे जी लिखेंगे, सिर्फ सिर्फ जी लिख देते हैं, जिरेड, इसको अनजिरेड, इसे फिर से जिरेड और इसे अनजिरेड। वापिस से बात कर लेते हैं नोड्स की, नोड्स का भी एक कॉलम बना लेंगे यहाँ पर। तो नोड्स के बारे में यहाँ पर सिग्मा में कितने नोड्स थे, जीरो नोड्स थे, सिग्मा में जीरो नोड्स, पाई और सिग्मा स्टार में वन नोड, पाई स्टार में दो और डेल्टा में जीरो वन टू थ्री करते हुए नीचे ले आएंगे। ये एक टेबल आपको ध्यान रखनी है, ये टेबल आपको एक जस्ट फॉर्म करके अपने पास रखनी है जो काफी हेल्प करेगी आपको थ्रू आउट chemical bonding में, है ना।
काफी रंग बिरंगी टेबल बन चुकी है, बट स्टिल ये आपको बहुत फायदा देने वाली है, ध्यान रखना। Sigma, sigma star, pi, pi star, delta, delta star, zeroed, unzeroed, zeroed, unzeroed, ठीक है। अब आपको सीधा मान लो कोई कह रहा है कि पाई के साथ, पाई के साथ क्या लिखा हुआ है, जिरेड लिखा हुआ है, तो वो कौन सा होगा, पाई स्टार होगा। अगर पाई के साथ यू लिखा हुआ है तो वो क्या होगा, जस्ट पाई होगा। जस्ट पाई क्या रिप्रेजेंट करता है, बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, और पाई स्टार क्या रिप्रेजेंट करता है बच्चे, anti bonding molecular orbital represent करता है। तो ये बातें आपने अभी तक molecular orbitals में सीखी है। ये जो टेबल हमने बनाई है वो एक समरी है, वो एक समरी है जो आपको फर्दर चीजों को समझने में क्या करेगी, हेल्प करेगी, ठीक है। अब हम molecular orbital diagrams बनाना सीखेंगे। सबसे पहले homonuclear diatomic molecular orbital diagram हम पढ़ेंगे, और बच्चे बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं होमोन्यूक्लियर molecular orbital diagram से, है ना। हर बार दिक्कत ही ये करते हैं आप लोग कि इतना इतना पढ़ने की कोशिश करते हैं। ऑब्वियसली हम अभी भी बहुत सारा पढ़ेंगे, है ना, अभी भी ऐसे कॉम्प्लेक्स एग्जाम्पल भी हम लेंगे जो आज तक पेपर में नहीं आए हैं, वो हम सब करेंगे, बट पहले हम धीरे धीरे चलेंगे ताकि आप फैमिलियर हो जाओ चीजों से, आपका क्वेश्चन कोई गलत नहीं होगा molecular orbital theory से अगर आप पूरा वीडियो देखते हो तो। बाकी पूरा वीडियो देखने पे आपको सारी चीजें समझ में आएगी। आइए शुरू करते हैं molecular homonuclear diatomic molecular diagram. तो इसमें होमोन्यूक्लियर डायटोमिक मतलब सबसे पहले सर होमोन्यूक्लियर का मतलब क्या है, मतलब एक जैसे एटम वाले, जैसे कि H2 हो गया, B2 हो गया, C2 हो गया, N2 हो गया, वो लोग, है ना। तो यहाँ पर एग्जाम्पल मैं लिख देता हूँ, जैसे H2 हो गया, हीलियम 2 हो गया, लिथियम 2 हो गया, बेरिलियम 2 हो गया, C2 हो गया, है ना, C2 के बाद हमारे पास N2 हो गया, ये लोग। एंड then उसके बाद हमारे पास क्या आता है, उसके बाद हमारे पास आता है O2 आता है, O2 और F2, है ना। अब इनके पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज भी हमारे पास आते हैं, O2 आएगा और F2 आएगा, तो इनके पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज भी हमारे पास आते हैं। इनकी ट्रिक्स भी मैं आपको बता दूंगा। अब ये दोनों अलग से क्यों लिखी है, क्योंकि इसके अंदर नो एसपी मिक्सिंग है, कोई एसपी मिक्सिंग यहाँ पर नहीं होती, है ना, कोई एसपी मिक्सिंग यहाँ पर नहीं होती। और इधर इन दोनों के अंदर यहाँ पर, उसके अंदर तो चलो हमें जरूरत ही नहीं पड़ती, उस बेरिलियम 2 तक तो हमें जरूरत ही नहीं पड़ती, यहाँ पर एसपी मिक्सिंग प्रेजेंट होती है ना। इसका ब्रदर B2 भी यहाँ पर आएगा, B2 क्यों रह गया भाई, B2, है ना। इन लोगों के अंदर एसपी मिक्सिंग यहाँ पर होती है, ठीक है। यहाँ पर इन तीनों के अंदर क्या होती है, एसपी मिक्सिंग। तीसरा कौन सा है भाई, तीसरा अभी लिखा नहीं है, B2 आपका क्या है, तीसरा B2, यहाँ पर आपने ले लिया B2।
तो B2, C2 और N2 के अंदर sp मिक्सिंग होती है, इन लोगों में जरूरत ही नहीं पड़ती क्योंकि यहाँ तक 2s तक ही काम होता है, और O2 का अलग molecular Orbital diagram आता है क्योंकि इसमें sp मिक्सिंग नहीं होती। अब सर ये sp मिक्सिंग का खेल क्या है, है ना। देखो sp मिक्सिंग के कारण आपका molecular Orbital diagram थोड़ा सा बदल जाता है इन लोगों का, है ना। नॉर्मल क्या आना चाहिए, वो ऐसा आना चाहिए, और नहीं जब नॉर्मल नहीं आ पाता तो वो चेंज कैसा आता है, वो sp मिक्सिंग के कारण चेंज हो जाता है। अब क्या होता है एसपी मिक्सिंग के कारण, वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और वो ही हम नेक्स्ट समझने वाले हैं कि क्या चेंज आता है, है ना। नेक्स्ट हम एमओ एनर्जी लेवल समझने वाले हैं, तो थोड़ा सा धैर्य रखें, कम से कम 10-15 मिनट सुने आराम से, उसके बाद आपको ये सारा चीजें क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगी। आइए समझते हैं एमओ एनर्जी लेवल्स। थोड़ी सी देर रुक जाइए आराम से, सब चीजें, सारे चीजें समझ में आएंगी। देखो बच्चे, सबसे पहले आपके पास होता है सिग्मा वन एस, देन होता है sigma star one S, then होता है सिग्मा टू एस, देन होता है सिग्मा स्टार टू एस, और उसके बाद होता है sigma two P Z, then pi two P X, pi two P Y, and उसके बाद आपके पास होता है pi star <coughs> sorry two P X, pi star two P Y, and उसके बाद आपके पास होता है सिग्मा स्टार टू पी जेड, ठीक है, पाई स्टार। ये आपका एनर्जी लेवल्स होता है। ये किसके लिए है, ये कब होगा बच्चे, जब सर कोई भी एसपी मिक्सिंग नहीं होगी, नो एसपी मिक्सिंग का केस होगा तब। अब नो एसपी मिक्सिंग किस किस में होती है, O2 और F2 में कोई भी एसपी मिक्सिंग नहीं होती, ध्यान रखना O2 F2, यानी कि जब इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन आपके टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो, टोटल इलेक्ट्रॉन ग्रेटर देन 14 हो, 14 से ज्यादा होंगे। जैसे O2 में कितने होते हैं, 16 होते हैं, F2 में एक ऑक्सीजन के पास 8, दूसरे ऑक्सीजन के पास 8, 8 प्लस 8 क्या 16 इलेक्ट्रॉन, एंड F2 में कितने 18, तो इन दोनों के लिए ये molecular Orbital diagram बनता है। अब सर एसपी मिक्सिंग जब हो जाती है तो चेंज क्या आता है, मुझे ये जानना है, क्योंकि यही सबसे इंपॉर्टेंट बात हो जाती है कि एसपी मिक्सिंग जब हो जाती है तो चेंज क्या आता है। अब बच्चे ये कई लोग ना सीधा इसमें पूरे में इसको अलग लिखते हैं और इन सबको अलग लिखते हैं। एक्चुअली इन चारों में तो जरूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि बेरिलियम की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख के देखो one S two, two S two, ठीक है, तो कहीं बेरिलियम में टू पी आया ही नहीं, तो यहां पर एसपी मिक्सिंग की जरूरत ही नहीं पड़ती। मगर बी टू की आप देखोगे one S two, two S two, two P, तो ये टू एस और टू पी मिक्स होने लगते हैं, तो इधर हम देखते हैं और इधर हम नहीं देखते हैं। अब हम यहां पर देखते हैं कि एसपी मिक्सिंग होने के कारण चेंज क्या आता है। तो बच्चा यहां पर अगर एसपी मिक्सिंग हो जाती है तो ये सिग्मा जो है, ये सिग्मा जो है ये उठकर ऊपर चला जाता है और ये पाई जो है वो नीचे सिग्मा की जगह आ जाता है, बस ये चेंज होता है। यानी कि पाई टू पी एक्स और पाई टू पी वाई को आप यहां लिख दो और सिग्मा टू पी जेड को आप यहां लिख दो, बाकी सारी चीज बच्चा same as it is. Sigma one S, यहां पर sigma one S, sigma star one S, sigma two S, sigma star two S, pi star two P X, pi star two P Y and sigma star two P Z. ये किसके लिए होगा बच्चे? ये होगा आपका सर जब एसपी मिक्सिंग हो रही होगी, यानी कि B two, C two, N two के लिए, यानी कि जब टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो, टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो इक्वल टू और लेस देन 14 हो, तब आपका जाकर ये आता है। जैसे इक्वल टू क्या, N2 के 14 इलेक्ट्रॉन होते हैं, B2 C2 के उससे भी कम होते हैं। बच्चे एक बात और ध्यान रखना, ये सिग्मा टू पी जेड क्यों बन रहा है? क्योंकि Z axis is considered as internuclear axis. अगर क्वेश्चन में कभी मेंशन, क्वेश्चन में अगर कुछ मेंशन नहीं है तो हमेशा ऐसी ही चीजें चलेंगी, और अगर बच्चे क्वेश्चन में मेंशन हो गया कि भाई consider X axis as internuclear या फिर consider Y axis as internuclear axis, तब आपको sigma two P X Z की जगह सिग्मा टू पी एक्स लेना पड़ेगा या फिर सिग्मा टू पी वाई लेना पड़ेगा। तो ये जनरल एनर्जी लेवल्स है, एनर्जी का ऑर्डर है। ये क्या है, एनर्जी, एनर्जी बढ़ रही है यहाँ पे, तो ये एनर्जी लेवल्स है। जैसे हम आ, जब हम अफबो प्रिंसिपल पढ़ रहे थे तो वहां पर एटॉमिक ऑर्बिटल्स की एनर्जी लेवल पढ़ते हैं, वन एस की low energy, then two S, two P, इस तरीके से हम पढ़ते हैं। तो ये molecular orbitals की एनर्जी लेवल है और इसी के रिस्पेक्ट में इसी को यूज करके आप molecular orbital diagram बनाते हो। अभी molecular orbital diagram पढ़ने से पहले हम एक आधी चीज और पढ़ लेते हैं कि कैसा दिखता है molecular orbital diagram. तो बच्चे ये ध्यान रखना, यहाँ पर आपका क्या होगा, एटॉमिक ऑर्बिटल होगा, यहाँ पर दूसरा एटॉमिक ऑर्बिटल होगा। बस हम अब molecular orbital diagram ही बनाने जा रहे हैं और इधर आपके पास बनते बनते ये आ जाएगा क्या, बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, और यहां पर आ जाएगा क्या, एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। ठीक है, ये हो जाएगा क्या, एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। अगर आपको कोई एनर्जी लेवल कह रहा है, एनर्जी का ऑर्डर बताओ। अगर आपको कोई कह रहा है कि भाई एनर्जी का ऑर्डर बताओ, तो सबसे ज्यादा हाई एनर्जी में कौन होगा? सबसे ज्यादा हाई एनर्जी में होता है एंटी बॉन्डिंग। एंटी बॉन्डिंग सबसे ज्यादा अनस्टेबल होता है, तो एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल की एनर्जी सबसे ज्यादा होगी, देन एटॉमिक ऑर्बिटल की होगी, देन बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल की होगी। ये एक छोटा सा पॉइंट यहां पर है। दूसरा पॉइंट आपको क्या देखना है, आपको बॉन्ड ऑर्डर कैसे निकलता है वो देखना है। तो आइए बात करते हैं यहां पर बॉन्ड ऑर्डर कैसे निकलता है। तो बच्चा बॉन्ड ऑर्डर निकालने का फॉर्मूला क्या है, One by two bonding minus anti bonding, bonding minus anti bonding आपका क्या होगा, बॉन्ड ऑर्डर निकालने का फॉर्मूला। देन एक और आपके पास चीज देखनी है, बॉन्डिंग में जितने इलेक्ट्रॉन है माइनस एंटी बॉन्डिंग, यानी कि मान लो दो इलेक्ट्रॉन यहां पर है और इधर जीरो है तो two minus zero divided by two, ये बॉन्ड ऑर्डर निकालने का फॉर्मूला है। और बच्चे बॉन्ड ऑर्डर और बॉन्ड लेंथ में कांटे का रिश्ता है, अगर सिंगल बॉन्ड है तो वो बड़े बॉन्ड होंगे, डबल बॉन्ड होंगे तो वो छोटे बॉन्ड होंगे, तो यानी कि बॉन्ड ऑर्डर और बॉन्ड लेंथ में कांटे का रिश्ता है। मगर हाँ, बॉन्ड ऑर्डर और बॉन्ड स्ट्रेंथ में क्या होगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रिलेशन होगा, ये ध्यान रखना। बॉन्ड स्ट्रेंथ पूरा ही लिख दो, ठीक है। तो यहां पर आपने देखा कि भाई बॉन्ड ऑर्डर का ये फॉर्मूला होता है और बॉन्ड ऑर्डर किस तरीके से वेरी करता है वो आपने देखा। अब हम molecular orbital diagrams बनाने जा रहे हैं। molecular orbital diagram दिखता कैसे है वो देखेंगे हम। पहले होमोन्यूक्लियर पढ़ रहे हैं, देन हेटेरो भी पढ़ेंगे। तो सबसे पहला molecular orbital diagram बहुत बेसिक, बहुत छोटा सा H2 का molecular orbital diagram हम बनाते हैं। तो ये H2 का आपका पहला molecular orbital diagram बच्चे हम बनाना सीख रहे हैं। तो अब आप molecular orbital diagram बनाना शुरू कर रहे हो तो थोड़ा सा आपको अटेंटिव होके पढ़ना है। पहला तो बहुत बेसिक है, बहुत बार आपने देखा है, H2 का हम बनाना सीखेंगे। बच्चे सबसे पहले एक बात ध्यान रखना, सबसे पहले एक बात ध्यान रखना, यहाँ पर एक हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या वन एस वन, ये दूसरा हाइड्रोजन, दूसरा हाइड्रोजन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या वन एस वन, दो हाइड्रोजन है, दो हाइड्रोजन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हमने लिख ली one S one, one S one. तब होता क्या है, एक हाइड्रोजन का यहां पर वन एस है, दूसरे हाइड्रोजन का ये वन एस है, ये दोनों एक बार हो सकता है कि पॉजिटिव पॉजिटिव टकराए, है ना, इसका पॉजिटिव फेज इसके पॉजिटिव फेज से टकराएगा तो क्या बनेगा, बॉन्डिंग molecular orbital, जिसका नाम क्या होगा, सिग्मा वन एस। तो यहां पर आपका क्या बनेगा बच्चे, सिग्मा वन एस बन गया। और एक बार हो सकता है कि इस वन एस का पॉजिटिव और इस वन एस का नेगेटिव फेज टकराए, यानी कि असिमेट्रिक अप्रोच हो, यानी कि एंटी बॉन्डिंग molecular orbital बने, और उसका नाम बच्चे क्या बोल दिया जाएगा, सिग्मा स्टार वन एस बोल दिया जाएगा। ये होता है बच्चे सिंपल सा molecular orbital diagram, इस तरीके से आपको दिखाया जाएगा, ठीक है, इस तरीके से आपको यहां पर दिखाया जाएगा। बस आपको थोड़ा सा साफ क्लियर क्लियर चीजें ड्रॉ करनी है, ठीक है। आई होप आपको ये दिख रहा होगा, one S one S sigma one S sigma star one S. अब इलेक्ट्रॉन फिल करेंगे, यहां पर सर एक वन एस के पास एक इलेक्ट्रॉन है, दूसरे वन एस के पास दूसरा इलेक्ट्रॉन है, टोटल। अब ये एक हाइड्रोजन था, ये एक हाइड्रोजन था, और ये क्या है H2। हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन, हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन, H2 के पास कितने इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, तो वो दो इलेक्ट्रॉन यहां पर आपके पास आ जाएंगे। अब यहां से इसका बॉन्ड ऑर्डर यहां पर सबसे पहले, अब ये तो बस ये ना वो ट्रायल बॉल है, बड़ी बड़ी चीजों में जाने से पहले एक ट्रायल बॉल हम खेल रहे हैं, बहुत ट्रायल बॉल हम समझ रहे हैं, वो हम अभी कर रहे हैं। बॉन्ड ऑर्डर इसका निकालेंगे, बॉन्डिंग माइनस एंटी बॉन्डिंग।
बॉन्डिंग में दो हैं, एंटी बॉन्डिंग खाली, एंटी बॉन्डिंग क्या है खाली, देखो नीचे वाला बीएमओ ऊपर वाला एंटी बीएमओ, मतलब कि एंटी बॉन्डिंग molecular orbital. तो बॉन्ड ऑर्डर क्या हो जाएगा बच्चे, दो में से जीरो घटा दो, यानी कि two minus zero that is two divided by two, कितना आया बॉन्ड ऑर्डर, वन बॉन्ड ऑर्डर यहां पर आ गया। बोलो हाँ या ना, यहां पर बॉन्ड ऑर्डर कितना आ गया, वन आ गया। बच्चा एक बात मैं आपसे अगर पूछना चाहूं कि आप मुझे बता सकते हो कि H2 पॉजिटिव अगर हो, H2 पॉजिटिव अगर हो तो उसका बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा, H2 पॉजिटिव अगर होगा तो बॉन्ड ऑर्डर किस कितना आएगा उसका। यहां पर सबसे पहले सर H2 पॉजिटिव बनेगा कैसे, तो वो बनाने के लिए आपको H2 में से एक इलेक्ट्रॉन हटाना पड़ेगा, यानी कि H2 में दो इलेक्ट्रॉन थे, H2 पॉजिटिव में कितना इलेक्ट्रॉन होगा, एक इलेक्ट्रॉन हो जाएगा बच्चे। यानी कि अगर मैं इस दो में से एक इलेक्ट्रॉन को हटा देता हूं, है ना, ये दो इलेक्ट्रॉन से एक इलेक्ट्रॉन को हटा के फिर मॉलिक्यूल में भी एक इलेक्ट्रॉन बैठेगा, यानी कि H2 पॉजिटिव में बॉन्डिंग में कितना बैठेगा, फिर एक इलेक्ट्रॉन बैठेगा। यहां पर लिख लेना कि ये वन इलेक्ट्रॉन सिस्टम हो जाएगा और ये कितना था, और ये टू इलेक्ट्रॉन सिस्टम था, तो यहां पर बॉन्ड ऑर्डर आ जाएगा one minus zero that is one divided by two that is zero point five bond order आपका आ जाएगा। कितना बॉन्ड ऑर्डर आ जाएगा, जीरो पॉइंट फाइव बॉन्ड ऑर्डर आपके पास आ जाएगा। नाउ अब नेक्स्ट आप देखते हैं नेक्स्ट क्या होगा। नेक्स्ट आपके पास लेट सपोज H2 नेगेटिव देख रहे हैं, इधर ही देख लेते हैं कहीं, इधर ही समझ लेते हैं कहीं, है ना। लेट सपोज यहां पर समझते हैं H2 नेगेटिव। बच्चा H2 नेगेटिव बनाने के लिए कितना इलेक्ट्रॉन चाहिए, H2 के पास दो इलेक्ट्रॉन थे, नेगेटिव एक ऊपर से आएगा तो यानी कि तीन इलेक्ट्रॉन यहां पर हो जाएंगे, तो H2 नेगेटिव में बच्चा हम कहेंगे क्या, थ्री इलेक्ट्रॉन यहां पर हो जाएंगे। इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना होगा, इसका बॉन्ड ऑर्डर आएगा वन बाय टू। बॉन्डिंग में कितने हैं, बॉन्डिंग में दो हैं। अब देखो यहां पर जब अगर H2 नेगेटिव बनता है तो ये आपका सिग्मा वन एस हो गया, ये आपका सिग्मा स्टार वन एस हो गया, वन एस यहां पर सिग्मा स्टार वन एस, तो दो इलेक्ट्रॉन यहां पर, एक इलेक्ट्रॉन यहां पर, तो बॉन्डिंग में कितने हैं, दो हैं, एंटी बॉन्डिंग में कितने हैं, वन है, तो कितना आएगा इसका भी 0.5 आ जाएगा, यानी कि H2 नेगेटिव का और H2 पॉजिटिव का बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा बच्चे, 0.5 आ जाएगा। और अकेले H2 का पूछा जाएगा तो उसका बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा, वन, इसका 0.5, इसका कितना बॉन्ड ऑर्डर आएगा 0.5, H2 का 1, H2 पॉजिटिव और H2 नेगेटिव का 0.5 एंड 0.5। सवाल उठता है सर मान लो अगर आपको कहे कि कंपेयर द बॉन्ड लेंथ, ये मैं आपसे पूछ रहा हूं, है ना, ये सवाल मैं आपसे पूछ रहा हूं, क्या कंपेयर करो बॉन्ड लेंथ को।
बॉन्ड लेंथ को कंपेयर करो, यहां पर आपके पास है क्या, यहां पर है आपके पास H2, यहां पर है आपके पास H2 पॉजिटिव, यहां पर है आपके पास क्या, H2 नेगेटिव। ये तीन चीजें आपके पास है, H2 positive, H2 negative and H2। इनकी बॉन्ड लेंथ को कंपेयर करना है तो कैसे कंपेयर करोगे? बॉन्ड ऑर्डर का यूज करके ही कंपेयर करते हैं, है ना। सबसे पहले आप क्या देखोगे, बॉन्ड ऑर्डर। सबसे पहले अगर आपको कंपेयर करना है तो यहां पर लिख लो चेक बॉन्ड ऑर्डर। सबसे पहले बॉन्ड ऑर्डर चेक होगा। तो अगर इनका बॉन्ड ऑर्डर के बारे में बात करें, इसका वन होता है, इसका 0.5 और इसका 0.5। और बॉन्ड ऑर्डर से क्या रिश्ता होता है भाई? बॉन्ड ऑर्डर और बॉन्ड लेंथ का इनवर्सली प्रोपोर्शन का रिश्ता होता है। यानी कि H2 का बॉन्ड ऑर्डर ज्यादा है तो इसकी बॉन्ड लेंथ क्या होगी, कम हो जाएगी। तो यहां पर अगर हम लिख रहे हैं बॉन्ड लेंथ का ऑर्डर, तो H2 का बॉन्ड ऑर्डर सबसे ज्यादा, तो इसकी बॉन्ड लेंथ सबसे कम हो जाएगी, H2 की बॉन्ड लेंथ सबसे कम हो जाएगी। ये पहला तरीका था। ये क्या था आपका पहला तरीका था। दूसरा, दूसरा स्टेप क्या होगा, अगर बॉन्ड लेंथ सेम हो जाए, बॉन्ड लेंथ सेम हो जाए, यहां पर लिखो if sorry if bond order same, अगर बॉन्ड ऑर्डर क्या हो जाए, सेम हो जाए, तब आप क्या करोगे, bond length is directly proportion to number of electron. ठीक है, ये रूल है भाई, ये रूल है चेक करने के, ये रूल है चेक करने के। अगर bond length same, bond order same हो जाए, यानी कि यहां पर ये दोनों का बॉन्ड ऑर्डर सेम है, तो आप क्या चेक करोगे, आप नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन चेक करोगे। तो यहां पर अगर मैं नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बता रहा हूं तो इसके तो चलो हो ही गया, इसके पास एक इलेक्ट्रॉन है, इसके पास तीन इलेक्ट्रॉन है। तो इन दोनों में अगर आपको बॉन्ड लेंथ चेक करनी है तो जिसकी ज्यादा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है उसकी बॉन्ड लेंथ क्या आ जाएगी, ज्यादा आ जाएगी। यानी कि क्यों होता है ऐसा, क्योंकि नेगेटिव अगर चार्ज है वहां पर इलेक्ट्रॉन ज्यादा है तो बच्चा रिपल्शन ज्यादा होगा, रिपल्शन ज्यादा होने के कारण वो बॉन्ड क्या हो जाएंगे, बड़े बड़े हो जाएंगे। तो सबसे बड़ा जो होगा H2 पॉजिटिव यहां पर होगा और H2 नेगेटिव यहां पर, ये आपका बॉन्ड लेंथ का ऑर्डर आएगा। ठीक है, कैसे किया, H2 को कैसे सेलेक्ट किया था, H2 को सेलेक्ट किया था on the basis of bond order. H2 को हमने बॉन्ड ऑर्डर की वजह से सेलेक्ट किया। H2 negative and H2 positive को कैसे डिसाइड किया? सर H2 नेगेटिव इसलिए ज्यादा बॉन्ड लेंथ का है क्योंकि यहां पर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या है, ज्यादा है। तो रूल ये है, दो रूल हमारे पास है। अगर बॉन्ड लेंथ, ध्यान रखना बॉन्ड लेंथ चेक कर रहे हैं, बॉन्ड स्ट्रेंथ का जस्ट इससे रेसिप्रोकल कर देंगे। बॉन्ड स्ट्रेंथ अगर पूछ लेगा तो इसको जल्द उल्टा घुमा देंगे। सबसे ज्यादा बॉन्ड स्ट्रेंथ किसकी हो जाएगी, H2 की बॉन्ड स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा हो जाएगी बच्चे, ये बात आप ध्यान रखना। तो यहां पर हमने एक रूल पढ़ा है सिंपल सा, पहले हम बॉन्ड ऑर्डर चेक करेंगे, बॉन्ड ऑर्डर से इनवर्सली प्रोपोर्शन होती है बॉन्ड लेंथ। अगर एक बॉन्ड ऑर्डर इन दोनों में ज्यादा है, इसकी बॉन्ड ऑर्डर सबसे ज्यादा तो इसकी बॉन्ड लेंथ कम। फिर बॉन्ड ऑर्डर चेक करने के बाद हम बॉन्ड लेंथ चेक करेंगे। अब ये तो पहले ही हट चुका है, इन दोनों का बॉन्ड ऑर्डर सेम था, तो इन दोनों में कैसे डिसाइड करें, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन से। इसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ज्यादा है तो इसकी बॉन्ड लेंथ ज्यादा हो जाएगी।
बॉन्ड स्ट्रेंथ पूछता है तो जस्ट इसको रेसिप्रोकल हम कर देंगे। क्लियर है? H2 का यहां तक इंपॉर्टेंट होता है। नेक्स्ट आपको जो पढ़ना है हीलियम 2, क्या पढ़ेंगे बच्चा? हीलियम 2 मॉलिक्यूल। लेट सपोज आपको ये कभी दिख रहा है, हीलियम 2 आपको एक मॉलिक्यूल मेंशन करके दिया है, आपसे पूछा है कि इसका बॉन्ड ऑर्डर क्या होगा ये आप बताओ। यहां पर एक हीलियम है, हीलियम की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 1s2, यहां पर दूसरा हीलियम है, इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या 1s2, हीलियम और हीलियम दोनों की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है बच्चे 1s2 1s2 है। यहां पर इसको कैसे लिखेंगे, देखो ये 1s होगा एक, ये दूसरा 1s होगा हीलियम का, है ना, ये एक हीलियम है सर, ये दूसरा हीलियम है, बहुत बढ़िया। हो सकता है पॉजिटिव पॉजिटिव टकराएं तो यहां पर बनेगा क्या सिग्मा 1s और यहां पर बनेगा क्या सिग्मा स्टार 1s। अब ये एनर्जी लेवल से हम सीख चुके हैं कि सिग्मा 1s नीचे आता है, देन सिग्मा स्टार 1s आता है। अब यहां पर आप क्या कर दो, इनको जोड़ दो, ये molecular orbital diagram बन चुका है, है ना। मतलब कि ये जो बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है ये दोनों से इक्विवेलेंट पास है, बराबर है दोनों के। तो इधर एक लाइन खींच दो, ये हीलियम 2 का हो गया, ठीक है। अब बच्चे बॉन्ड ऑर्डर बताओगे कितना आएगा, जल्दी से इसका बॉन्ड ऑर्डर बता सकते हो भाई? कितने इलेक्ट्रॉन है टोटल? 2 और 2, 4 इलेक्ट्रॉन है, यहां पर 2 है सर, यहां पर 2 है, टोटल 4 इलेक्ट्रॉन है। मॉलिक्यूल में 4 इलेक्ट्रॉन भरे जाएंगे तो हम 2 इलेक्ट्रॉन यहां पर भर देते हैं, 2 इलेक्ट्रॉन यहां भर देते हैं, टोटल बच्चा 4 इलेक्ट्रॉन भरे जा रहे हैं। आइए इसका बॉन्ड ऑर्डर निकाल लेते हैं। ये रहा इसका बॉन्ड ऑर्डर 1/2। बॉन्डिंग में कितने? 2, एंटी बॉन्डिंग में कितने? 2, यानी कि 2 माइनस 2, अरे सर जीरो बॉन्ड ऑर्डर, हाँ जी जीरो बॉन्ड ऑर्डर आता है, नॉन एग्जिस्टेंस ऑफ बॉन्ड होती है। एक्चुअली में जो हीलियम और हीलियम ये दो आपको अगर कोई मॉलिक्यूल, ये मॉलिक्यूल अगर आपको दिख भी रहा है तो बच्चे जस्ट वंडरवॉल इंटरेक्शन होती है, नोबल गैस में वंडरवॉल इंटरेक्शंस के कारण होती है, यहां पर कोई बॉन्ड नहीं होता, ये जस्ट एक वंडरवॉल इंटरेक्शन होती है। यहां पर लिख लेना, ये जस्ट एक वंडरवॉल इंटरेक्शन यहां पर होती है, ठीक है। या फिर आप इनको यूं भी कह सकते हो कि इसका बॉन्ड ऑर्डर जो है, इसका बॉन्ड ऑर्डर क्या है, जीरो बॉन्ड ऑर्डर, यहां पर लिख सकते हो बॉन्ड ऑर्डर क्या होगा, जीरो। तो इतना ध्यान रखना, बॉन्ड ऑर्डर जीरो होता है, नॉन एग्जिस्टेंस ऑफ बॉन्ड होते हैं। और अगर आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है तो ध्यान ये भी समझ सकते हो, जैसे कि हीलियम 2 ये कितने इलेक्ट्रॉन सिस्टम था, 4 इलेक्ट्रॉन सिस्टम था, तो आज के बाद ध्यान रखना 4 electron system, 8 electron system and 20 electron system, इन लोगों का, इन तीनों का बॉन्ड ऑर्डर बच्चा कितना आएगा, इन तीनों का बॉन्ड ऑर्डर सर क्या आएगा, अरे बच्चे जीरो आएगा, जीरो, इनके बीच में कोई बॉन्ड नहीं है। ये हीलियम 2 है इसका एग्जाम्पल, इसका एग्जाम्पल बेरिलियम टू है और इसका एग्जाम्पल नियोन टू है। ये तीनों मॉलिक्यूल में बॉन्ड ऑर्डर जीरो है। लेट सपोज आपसे एमएसक्यू, भाई एमएसक्यू आपके molecular orbital theory से कई बार देखे गए हैं ना, और एमएसक्यू से डर भी बहुत लगता है लोगों को। आ, पता है ना आपको एमएसक्यू भी आएंगे आपके पास आपके एग्जाम में, जैसे कि एमएसक्यू मतलब एक से ज्यादा सही आंसर वो आपको करने पड़ेंगे बच्चे। अब उसमें क्या करते हो क्या नहीं करते हो वो पता नहीं, मगर वो काफ़ी बच्चों का एग्जाम बना देते हैं, काफ़ी बच्चों का एग्जाम गिरा देते हैं। हाँ, अगर आपने एमसीक्यू ही बहुत अच्छा किया हुआ है, है ना, जब मेरा मेरा खुद का एग्जाम था तो मेरा एमसीक्यू बहुत अच्छा था, मतलब कि 50 मार्क्स का सेक्शन ए होता है, उसमें से 50 में से लगभग 45 के आसपास मेरे मार्क्स थे। हाँ, बाद का फिर गड़बड़ हुआ था, उसके कारण अगर मेरा वो गड़बड़ ना होता तो और भी बहुत अच्छा हो रहा होता, अगर उसके कारण रैंक मेरी पिचानवे तक रुकी। अदरवाइज जब मैं पेपर दे के निकला था तो मुझे लग रहा था कि हो गया है भाई, बेड़ा पार हो गया है, है ना, कुछ अच्छा हो जाएगा। बट स्टिल है ना, एग्जाम देने के दो महीने तक मैंने कुछ एनालाइज नहीं किया था कि मैं आ, क्या करके आया हूँ। दिल्ली में मैं रहता था उस टाइम, देन मैं अपने दोस्तों के साथ घूमने फिरने निकल गया आ, बाहर। कभी हम चंडीगढ़ जा रहे हैं, कभी आगरा जा रहे हैं, कभी मनाली जा रहे हैं। और फिर एक बार बीच में ध्यान आया कि जैम दे रखा है बच्चे, रिजल्ट अगर बिगड़ गया ना तो ये सारी घुमाई पिताजी घुमा देंगे इस सारी घुमाई को। बट भगवान ने जो ये अलग अलग जगह जा रहा था तो अलग अलग जगह पे मंदिर भी पड़ रहे थे, उन मंदिर गुरुद्वारे में जाके मत्था टेक रहा था कि भाई बचा लियो, और उन्होंने बचा लिया। <laughs> तो भगवान करे आपको भी बचा ले, जरूर बचाएंगे, बस अभी फिलहाल मेहनत कर लो, घूमते फिरते रहना। तो बच्चे हीलियम टू आपको समझ में आ गया, ये हीलियम टू आपको क्लियर है। अगर हीलियम टू तक क्वेश्चन आता है तो इसको इस तरीके से आप हैंडल कर लोगे। तो हाइड्रोजन का हो गया, H2 हो गया, हीलियम टू हो गया बच्चे। अब हम चलेंगे लिथियम टू के ऊपर, है ना, Li2 के ऊपर बच्चा। अब हम समझते हैं Li2 का molecular orbital diagram. बहुत इजी है, बहुत सिंपल तरीके से रखना है, साफ सुथरी कॉपी बनानी है, पेशेंस रखने हैं, भागना दौड़ना नहीं है। थोड़ा सा टाइम दे दो, थोड़ा सा टाइम अपने आप को दे दो, थोड़ा सा टाइम हमें दे दो, है ना। I know आपकी ज़िंदगी में आपका समय बहुत कीमती है, है ना, आपको बहुत अलग अलग जगह पे अपना समय देना होता है, मगर कुछ समय मैं भी डिज़र्व करता हूँ आपका, है ना, कुछ समय ये टॉपिक भी आपका डिज़र्व करता है, तो हम दोनों को भी ये समय दे दो। फिर एक बार हमें दे दोगे तो बाद में जहाँ आपका मन करे वहाँ समय देना, पढ़ाई में दोगे तो अच्छा रहेगा। लिथियम की electronic configuration, hydrogen, helium, lithium, one S two, two S one. दूसरा भाई लिथियम का one S two, two S one. Total तीन इलेक्ट्रॉन इसके पास, तीन इलेक्ट्रॉन इसके पास, टोटल बच्चे कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, सिक्स इलेक्ट्रॉन हो गए। आइए molecular orbital diagram समझते हैं। जैसे कि ये वन एस था, ये वन एस था, ठीक है, ये दोनों वन एस वन एस, इससे मिलकर यहां पर बना क्या, सिग्मा वन एस, और इससे मिलकर यहां पर क्या बना, सिग्मा स्टार वन एस।
यहां पर आपके पास क्या है, टू एस टू एस, यहां पर आपके पास क्या है, इधर आपके पास क्या है, सिग्मा टू एस, और यहां पर आपके पास क्या है, सिग्मा स्टार टू एस। अब यहां पर आपके पास कितने इलेक्ट्रॉन है भाई, वन एस में दो इलेक्ट्रॉन इधर, वन एस टू में दो इलेक्ट्रॉन यहां पर, टू एस वन में एक इलेक्ट्रॉन यहां पर, टू एस वन में एक इलेक्ट्रॉन यहां पर, ठीक है। टोटल मॉलिक्यूल के पास छह इलेक्ट्रॉन है, दो यहां पर है, दो यहां पर है और दो यहां पर है, ठीक है। छह इलेक्ट्रॉन आपने भर दिया। अब आप मुझे बताओ, क्या मैं इसको ना बनाता, सीधा ये कंसीडर करता कि चार इलेक्ट्रॉन यहां जा चुके तो भी बात हो जाती, क्योंकि बॉन्ड ऑर्डर में इसका कोई काम ही नहीं है। भाई सिग्मा ने बॉन्ड बनाना चाहा, सिग्मा स्टार ने बॉन्ड तोड़ दिया, दो इलेक्ट्रॉन सिग्मा में है, दो इलेक्ट्रॉन सिग्मा स्टार में है, तो इसके इफेक्ट से बॉन्ड ऑर्डर जीरो आएगा। बॉन्ड ऑर्डर जो यहां से ही आएगा टोटल, या फिर आप बॉन्ड ऑर्डर कैसे भी निकाल सकते हो, टोटल बॉन्डिंग के गिन लो। आप देखो ऐसे भी निकाल सकते हो, टोटल बॉन्डिंग के गिन रहे हो कि भाई दो इसमें है और दो इसमें है, दोनों बॉन्डिंग है, सिग्मा वन है सिग्मा टू एस, चार बॉन्डिंग में है और दो एंटी बॉन्डिंग में है। या तो इस तरीके से करके वन बता दो, या फिर आपको पता है कि भाई इन दोनों का, इन नीचे वाले का इफेक्ट कैंसिल हो गया है, सिग्मा वन है सिग्मा स्टार वन एस का जीरो आ गया है, अब सिग्मा टू एस से बॉन्ड आया है, तो आप यहां से भी बता सकते हो कि भाई बॉन्डिंग में दो है, एंटी बॉन्डिंग में जीरो है, तो इस तरीके से भी वन ही आएगा। ये बात आपको क्लियर है, ये दोनों एक ही चीज है, ठीक है, ये दोनों ही एक चीज है, सेम ही आंसर आएगा उसका। क्लियर है भाई यहां पर। अब बच्चे एक आधी चीज और समझते हैं यहां से। यहां पर आपके पास एक टर्म आती है क्या, होमो। क्या टर्म आती है भाई, होमो टर्म आती है। ये पूछा जा सकता है। होमो का मतलब होता है हाईएस्ट ऑक्यूपाइड molecular orbital. क्या मतलब होता है बच्चे, हाईएस्ट ऑक्यूपाइड molecular orbital इसको हम कहते हैं। ये यहां पर लिखा हाईएस्ट ऑक्यूपाइड molecular orbital, ठीक है। यहां पर अगर मैं बात करूं, ये होमो क्या होगा, हाईएस्ट ऑक्यूपाइड molecular orbital. देखो ये ऑक्यूपाइड है, ये ऑक्यूपाइड है और ये ऑक्यूपाइड है, इसके ऊपर कोई भी ऑक्यूपाइड नहीं है, ये वाला अनऑक्यूपाइड है। तो हाईएस्ट ऑक्यूपाइड कौन सा हुआ, सिग्मा टू एस हुआ, ये हुआ आपका हाईएस्ट ऑक्यूपाइड molecular orbital. तो अगर कोई पूछ रहा है कि सर इसका होमो क्या है, तो उसका आंसर कितना आएगा, वो आएगा सिग्मा टू एस। और मान लो आपको क्वेश्चन में ऑप्शन में सिग्मा टू एस मिला ही नहीं, आपको मिला है sigma G, sigma U, pi G या पाई यू, तो आप क्या लिखोगे, ये क्योंकि बॉन्डिंग molecular orbital है और सिग्मा के बॉन्डिंग कौन से होते हैं, जिरेड होते हैं, तो यहां पर आप सिग्मा जी भी पा सकते हो ऑप्शन में। आई बात समझ में बच्चा? लूमो क्या होता है, लूमो भी एक बार हम देख लेते हैं, है ना, लूमो भी देख लेते हैं। यहां पर, यहां पर हमने लिखा क्या, लूमो। लूमो को बोला जाता है लोवेस्ट अनऑक्यूपाइड molecular orbital, तो यहां पर आपने लिखेंगे क्या, लोवेस्ट अनऑक्यूपाइड।
molecular orbital. ये ऑक्यूपाइड है, ये ऑक्यूपाइड है, ये ऑक्यूपाइड है, ये अनऑक्यूपाइड है, मतलब इसके ऊपर भी ऑक्यूपाइड होंगे। ये सबसे लो एनर्जी का है जो अनऑक्यूपाइड है, इसके ऊपर जो होंगे वो ऑब्वियसली सारे अनऑक्यूपाइड है, ये सबसे लो एनर्जी का है जो अनऑक्यूपाइड है। तो इसका आंसर क्या आएगा? इसका आंसर आएगा sir sigma star two S, यानी कि सिग्मा स्टार, सिग्मा स्टार मतलब sigma anti bonding, sigma anti bonding आपको सिग्मा अनजीरेड भी दिख सकता है, ये ध्यान रखना। तो होमो लूमो आपको निकालना आना चाहिए। अब जैसे Li2 का आपको पता लग गया, आपको कोई पूछ रहा है Li2 पॉजिटिव का बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा, भाई Li2 का ये बॉन्ड मॉलिक्यूल है, Li2 पॉजिटिव में से एक इलेक्ट्रॉन यहां से चला जाएगा, इससे एक इलेक्ट्रॉन कम हो जाएगा। सिग्मा में आपके पास कितना होंगे, बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में एक इलेक्ट्रॉन होगा, तो बॉन्ड ऑर्डर हो जाएगा वन माइनस जीरो, यानी कि हाफ बॉन्ड ऑर्डर हो जाएगा। क्लियर है, यहां तक डन है। तो लिथियम का ये हो गया है। अगर लिथियम टू का पूछे, लिथियम टू लिथियम टू पॉजिटिव का पूछे, है ना, लिथियम टू पॉजिटिव का बॉन्ड ऑर्डर आपसे पूछे, वो बॉन्ड ऑर्डर भी 0.5 आएगा। लिथियम टू नेगेटिव का भी बॉन्ड ऑर्डर अगर आपसे पूछे तो इसका बॉन्ड ऑर्डर भी कितना आएगा, 0.5 ही आएगा। ठीक है, यहां पर इस तरीके से बॉन्ड ऑर्डर होने वाले हैं। नेक्स्ट बच्चे आपके पास लिथियम टू नेगेटिव समझ रहे हो, ये कैसा होगा, सिग्मा टू एस, ये सिग्मा स्टार टू एस। अब आपको थोड़ा सा तेज चलते हैं। लिथियम टू नेगेटिव का मतलब छह इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन और सात इलेक्ट्रॉन, चार one S, sigma star one S और दो यहां पर छह और एक सात। तो बॉन्ड ऑर्डर कितना आया, वन बाई टू, बॉन्डिंग में दो, एंटी बॉन्डिंग में वन, टू माइनस वन यानी कि हाफ, जीरो पॉइंट फाइव, ये लिथियम टू नेगेटिव का हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से बच्चे कहानी चलनी है, थोड़ा सा धैर्य रखो, थोड़ा सा चीजें समझते चलो। अब इसके बाद आता है आपके पास क्या, बेरिलियम टू। बेरिलियम टू आप इजीली हैंडल कर लोगे, वैसे आपको पता है ये कितना हो गया, वन एस टू है, टू एस टू है और यहाँ पर वन एस टू है, ये भी टू एस टू है। टोटल कितने इलेक्ट्रॉन सर, एट इलेक्ट्रॉन और एट इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन, आठ इलेक्ट्रॉन और बीस electron. Helium two, beryllium two and neon two, इनका बॉन्ड ऑर्डर कितना आता है बच्चे, इनका बॉन्ड ऑर्डर जीरो आता है। निकाल के देखना चाहते हो तो बच्चा निकाल लो, ये बार बार बनाने की भी जरूरत नहीं है। वन एस वन एस सीधा भी लिख सकते हो, sigma one S, sigma star one S, क्योंकि थोड़ा सा एक्सपर्ट हो ही गए होगे अब तक आप। टू एस टू एस, यहां पर क्या है इस तरीके से सिग्मा टू एस और sigma star two S. Total कितने इलेक्ट्रॉन है, आठ इलेक्ट्रॉन यहां पर है, आठ इलेक्ट्रॉन भरेंगे, दो यहां पर, दो यहां पर, चार, छह और दो आठ, आठ इलेक्ट्रॉन हमने इस तरीके से भर दिए हैं। बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा? अब भाई सीधी सी बात है, देखो बॉन्डिंग में कितने हैं, दो और दो चार, एंटी बॉन्डिंग में कितने हैं, चार माइनस चार कितना हो जाएगा, जीरो कर दो। बॉन्ड ऑर्डर यहां पर जीरो ही आने वाला है, ये आपको पता था। Four electron, eight electron and twenty electron का बॉन्ड ऑर्डर क्या आएगा बच्चे, जीरो आएगा। नेक्स्ट आपके पास आएगा लिथियम टू हो गया है, बेरिलियम टू आएगा। अब बच्चे नेक्स्ट आपके पास आने वाला है क्या, बोरोन टू। अब देखो यहां से आपको ध्यान रखना है कि ये एसपी मिक्सिंग वाला एनर्जी लेवल्स क्रिएट करें, जैसे कि ये दो एनर्जी लेवल्स है हमारे पास, ये दो एनर्जी लेवल से हमारे पास, ये दो है। हम कौन सा molecular orbital diagram क्रिएट करें, यहां तक अभी हम पढ़ चुके हैं, सिग्मा स्टार टू एस तक हम पढ़ चुके हैं। इसके बाद मैं सिग्मा टू पी जेड लिखूं या फिर मैं pi two p x pi two p y लिखूं, तो ध्यान रखना जो 14 इलेक्ट्रॉन से कम है या फिर 14 इलेक्ट्रॉन है उनके लिए ये molecular orbital diagram होता है। या इसको इस तरीके से भी याद रखता है, वन टू वन टू है ना, एक यहां पर है, दो यहां पर है, एक यहां पर है, दो यहां पर है। और इसको कैसे याद रखा जाता है, वन टू और ये भी टू है और यहां पर क्या है, वन है, ठीक है, इस तरीके से याद रखा जाता है। क्लियर है? तो अब आपके पास क्या आया, अब आपके पास आया बच्चे बोरोन बी टू। तो बी टू के लिए आप क्या करने वाले हो, आइए देखते हैं। यहां पर बी टू की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सबसे पहले हम लिखेंगे। भाई एक बोरोन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है one s two, two s two, two p one. Boron की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, बोरोन के पास पांच इलेक्ट्रॉन है, one s two, two s two, two p one. दूसरा बोरोन आया, कितना आया, one s two, two s two, two p one. यहां पर कितने होंगे टोटल, कितने हो जाएंगे भाई, दस इलेक्ट्रॉन। ये कितना है, लेस देन फोर्टीन इलेक्ट्रॉन है, तो यहां पर एसपी मिक्सिंग लगेगी, यानी कि ये वाला molecular orbital diagram यहां पर ये देखो एसपी मिक्सिंग लगेगी और ये molecular orbital diagram आप बनाओगे, ठीक है। आइए लेके चलते हैं इसको। एक बात और मैं आपको समझाऊंगा, यानी कि यहां पर ये लेस देन फोर्टी इलेक्ट्रॉन है तो इधर एसपी मिक्सिंग लगने वाली है। अब बच्चा आप मुझे बताओ, आठ इलेक्ट्रॉन का बॉन्ड ऑर्डर जीरो आया है, इसका बॉन्ड ऑर्डर ये जीरो आया है, क्या अब आठ इलेक्ट्रॉन के लिए ये बनाने की जरूरत है? इसका इफेक्ट तो ऑलरेडी कैंसिल ही होगा ना, बार बार बनाने की जरूरत नहीं है। हम ये कह सकते हैं कि आठ electron sigma one s, sigma star one s, sigma two s और सिग्मा स्टार टू एस में चले गए, नौ और दस इलेक्ट्रॉन आप भर दो, वो बात बिल्कुल सही होगी। तो अब यहां से आप सीधा, है ना, आप चाहो तो वो बना लेना अपनी नोटबुक में, मगर यहां पर ध्यान दो ये क्या हो जाएगा, टू पी एक्स हो गया, ये टू पी वाई हो गया और ये टू पी जेड हो गया, ठीक है। यहां पर ये टू पी एक्स हो गया, ये टू पी वाई हो गया, ये टू पी जेड हो गया, ठीक है। अब यहां पर एसपी मिक्सिंग, एसपी मिक्सिंग में इतना ध्यान रखो कि सिग्मा ऊपर होते हैं, यानी कि ये सिग्मा यहां रहेगा और पाई नीचे आएगा, वन टू वन टू का बनता है, और यहां पर पाई स्टार और यहां पर सिग्मा स्टार। ये molecular orbital diagram आप बनाओगे।
इसका नाम हो जाएगा क्या, pi two p x, pi two p y, इसका नाम हो जाएगा सिग्मा टू पी जेड, इसका नाम हो जाएगा pi star two p x, pi star two p y, और इसका नाम हो जाएगा sigma star two p z. अब आप मुझे बताओ टोटल कितने इलेक्ट्रॉन भरोगे भाई? आठ इलेक्ट्रॉन तो आप समझ गए कहां चले गए, sigma one s, sigma star one s, sigma, इसके नीचे वो भी तो होगा ही, ऑब्वियसली बात है। वन एस वन एस मिलके sigma one s sigma star one s बनाएंगे तो आठ इलेक्ट्रॉन वहां पर चले गए, नौ और दस इलेक्ट्रॉन यहां पर आए। इसका बॉन्ड ऑर्डर आपसे पूछा जाए तो कितना आएगा, वन बाय टू। बॉन्डिंग में कितने हैं सर, दो। अब क्योंकि वो बना ही नहीं रहे हो, क्योंकि नीचे जाके आपको पता है अगर आठ इलेक्ट्रॉन थे तो उसका बॉन्ड ऑर्डर जीरो था, उसको बार बार बनाने की जरूरत नहीं है ना, उसको बार बार काउंट करने की जरूरत है। उसको आप ये समझो आठ इलेक्ट्रॉन नीचे भर चुके हैं, उनका ना उस वजह से कोई बॉन्ड है ही नहीं। तो बॉन्ड ऑर्डर कितना आ जाएगा भाई, टू माइनस जीरो यानी कि one bond. B two B two में एक बॉन्ड होता है बच्चे, ये एक बॉन्ड होता है। अब आपको एक बहुत हैरानी की बात मैं आपको आज बताता हूं, आपको ये बात पता हो या नहीं पता हो। आपने ये देखा होगा कि भाई किसी के अंदर अगर एक बॉन्ड बन रहा है तो जाहिर सी बात है ये बॉन्ड सिग्मा होगा। इतना इतना हम कॉन्सेप्ट अपने आप बिल्डअप अपने आप बना लेते हैं कि अगर कोई एक बॉन्ड बन रहा है तो जाहिर सी बात है वो तो सिग्मा होगा। ये सच नहीं है, इसके भी एग्जाम्पल हैं, जैसे कि बी टू, बी टू का जो ये बॉन्ड होता है वो पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल से बनता है। एक्चुअली सिग्मा वन ने बॉन्ड बनाना चाहा, सिग्मा वन एस ने बॉन्ड बनाना चाहा, सिग्मा स्टार वन एस ने बॉन्ड तोड़ दिया, सिग्मा टू एस ने बनाना चाहा, सिग्मा स्टार टू एस ने तोड़ दिया, क्योंकि उनमें दो दो इलेक्ट्रॉन थे। फिर जो बॉन्ड बना वो इसके कारण बना, इसके कारण ही तो बॉन्ड बना भाई। यहां पर देखो इसी के कारण यहां पर हमारे पास बॉन्ड बना है। तो ये जो बॉन्ड होता है बच्चे, ये half pi plus half pi से बनकर बनता है, यानी कि ये वन पाई बॉन्ड होता है। ये ध्यान रखना, ऐसा क्वेश्चन जैम में आया हुआ है कि इनमें से किसके अंदर सिग्मा बॉन्ड है, तो लोग सोचते हैं ये एमएसक्यू था, लोग ये बात सोचते हैं कि बी टू के अंदर, आप देखोगे जैम में आपको मिल जाएगा, जैम के पीवाईक्यू में मैं भी ले आऊंगा, अगली स्लाइड में आपको मिलने वाला है वो क्वेश्चन। यहां पर ध्यान रखना आ, कि अगर आपके पास क्वेश्चन मैं बोल ही देता हूं ना, स्लाइड में तो आई थिंक है नहीं, क्वेश्चन यही था इनमें से किसके पास सिग्मा बॉन्ड नहीं है, तो B2 के पास सिग्मा बॉन्ड नहीं होता, ये बात ध्यान रखना बच्चे, ये पाई बॉन्ड होता है, ठीक है। ये गलतफहमी मत रखना कि सर बोरोन बोरोन एक बॉन्ड है तो वो सिग्मा होगा, नहीं। इसका होमो बता सकते हो मुझे, होमो होमो कितना हो जाएगा भाई इसका, इसका होमो हो जाएगा पाई, ये वाला इसका होमो हो गया है, यानी कि पाई टू पी इसका क्या है, होमो है, ये हाईएस्ट ऑक्यूपाइड।
भाई नीचे वाले ऑक्यूपाइड थे, ये इससे ऊपर कोई ऑक्यूपाइड ही नहीं है, ये ही हाईएस्ट ऑक्यूपाइड है। इसका लूमो अगर आपसे पूछ रहे हैं, लूमो कितना हो जाएगा, सिग्मा टू पी। ये लोवेस्ट अनऑक्यूपाइड है, इससे पहले कोई भी ऐसा नहीं है जो अनऑक्यूपाइड होगा, ये ही सिर्फ लोवेस्ट अनऑक्यूपाइड है, तो इसका सिग्मा टू पी आप कहोगे। ठीक है भाई, ये ध्यान रखोगे आप, इस तरीके से आप करोगे। डायामैग्नेटिक बोलोगे या पैरामैग्नेटिक? देखो बच्चे, जब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, ये दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, इसके कारण इसे पैरामैग्नेटिक बोला जाता है। बच्चा क्या बोला जाता है? पैरामैग्नेटिक बोला जाता है। और अभी आप मास्टर्स में एक स्पेक्ट्रोस्कोपी पढ़ोगे, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन को डिफाइन करने की होती है ईएसआर स्पेक्ट्रोस्कोपी। अगर पैरामैग्नेटिक है तो वो ईएसआर एक्टिव है, ईएसआर एक्टिव इसे बोला जाएगा। तो ऐसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं कि इनमें से कौन से मॉलिक्यूल ईएसआर एक्टिव है, तो ध्यान रखना B2 ईएसआर एक्टिव होगा because it is a paramagnetic molecule, ये पैरामैग्नेटिक मॉलिक्यूल है। बोलो हाँ या ना। ये हो गया आपका B2 का molecular orbital diagram. I hope आपको ये क्लियर होगा। नेक्स्ट हम चलते हैं हमारे C2 के molecular orbital diagram पे। इसके ऊपर चलते हैं भाई, C2 के molecular orbital diagram पे हम चलते हैं। तो ये अब आपके पास C2 का molecular orbital diagram बच्चे आपको समझना है, बस थोड़ा सा आराम से इसको देखते चलो, सारे काम बनते चलेंगे, थोड़ा थोड़ा हिम्मत बनाए चलो, है ना बच्चे, बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट नंबर उठेंगे, आराम से देखो इसको। C2 की इलेक्ट्रॉनिक, कार्बन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है sir one S two, two S two and two P two. इस इलेक्ट्रॉनिक की इसकी होती है one S two, two S two and two P two. Total कितने इलेक्ट्रॉन हो गए? 12 इलेक्ट्रॉन यहां पर हो गए हैं, 12 इलेक्ट्रॉन हमारे पास यहां पर हो गए हैं। लेस देन 14 इलेक्ट्रॉन है, कौन सा केस बनाओगे, एसपी मिक्सिंग वाला या नो एसपी मिक्सिंग वाला? बच्चे एसपी मिक्सिंग वाला केस बनाएंगे। यहां पर हम molecular orbital diagram कैसा लिखेंगे, एसपी मिक्सिंग वाला लिखेंगे, यानी कि सर सिग्मा जो होगा वो ऊपर की तरफ होगा। आराम से बनाओ, ये रहा इधर इधर two P X, two P Y and two P Z, ठीक है, two P X, two P Y and two P Z, ठीक है, ये बन गया आपके पास। यहां पर नीचे आ, सिग्मा ऊपर होता है भाई, है ना, सिग्मा ऊपर आ जाता है, याद रखो molecular orbital diagram देखो, सिग्मा ऊपर होगा और पाई कहाँ होगा, नीचे की तरफ होगा। तो यहां पर ये हो जाएगा pi two P X, pi two P Y, sigma two P Z.
Pi star two p x, pi star two p y, ठीक है भाई। यहां पर ये हो गया सर क्या, ये हो गया सिग्मा स्टार टू पी जेड, ठीक है। बस ये यही तो है हमारे पास वो एमओ एनर्जी लेवल्स। पहला ही देखो, पहला पहला स्लाइड जब हम इसमें देख रहे थे, जब हमने होमोन्यूक्लियर शुरू किया था, तभी मैंने आपको बताया था कि एसपी मिक्सिंग, ये वाला केस कौन सा बनेगा, ये केस बनेगा सर एसपी मिक्सिंग वाला केस, और इसमें सिग्मा कहां पर होंगे बच्चे, सिग्मा होंगे ऊपर पाई से, है ना। सिग्मा जब पता क्या होता है, एस और पी की मिक्सिंग होती है तो सिग्मा टू पी जेड ऊपर चला जाता है pi two p x pi two p y से। बारह इलेक्ट्रॉन है सर, आठ इलेक्ट्रॉन हमें पता है कहां है, कहां है, सिग्मा वन एस में है, इसी के सिग्मा वन एस में दो, इसी के सिग्मा स्टार वन एस में दो, सिग्मा टू एस में दो, सिग्मा स्टार टू एस में आठ इलेक्ट्रॉन हम दो सबमिट कर चुके हैं। नौ, दस, ग्यारह और बारह, बारह इलेक्ट्रॉन यहां पर आपने भर दिए। हाँ जी, बॉन्ड ऑर्डर कितना होगा सर, बॉन्ड ऑर्डर होगा वन बाय टू। बॉन्डिंग में कितने इलेक्ट्रॉन है, चार, एंटी बॉन्डिंग में कितने इलेक्ट्रॉन है, जीरो, फोर माइनस जीरो यानी कि दो बॉन्ड ऑर्डर आ जाता है। अब एक मजे की बात जानो, ये बात आपको पता है या नहीं, आज जरूर पता लगेगी कि ये कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन, ये जो बॉन्ड है इसके अंदर भी कोई सिग्मा बॉन्ड नहीं होता। यही ऑप्शन थे बी टू और सी टू, इनके अंदर दोनों के अंदर सिग्मा नहीं होता, और दूर से आप हमेशा इसको सिग्मा देखोगे, मगर ध्यान रखना ये जो दोनों बॉन्ड आए हैं, ये जो दोनों बॉन्ड आए हैं वो पाई molecular orbital की वजह से आए हैं बच्चे, तो इसमें किसी के अंदर भी सिग्मा बॉन्ड नहीं होता। ये वन पाई प्लस वन पाई होते हैं, टू पाई बॉन्ड होते हैं। अब आप कहोगे सर ऐसा तो हमने देखा ही नहीं, हम तो हमेशा देखते हैं। बच्चा वो अल्कीन होती है, सी एच टू होता है, सी एच टू के अंदर आप देखते हो एक सिग्मा एक पाई, इसके अंदर आप देखते हो भाई, ठीक है, इसके अंदर आप एक सिग्मा प्लस एक पाई देखते हो। ये सिस्टम ही नहीं है आपके पास, C two just C two है, इसीलिए ही तो कभी भी आप कार्बन की एग्जिस्टेंस फॉर्म सी टू नहीं देखते, क्योंकि अच्छा कार्बन की तो छोड़ो, बोरोन की एग्जिस्टेंस फॉर्म आप सी बी टू नहीं देखते, है ना। जैसे O two की, ऑक्सीजन की एग्जिस्टेंस फॉर्म आप O two देख लेते हो, नाइट्रोजन की एग्जिस्टेंस फॉर्म आप N two देख लेते हो, कार्बन की C2 क्यों नहीं देखते? क्योंकि उसमें सर पाई बॉन्ड ही होते हैं, ये अनस्टेबल होते हैं, ये वीक बॉन्ड होते हैं। Sigmas are stronger than pi bond, ये कमजोर बॉन्ड होते हैं ना, इसीलिए ये आपको एग्जिस्टेंस फॉर्म ही नहीं होती, रूम टेम्परेचर तक तो ये एग्जिस्ट भी नहीं कर पाते। सेम है B2 का, क्योंकि B2 भी हाइड्राइड्स के फॉर्म में ही, बोरोन भी, सॉरी बोरोन भी हाइड्राइड्स के फॉर्म में ही जनरली पाया जाता है, उसकी एग्जिस्टेंस फॉर्म अगर आप देखोगे तो यहां तक आप समझ में आएगा। ये क्या है, डायामैग्नेटिक कॉम्प्लेक्स है, इतना कर लोगे क्योंकि दोनों पेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो इसको आप क्या लिखोगे, डायामैग्नेटिक लिखोगे सर, इसे आप लिखोगे क्या?
डायामैग्नेटिक। बोलो हाँ या ना। इसे बच्चे आप क्या लिखोगे? डायामैग्नेटिक। और इसे ईएसआर कैसा होगा? इनएक्टिव कहा जाएगा, ये ईएसआर इनएक्टिव कहा जाएगा। बोलो हाँ या ना। आई बात समझ में? C2 के बाद बच्चे चलते हैं N2 पे। इनका C2 positive, N2 positive, C2 2 negative, N2 2 negative, ये कर लोगे ना भाई। मान लो C2 2 नेगेटिव होता, C2 2 नेगेटिव का मतलब 12 में 14 इलेक्ट्रॉन हो जाते, तो दो इलेक्ट्रॉन यहां पर आ जाते, दो इलेक्ट्रॉन यहां पर आ जाते, 6 माइनस 0 3 बॉन्ड ऑर्डर आ जाता, कार्बाइड है ना। C2 2 नेगेटिव में तीन बॉन्ड होते हैं, C2 2 नेगेटिव अगर यहां पर होता, इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना होता है बच्चे? इसका बॉन्ड ऑर्डर तीन होता है। ये ट्रिपल बॉन्ड इस तरीके से आपको दिखेगा अगर टू नेगेटिव यहां पर होगा तो, ठीक है, ये ध्यान रखना। और ये एग्जिस्ट भी करता है ना, जब आप मेन ग्रुप में जाओगे तब आप देखोगे कि कार्बाइड कई सारी रिएक्शन शो करेगा। आइए शुरू करते हैं N2। तो बच्चे N2 की भी वही कहानी है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन नाइट्रोजन ये रहा, वन एस टू है सर, टू एस टू है सर, टू पी थ्री है, वन एस टू है सर, टू एस टू है सर, टू पी थ्री है, और यहाँ पर ये नाइट्रोजन तसल्ली से इसे बना लो वरना गड़बड़ हो जाएगी। 14 इलेक्ट्रॉन, 14 इलेक्ट्रॉन तक आपको एसपी मिक्सिंग करवानी होती है, यानी कि इसमें भी सिग्मा ऊपर ही जाएगा। इन द एंड मैं आपको एक छोटा सा बढ़िया सा शानदार सा बॉक्स बना के दूंगा, उस बॉक्स में ही आपकी पूरी मोलिकुलर ऑर्बिटल होमोन्यूक्लियर की और हिट्रो के भी एग्जांपल्स उसमें कवर हो जाएंगे। वो थोड़ी देर के लिए सब्र करना पड़ेगा बच्चे आपको, ठीक है। चलिए देखो आइए बनाते हैं, यहाँ पर सिंपल सा है, उसी मोलिकुलर ऑर्बिटल को भी कंसीडर कर सकते हैं वैसे तो, है ना, उसी को भी बना सकते हैं, फिर भी एक बार दोबारा देख लो भाई ये, ताकि प्रैक्टिस होती रहे। Two p x, two p y, two p z हो गया, यहां पर ये हो गया two p x, two p y और टू पी जेड, ठीक है। ये नाइट्रोजन नाइट्रोजन के हैं। यहां पर नीचे कौन जा रहा है? नीचे जाएगा आपका पहले सिग्मा होगा, उसके नीचे होगा पाई, ठीक है। और यहां पर आपके पास क्या होगा? पाई स्टार टू पी एक्स, ये पाई स्टार लिख लो बार बार, सिग्मा स्टार पाई स्टार, वो आपको समझ में आ गया, टू पी एक्स, ठीक है। 14 इलेक्ट्रॉन है, 8 इलेक्ट्रॉन नीचे बच्चे भर चुके हैं, बचे कितने? 14 में से 8 गए, बचे 6 इलेक्ट्रॉन, 1 2 3 4 5 6, 8 भर चुके हैं, 9 10 11 12 13 14 इलेक्ट्रॉन हमने यहां पर भर दिया है। बॉन्ड ऑर्डर कितना हुआ सर? बॉन्डिंग में कितने हैं? बॉन्डिंग में है सर 6, तीन बॉन्ड ऑर्डर है। अब आप मुझे ये बताओ, तीन बॉन्ड ऑर्डर में से ये नाइट्रोजन और नाइट्रोजन के बीच में बच्चे तीन बॉन्ड है, आप मुझे बताओ कि सर ये तीन बॉन्ड में कितने सिग्मा है और कितने पाई। देखो चार इलेक्ट्रॉन्स तो पाई में है, यानी कि चार इलेक्ट्रॉन से दो बॉन्ड आए तो दो पाई बॉन्ड होंगे और एक सिग्मा होगा। तो यहां पर ध्यान रखना वन सिग्मा प्लस टू पाई होता है। ठीक है बच्चे, कर लोगे। होमो लूमो पता होगा इसका, होमो क्या हो गया, हाईएस्ट ऑक्यूपाइड, ये ऑक्यूपाइड है, ये इससे भी ऊपर है जो ऑक्यूपाइड है, मगर इससे ऊपर कोई भी ऑक्यूपाइड नहीं है, तो यही यही आपका क्या है, हाईएस्ट ऑक्यूपाइड मोलिकुलर ऑर्बिटल कहा जाएगा बच्चे। तो होमो इसका कितना हो जाएगा, सिग्मा टू पी जेड हो जाएगा, यानी कि सिग्मा जीरेड हो जाएगा, और लूमो क्या हो जाएगा, लूमो हो जाएगा पाई स्टार टू पी। अब वो टू पी एक्स भी हो सकता है, टू पी वाई भी हो सकता है। ठीक है बच्चे, अब ये कितना होगा, पाई स्टार टू पी यहां पर हो गया। ठीक है, अब इसे पाई अनजीरेड बोल सकते हो। अब मैं आपको एक छोटी सी बात समझाता हूं। मान लो किसी ने आपको यह कह दिया कि consider X axis as internuclear axis, ऐसा कहा गया कि कंसीडर करो X axis as internuclear axis, तो इसका होमो क्या होगा? क्या इसका होमो सिग्मा टू पी जेड होगा? अगर एक्स एक्सिस को इंटरन्यूक्लियर एक्सिस कंसीडर करवाया गया तो इधर सिग्मा टू पी जेड में लिख ही नहीं रहा होता बच्चा, यहां पर मैं क्या लिख रहा होता, सिग्मा टू पी एक्स लिख रहा होता, और ये सिग्मा टू पी एक्स ही बच्चा इसका होमो बन जाता। ये ध्यान रखना, ये CSIR NET में एक बार क्वेश्चन पूछ लिया गया था, ऑप्शंस दिए थे मगर ब्रैकेट में एक छोटी सी लाइन लिख दी थी, सीधा सा ये क्वेश्चन था कि होमो और लूमो बताओ N two and O two का, ठीक है, तो और ब्रैकेट में एक लाइन लिख दी थी consider X axis as internuclear axis. महान लोग होते हैं, महान लोग समझते हैं, ब्रैकेट में दिया हुआ हमेशा बच्चों को जस्ट हेल्प करने के लिए दे रहा है, मतलब कि इसको बिना भी मैं कर लूंगा क्वेश्चन, मगर वही क्वेश्चन था। अगर एक्स एक्सिस को इंटरन्यूक्लियर एक्सिस कंसीडर किया जाएगा तो ये सिग्मा टू पी जेड नहीं सिग्मा टू पी एक्स होगा, और यहां पर होमो में सिग्मा टू पी एक्स आ जाएगा। कुछ नहीं कंसीडर किया तो भगवान यही आंसर आपको करके आना है। ठीक है मेरे प्यारे प्यारे महान इंसान, चलिए आगे चलते हैं। N2 का डन है, मान लो N2 पॉजिटिव होता, N2 पॉजिटिव होता तो एक इलेक्ट्रॉन यहां से मैं भेज देता, ये इलेक्ट्रॉन मैं यहां से भेज देता, तो अब N2 पॉजिटिव में बॉन्ड ऑर्डर कितना आता, फाइव माइनस जीरो यानी कि 2.5। जैम का क्वेश्चन है, predict the bond order of N2 positive, NAT में ये आया था। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, O2 का molecular Orbital diagram देखते हैं। तो O2 का molecular Orbital diagram आपको शुरू करना है, तो N2 हो गया है, O2 आपको देखना है, तो यहां पर बच्चा हेडिंग डाली जाएगी क्या, O2 का molecular Orbital diagram. अब सबसे पहले O2 के पास टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हैं सर, आठ इलेक्ट्रॉन एक ऑक्सीजन के पास, आठ इलेक्ट्रॉन दूसरे ऑक्सीजन के पास, टोटल इलेक्ट्रॉन हो गए सर 16, यानी कि 14 से ज्यादा है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होती है, two S two, two P फोर एंड दूसरे ऑक्सीजन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पर वन एस टू भी ले लो, one s two, two s two and two p four. Total electron कितने हो गए? आठ और आठ यानी कि सोलह इलेक्ट्रॉन हो गए हैं सर। जब चौदह इलेक्ट्रॉन से ज्यादा हो जाते हैं बच्चे यानी कि सोलह इलेक्ट्रॉन, तो इसमें हम कहते हैं कि कोई भी एसपी मिक्सिंग नहीं होती। एक्चुअली में क्या होता है मैं आपको बता देता हूं, है ना। देखो जैसे कार्बन है, यहाँ पर कार्बन है, यहाँ पर नाइट्रोजन है, यहाँ पर ऑक्सीजन है और यहाँ पर फ्लोरीन है। तो इधर से इधर आने पर आपको पता है क्या जेड इफेक्टिव क्या होता है, बढ़ता है। इसको नेक्स्ट पे ही ले लेते हैं, नेक्स्ट पे समझा देता हूं मैं क्यों इसमें एसपी मिक्सिंग नहीं होती। ये कार्बन है, ये नाइट्रोजन है, ये ऑक्सीजन है, ये फ्लोरीन है, ठीक है। यहां से यहां जाने पर जेड इफेक्टिव क्या होता है, बढ़ता है, ठीक है, जेड इफेक्टिव बढ़ता है। लेट सपोज इसके टू एस, कार्बन के टू एस और टू पी में इतना गैप है, ठीक है, ये कार्बन का टू एस है, ये कार्बन का टू पी है। नाइट्रोजन का टू एस और टू पी में थोड़ा ज्यादा गैप हो जाएगा, नाइट्रोजन के टू एस और टू पी में थोड़ा सा ज्यादा गैप हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसका जेड इफेक्टिव ज्यादा है। यहां पर लेट सपोज न्यूक्लियस है, इन कार्बन का न्यूक्लियस हो गया, ये नाइट्रोजन का न्यूक्लियस हो गया, ठीक है। कार्बन का न्यूक्लियस टू एस को अपने पास बुला रहा है, टू पी को भी अपने पास बुला रहा है, तो इनके बीच में इतना गैप हो गया। कार्बन से नाइट्रोजन पे जब मैं आया तो नाइट्रोजन का जेड इफेक्टिव क्या है, ज्यादा है, ये पॉजिटिव चार्ज नहीं है, न्यूक्लियस है, तो इस न्यूक्लियस का जेड इफेक्टिव ज्यादा है, तो ये टू एस को अपने पास बुलाएगा और टू पी को भी अपने पास बुलाएगा। मगर जब टू एस पास आने लगेंगे तो टू पी पास कम आ पाएंगे क्योंकि टू एस पास आके उसको शील्ड कर देगा। या फिर आप इतना समझो कि नाइट्रोजन का जेड इफेक्टिव ज्यादा है तो ये डेल्टा ई बढ़ने लगेगा। अब ऑक्सीजन तक आते आते ये टू एस और टू पी का गैप क्या होता है, ड्रास्टिकली इंक्रीज कर जाता है बच्चे। फ्लोरीन में तो बहुत ज्यादा हो जाता है ये टू एस और टू पी का गैप। तो हम यहां पर कह सकते हैं कि इधर क्या हो रहा है, इधर इसको लाइन को डाल दो, ये टू एस और टू पी की जो एनर्जी होती है ना वो बढ़ जाती है, डेल्टा ई क्या होता है, इंक्रीज हो जाता है। इसीलिए इन दोनों में ना, इन दोनों में आप मेंशन कर सकते हो, इन दोनों में क्या होती है, कोई भी एसपी मिक्सिंग नहीं होती। यहां पर ध्यान रखना, कोई भी एसपी मिक्सिंग नहीं होती। रीजन क्या है सर एसपी मिक्सिंग ना होने का? क्योंकि सर आपके ऑक्सीजन और फ्लोरीन के, ऑक्सीजन और फ्लोरीन के जो टू एस हैं, यहां पर आराम से इसको प्यार से थोड़ा सा साफ साफ लिख लेते हैं, ये ऑक्सीजन हो गया, ये फ्लोरीन हो गया, ठीक है। तो ऑक्सीजन और फ्लोरीन के टू एस और टू पी के बीच में जो गैप है वो बहुत ज्यादा होने लगता है। इस वजह से ये डेल्टा ई क्या होता है, ये डेल्टा ई ड्रास्टिकली इंक्रीज करने लगते हैं, ये डेल्टा ई क्या होते हैं, ज्यादा होने लगते हैं। इस वजह से हम कहते हैं O2 और F2 में कोई भी एसपी मिक्सिंग नहीं होती, ये ध्यान रखना। आपको इसमें कुछ भी अपने पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से इसको छोड़ दो, आपको इसकी टेंशन लेनी ही नहीं है कि एग्जाम से पहले मुझे ये देख के जाना है, कोई मतलब नहीं है। आप चाहे ध्यान भी रख लेना कि भाई O2 और F2 में एसपी मिक्सिंग नहीं होती, उसका रीजन ये है क्योंकि ऑक्सीजन और फ्लोरीन का जेड इफेक्टिव ज्यादा होता है, उसमें 2s और 2p में। आप जब बुक पढ़ने जाओगे, चाहे आप हाउस क्राफ्ट देख लो, चाहे आप एटकिंस देख लो, है ना, फिजिकल की भी एक एटकिंस होती है और इनऑर्गेनिक में भी एक एटकिंस है, या फिर एक मिसलर टार करके भी एक बुक है, इन किसी भी बुक में आप उठा लेना, ये आपको आराम से मिल जाएगा पैरामीटर एज इट इज। कार्बन के टू एस टू पी में गैप कम होता है और नाइट्रोजन में थोड़ा सा बढ़ जाता है, बट स्टिल यहां पर एसपी मिक्सिंग हो जाती है। बोरोन होगा इधर, उसमें भी एसपी मिक्सिंग हो जाएगी, मगर इन दोनों में एसपी मिक्सिंग नहीं होगी। फिर मैं कह रहा हूं एग्जाम के लिए हमें इसकी कोई टेंशन नहीं लेनी है, हमें कोई सिरदर्दी नहीं लेनी है कि एग्जाम से पहले मैं ये देख के जाऊंगा, नहीं, बिल्कुल नहीं। हमारा काम इतना ही है कि इसमें एसपी मिक्सिंग नहीं होती तो इसका molecular orbital diagram कैसे बनेगा वो हमें पता है। एसपी मिक्सिंग नहीं होती तो टू पी जेड नीचे जाएगा, जैसे हमने वो क्रिएशन की थी। ये क्रिएशन देखो यहां पर कहां गया हमारा, थोड़ी देर पहले, हाँ, तो इसका कौन सा आएगा, नो एसपी मिक्सिंग वाला आएगा, यानी कि टू पी जेड नीचे होगा, पाई टू पी एक्स ऊपर होगा। बस इतना ध्यान रखना है आपको ओ टू में और एफ टू, ठीक है। क्लियर है बच्चे, कर लेंगे ना पक्का, कर लूं विश्वास आप पे। आइए इसका प्यारा सा molecular orbital diagram बना लेते हैं। ये हो गया टू पी एक्स, ये हो गया टू पी वाई और ये हो गया सर टू पी जेड। अब मैं नीचे का नहीं बनाऊंगा बार बार, सिग्मा वन है, सिग्मा स्टार वन है, सिग्मा टू एस, ये सब आप नहीं बनाओगे क्योंकि आपको पता है उनमें कोई भी बॉन्ड ऑर्डर वहां से नहीं निकल के आना, तो ये क्रिएट कर लो टू पी जेड, ठीक है। तो अब यहां पर क्या होगा, सबसे पहले सिग्मा बनेंगे, तो सिग्मा को नीचे होगा, इसका सिग्मा नीचे होगा इस बार सिग्मा, देन यहां पर आपके पास पाई, देन आपके पास पाई स्टार एंड सिग्मा। आई बात समझ में? बस थोड़ा थोड़ा पेशेंस रखते चलो चीजों। और देखो बच्चे, खुद से बनाओगे ना तो बहुत ज्यादा हेल्प होगा। ऐसे डायरेक्ट मैं बुक का लेके यहाँ पर बना के आपको समझाता हूँ, वो कम मजेदार चीज होती है। खुद से ड्रॉ करना, खुद से ड्रॉ करना, मेरी आवाज सुनते हुए समझते हुए ड्रॉ करना, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे नीचे यहाँ पर क्या होता है, सिग्मा टू पी जेड, यहाँ पर क्या होता है, pi two p x, pi two p y, ठीक है। ये हो गया आपका pi star two p x, ये हो गया pi star two p y और ये हो गया सिग्मा स्टार। सोलह में से आठ इलेक्ट्रॉन नीचे कहाँ, धरती में नीचे भर चुके हैं हम, किधर किधर भर चुके हैं भाई, सिग्मा वन है, सिग्मा स्टार वन है, सिग्मा टू है, सिग्मा स्टार टू एस में नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह और सोलह। ये हो गया हमारा क्या, O2 का molecular orbital diagram. आइए बॉन्ड ऑर्डर बताते हैं सर इसका। इसका बॉन्ड ऑर्डर अगर आपको बताना है तो कितना आएगा भाई, बॉन्ड ऑर्डर इसका कितना आएगा भाई, bonding minus anti bonding. Bonding में कितने इलेक्ट्रॉन है, बॉन्डिंग पूरा भरा हुआ है, पूरा भरा हुआ है, यानी कि बॉन्डिंग में तो है 6, एंटी बॉन्डिंग में कितने हैं 2, 6 माइनस 2 यानी कि कितना 4, अ, डिवाइडेड बाय 2 कितना आया, 2 बॉन्ड ऑर्डर आया। यानी कि ऑक्सीजन का double bond double bond O ये इस तरीके से दिखेगा। आप मुझे बता सकते हो कि ये दो जो बॉन्ड है इसमें से सिग्मा कौन सा है, पाई कौन सा है, या फिर कौन सा है, ये तो हम नहीं बताएंगे, हम जस्ट ये बताएंगे क्या सिग्मा है यहां पर। तो आइए समझते हैं सिग्मा है या नहीं। देखो भाई, इस सिग्मा टू पी जेड ने बॉन्ड बनाना चाहा, मगर सिग्मा स्टार ने बॉन्ड तोड़ना नहीं चाहा। इस सिग्मा के कारण दो इलेक्ट्रॉन है, दो इलेक्ट्रॉन के कारण एक बॉन्ड आपको मिल जाएगा। तो एक तो सिग्मा कंपलसरी है क्योंकि सिग्मा स्टार खाली है। पाई में चार हैं मगर पाई स्टार में दो हैं, तो पाई के चार में से दो कैंसिल हो गए पाई स्टार द्वारा, है ना। चार ने बॉन्ड बनाना चाहा, दो ने बॉन्ड तोड़ दिया, अल्टीमेटली जो बॉन्ड बना वो दो इलेक्ट्रॉन से बना, यानी कि एक बॉन्ड बना, एक पाई बॉन्ड होगा। तो ये ध्यान रखना, O2 इसी वजह से आपको बच्चे दिख जाता है, N2 इस वजह से दिख जाता है क्योंकि N2 में भी एक सिग्मा है, O2 में भी एक सिग्मा है, B2 C2 ये इनकी जनरल एग्जिस्टेंस फॉर्म ऐसी नहीं होती, ये अनस्टेबल रहते हैं। अब बात करते हैं F2 का क्या रहेगा। एक ट्रिक भी देने वाला हूं मैं आपको, आखिर में ट्रिक भी देने वाला हूं, वो भी आपको काम की रहेगी, ठीक है। F2 का molecular orbital diagram एक बार हम देख लेते हैं, चाहे आप यहां पर भी समझ सकते हो F2 का तो, है ना, यहां पर भी समझ सकते हो, कर लोगे अगर मैं यहीं पर आपको F2 का molecular orbital diagram समझाता हूं। कुछ नहीं करना, F2 में कितने हो जाएंगे, 16 की जगह 18 इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। यहां पर लिख देता हूं F2 में कितना हो जाएगा, 18 इलेक्ट्रॉन हो जाएगा। तो ये 16 यहां पर है, 17 और 18, ठीक है। तो ये जो पाई स्टार बना है आपका 7 इस तरीके से, ये आपका क्या हो जाएगा, पाई स्टार। यहाँ पर ये F2 ले रहे हैं 18 इलेक्ट्रॉन वाला, ठीक है। ये पाई स्टार हैं आपके दोनों, पाई स्टार में अब इस तरीके से इलेक्ट्रॉन चले जाएंगे। समझ में आई बात, या फिर इसको नेक्स्ट पे ही बना लो। आई थिंक आप समझ गए होंगे कि F2 में दो इलेक्ट्रॉन यहां पर आएंगे तो F2 का बॉन्ड ऑर्डर कितना हो जाएगा, सीधा बॉन्ड ऑर्डर पे बात करते हैं, इसका बॉन्ड ऑर्डर हो जाएगा वन बाई टू। बॉन्डिंग में कितने रहेंगे, 6, एंटी बॉन्डिंग में अब कितने रहेंगे, 4, तो 6 माइनस फोर यानी कि बॉन्ड ऑर्डर आ गया 1। तो अब F2 का जो ये बॉन्ड है बच्चे, F2 का जो ये वाला बॉन्ड आया है, है ना, F2 का जो ये बॉन्ड आया है ये कितना आया, एक सिग्मा आएगा। कितना आएगा भाई, एक सिग्मा आएगा। क्यों आएगा ये एक सिग्मा, क्योंकि F2 में अगर चार इलेक्ट्रॉन ऊपर है तो पाई में चार इलेक्ट्रॉन थे, पाई स्टार के चारों इलेक्ट्रॉन कैंसिल हो गए, जो एक सिंगल बॉन्ड था वो किसका है, बिकॉज ऑफ सिग्मा।
ये था आपके होमोन्यूक्लियर। आप चाहे O2 negative, O2 two negative, N2 negative, N2 two positive, सब कुछ आप कर सकते हो हैंडल। जैसे मान लो आपको O2 पॉजिटिव पूछ रहा है तो O2 में 16 इलेक्ट्रॉन है, 16 इलेक्ट्रॉन का ये है, O2 पॉजिटिव से एक इलेक्ट्रॉन यहां से निकाल दूंगा, ये इलेक्ट्रॉन यहां पर बच जाएगा, ठीक है। अब एक छोटी सी ट्रिक से इसको और अच्छे से समझते हैं। यहां पर आइए, सीधा बॉन्ड ऑर्डर अगर निकालना है तो कैसे निकलेगा, ये तो बस हमने समझने के लिए रखा है, ज्यादा इसमें आपको तंग नहीं होना है। इधर एसपी मिक्सिंग नहीं होगी और इन लोगों के बीच में क्या हो जाएगी, यहां पर एसपी मिक्सिंग होने लगेगी, बस इतना ध्यान रखना है। यहां पर एसपी मिक्सिंग होने लगेगी और वहां पर एसपी मिक्सिंग क्या होगी, नहीं होगी, ठीक है। चलिए, मान लो इतना सब करने की इच्छा ही नहीं है, पेपर बहुत जल्दी करना है और कई बार क्वेश्चन, अभी हम देखो एक ट्रिक यूज करेंगे उससे डायरेक्ट क्वेश्चन कैसे होते हैं वो देखते हैं। लेट सपोज यहां पर मैं लिखता हूं टोटल इलेक्ट्रॉन, ठीक है, यहां पर मैंने लिखा क्या, बॉन्ड ऑर्डर, और मैंने शुरुआत किससे की, मैंने शुरुआत की सर, अपने शुरुआत करी है 14 इलेक्ट्रॉन से, ठीक है, 14 इलेक्ट्रॉन से शुरुआत करी है। आपको 14 इलेक्ट्रॉन का बॉन्ड ऑर्डर पता होना चाहिए, यानी कि N2 से रिलेट करो, 14 इलेक्ट्रॉन कितना है, N2, और आपको बच्चा इतना तो पता है N ट्रिपल बॉन्ड N, यानी कि इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा, 3 आएगा। इतना तो आपको पता होगा, बाकी हम संभाल लेंगे। बाकी आप कैसे संभालोगे सर, आइए देखते हैं। 14 के बाद यहां पर गए 15 इलेक्ट्रॉन किया, यहां पर 16 इलेक्ट्रॉन, यहां पर 17 इलेक्ट्रॉन, यहां पर 18 इलेक्ट्रॉन, 19 इलेक्ट्रॉन एंड 20 इलेक्ट्रॉन, ठीक है। यहां पर आए 13 इलेक्ट्रॉन, 12 इलेक्ट्रॉन, 11 इलेक्ट्रॉन, 10 इलेक्ट्रॉन, और यहां पर आप 8 इलेक्ट्रॉन कह सकते हो और इधर आप 9 इलेक्ट्रॉन कह सकते हो, ठीक है। बॉन्ड ऑर्डर कैसे घटाओगे, बॉन्ड ऑर्डर कैसे गिरेगा ये देखते हैं। देखो भाई, 14 का कितना था, 3 था, 14 का बॉन्ड ऑर्डर 3 था। अब इधर जा रहे हो तो 0.5 घटाते चलो, 2.5, इधर जा रहे हो तो 0.5 और घटाते चलो 2, इधर जा रहे हो 0.5 और घटाते चलो 1.5, इधर जा रहे हो तो 0.5 और घटाते चलो 1, 0.5 एंड 0। 20 इलेक्ट्रॉन का याद करो, हमने शुरू में ही पढ़ लिया था कि 0 होता है, ठीक है। यहां पर भी ऐसा करना है, इधर जा रहे हो 0.5 घटाते चलो 2.5, इधर जा रहे हो 2, 1.5, 1, 0.5 एंड 0, ठीक है। ये आपका क्या आ गया, बॉन्ड ऑर्डर यहां पर इतना आएगा, ठीक है। इसको क्या हेडिंग डाली थी यहां पर, बॉन्ड ऑर्डर आपने यहां पर डाली। क्लियर है भाई, ये बात आपको समझ में आई या नहीं आई, ठीक है। तो एक बॉक्स की तरह हमने, ठीक है भाई।
अब इसको रिलेट कैसे करते हैं, आइए इसको रिलेट भी करते हैं ना, इसको रिलेट करने की कोशिश करते हैं। N2 आपको पता है वहां पर 14 से N2 रिजेंबल हो रहे हैं, 16 से आप O2 को याद कर सकते हो, वही हाँ O2 का बॉन्ड ऑर्डर 2 था, इतना आपको याद है। 18 से आप रिजेंबल कर सकते हो F2, F2 का बॉन्ड ऑर्डर 1 आया था, ये आपने अभी अभी देखा, ठीक है। आपने अभी थोड़ी देर पहले देखा C2, C2 का बॉन्ड ऑर्डर कितना आया था, 2 आया था, तो 2 ही है। आपने 10 इलेक्ट्रॉन देखा B2, B2 का बॉन्ड ऑर्डर आया था 1, 1 ही है। 8 इलेक्ट्रॉन आपने बेरिलियम 2 देखा, बेरिलियम 2 का बॉन्ड ऑर्डर आया था 0। इस तरीके से आप इसको यूज कर सकते हो। मैं आपको कह रहा हूं आपको याद क्या रखना है, आपको बच्चे ये याद रखना है, ये तीन, इस तीन को याद रखो, 14 इलेक्ट्रॉन को याद रखो, 14 इलेक्ट्रॉन को याद रखो और फिर गाड़ी इधर चलाओ और फिर गाड़ी इधर चलाओ, ठीक है। यहां इस तरीके से आप करोगे। अब इसमें कहां नहीं लगाना है, है ना, इमोशनल हो जाते हैं कई बार, गाड़ी एकदम बहुत स्पीड में चलाते हैं। जैसे कोई महान इंसान ऐसा भी होगा जो अब ये कहेगा कि सर क्योंकि हमने ये डब्बा बहुत सुंदर बना लिया है, हमें बहुत अच्छे से समझ में आ गया, तो 8 इलेक्ट्रॉन के बाद आपके पास जगह नहीं थी 7 इलेक्ट्रॉन की, तो हम खुद अपना मैथ लगाएंगे और हम कहेंगे कि 7 इलेक्ट्रॉन का आएगा तो 0.5 0.5 घटाते हुए हम 7 इलेक्ट्रॉन का माइनस 0.5 कर देंगे। हम ऐसा करेंगे, ऐसा मत करना, ठीक है, ऐसा मत करना भाई। 7 इलेक्ट्रॉन लिथियम 2 नेगेटिव याद करो कितना बॉन्ड ऑर्डर था, 0.5, तो माइनस में आंसर मत करना इस ट्रिक को यूज करके। कहने का मतलब ये है, ठीक है, कहने का मतलब है ये कि माइनस में आंसर मत करना। होमोन्यूक्लियर में ये सब जगह लगेगा, हिट्रोन्यूक्लियर में भी जो आपके सिलेबस में सब जगह लग जाएगा, बस सीओ पॉजिटिव है, जो सीओ पॉजिटिव में ध्यान रखना, यहां पर नहीं लगाना, सीओ पॉजिटिव में भी है वो मैं सीओ पॉजिटिव जब पढ़ाऊंगा तब आपको बता देंगे। हिट्रोन्यूक्लियर के तो कुछ एग्जाम्पल हैं जो हम डायरेक्ट भी ध्यान रखेंगे, सीओ पॉजिटिव में मत लगाना, बिल्कुल भी मत लगाना सीओ पॉजिटिव में, क्योंकि सीओ पॉजिटिव कितना हुआ भाई, कार्बन के पास 6 इलेक्ट्रॉन है, जैसे सीओ में अगर हम लगा रहे हैं कार्बन के पास 6 इलेक्ट्रॉन, इसके पास 8 इलेक्ट्रॉन, 6 प्लस 8 कितना 14 इलेक्ट्रॉन, तो इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना आ जाएगा बच्चे, इसका बॉन्ड ऑर्डर आ जाएगा 3, तो ये बॉन्ड ऑर्डर 14 इलेक्ट्रॉन के हिसाब से 3 आ गया। सीओ पॉजिटिव कितना हो गया 13 इलेक्ट्रॉन, तो इसका आना चाहिए कितना 2.5, मत करना ऐसा गड़बड़ हो जाएगी, ये एक्सेप्शन चलता है, सीओ पॉजिटिव में यहां नहीं लगेगा, सीओ में ये लग जाएगा, तो ये ध्यान रखना आप सीओ पॉजिटिव में बच कर निकलेंगे, क्योंकि इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना होता है, इसका एग्जैक्ट बॉन्ड ऑर्डर तो ग्रेटर देन 3 आता है, या फिर आप कह दो 3.5 है ना, ग्रेटर देन 3 आता है, ये ध्यान रखना। इसको समझेंगे, एक्सेप्शन मानते हैं इसको इनऑर्गेनिक Chemistry में कि सीओ पॉजिटिव में बॉन्ड ऑर्डर सीओ से ज्यादा होता है, ठीक है भाई, तो इतना ध्यान रखो, बाकी आपका सब जगह ये लग जाएगा, बाकी सब जगह ये लग जाएगा, ठीक है भाई, क्लियर है। चलिए ये था आपका homonuclear diatomic molecular orbital diagram. आइए बच्चे कुछ क्वेश्चन करते हैं, वो क्वेश्चन आपको और कॉन्फिडेंस देंगे, थोड़ा क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये रहा क्वेश्चन भाई, पहला क्वेश्चन है ये, ठीक है, पहला क्वेश्चन आपको कह रहा है कि bond order of N2 positive. ये सिंपल सा क्वेश्चन, N2 positive का बॉन्ड ऑर्डर आपसे पूछा था जैम 2019 में, किसमें आया था ये? NAT, NAT में आया था। तो अब इसका आंसर क्या करोगे भाई? इसका आंसर आप क्या करोगे? N2 positive, सीधा मैं करूंगा सर N2 के पास होते हैं कितना? 14 इलेक्ट्रॉन, N2 के पास होते हैं 14 इलेक्ट्रॉन। इसका बॉन्ड ऑर्डर हमें याद है कितना होता है? 3 होता है। N2 positive अगर होगा यानी कि 14 में से एक इलेक्ट्रॉन चला जाएगा, 13 इलेक्ट्रॉन हुआ। तो आपने अभी अभी बताया कि 14 से जब 13 पे जाओ, 14 से 13 पे जाओ तो 0.5 घटा देना, तो ये रहा आंसर 2.5, 2.5 इसका आंसर हो जाएगा। सिंपल सा कितना आंसर हो जाएगा भाई? इसका आंसर हो जाएगा आपका 2.5। इतना काम करना था। molecular orbital diagram बनाने की इच्छा हो वो भी बना लेना, मुझे कोई सिरदर्दी नहीं है, मुझे कोई टेंशन नहीं है कि आप वैसे जा रहे हो, बिल्कुल अच्छी बात है अगर आप वैसे भी जा रहे हो, वैसे भी आपको करना आता है तो भी बच्चे कोई दिक्कत नहीं है, मगर आप थोड़ा सा स्मार्ट भी खेल सकते हो ना, थोड़ा सा स्मार्ट भी खेल सकते हो। देखो molecular orbital diagram में भी समझ लेते हैं, जैसे ये है N2 का, N2 positive जब बनेगा तो एक इलेक्ट्रॉन यहां से चला जाएगा, N2 positive जब बनेगा बच्चे तो एक इलेक्ट्रॉन यहां से चला जाएगा। N2 positive के लिए अगर मैं बॉन्ड ऑर्डर बताऊं तो वन बाई टू, बॉन्डिंग में कितने हो जाएंगे, एक यहां से चला गया, बॉन्डिंग में बच्चा हो जाएंगे 5 electron, 5 minus zero divided by two, that is 5 minus zero divided by two कितना आया, 2.5 आया। ऐसे भी कर सकते हो आप, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मुझे खुशी ही होगी कि आपने अच्छे से किया, मगर बच्चे थोड़ा सा ये भी अपने पास रखो, है ना, काम की चीज़ है, कहीं ना कहीं आपको फायदा करेगी। डन है, यहाँ तक कर लेंगे। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 2019 में ही, 2019 में दो क्वेश्चन ये जो अभी दिखाए हैं, और भी क्वेश्चन है, और भी क्वेश्चन हम लाएंगे, और कुछ क्वेश्चन आप अपने लिए भी रखो, है ना। ये बात समझो, ये बात जानो कि आप, कई बच्चे ऐसा सोचते हैं कि सब कुछ सर करा देंगे, सब कुछ सर करा देंगे, प्रैक्टिस क्वेश्चन भी सर कराएंगे, ए टू जेड पीवाईक्यू भी सर करवाएंगे। मैं तो इनफैक्ट आपको ये कहूंगा कि एक पेपर तो छुओ ही मत, एक पेपर जैसे कि मान लो कोई भी, कोई भी मनपसंद हो, 2020 का मान लो आप, लेट सपोज जैम का कोई क्वेश्चन टच ही मत करो। बाद में जब पूरा तैयारी हो जाए तो उस पेपर को लेकर बैठो अपने डेस्क पर, है ना। आपका एग्जाम अगर 2 से 5 है तो आप एग्जाम से जो पिछला आपका महीना होगा उस महीने में किसी भी संडे को या किसी भी दिन 2 से 5 बैठो एक कुर्सी पर, पेन पेपर लेकर और वो क्वेश्चन पेपर लेकर, और जस्ट उसको सोल्व करने की कोशिश करो। जितना आप खुद से सीखोगे ना बच्चे, क्वेश्चन करते वक्त मैं आपको बहुत ज़्यादा मतलब कि सीरियस नोट पे ये बात कह रहा हूँ कि क्वेश्चन करते वक्त आप बहुत सारी चीज़ें सीखोगे।
मुझे करता देखकर भी आप सीखोगे, मगर वो एक लिमिट तक। अब फिर आपका भी बारी आएगी, क्वेश्चन आपको बहुत सारे सोल्व करने हैं। इसके क्वेश्चंस मैं आपको दे दूंगा, डीपीपी भी मैं दे दूंगा, है ना। आप आराम से क्वेश्चन सोल्व करो, और जो भी क्वेश्चन है ना, जैसे जब तैयारी हम कर रहे थे तो मुझे याद है कहीं से भी क्वेश्चन आ रहे थे तो वो एक इच्छा रहती थी कि हाँ इस क्वेश्चन को देखते हैं कैसे सोल्व होगा। हाँ, एग्जाम से 10 दिन पहले बिल्कुल नहीं, एग्जाम से 10-15 दिन पहले बिल्कुल रिस्क नहीं लेना किसी चीज में टाइम पास करने का, तब क्योंकि वो आपका टाइम होगा, है ना। यहां पर बॉन्ड ऑर्डर का आपको ट्रेंड पूछा है भाई, इतना सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। बॉन्ड ऑर्डर का ट्रेंड पूछा है, ये है भाई O2, ये हो गया आपका O2 पॉजिटिव और ये हो गया सर O2 नेगेटिव, ठीक है। O2 का बॉन्ड ऑर्डर होता है कितना, ये है 16 इलेक्ट्रॉन, 16 इलेक्ट्रॉन का बॉन्ड ऑर्डर होता है 2, ठीक है। आप इधर से चले थे, इधर से चले थे, फोर, इधर से चलते हैं हम, लेट सपोज 14 इलेक्ट्रॉन से हम चलते हैं, 14 इलेक्ट्रॉन, ये O2 पॉजिटिव कितना होगा, O2 पॉजिटिव होगा आपका 15 इलेक्ट्रॉन, ठीक है, O2 16 इलेक्ट्रॉन और O2 नेगेटिव 17 इलेक्ट्रॉन। तो 14 इलेक्ट्रॉन का होता है 3, 14, अ, 15 इलेक्ट्रॉन का होगा 2.5, 17 इलेक्ट्रॉन का होगा 1.5, यानी कि O2 पॉजिटिव का सबसे ज्यादा बॉन्ड ऑर्डर होगा, O2 पॉजिटिव का सबसे ज्यादा, then O2 and then O2 negative. ये आंसर बच्चे बन जाएगा, ये आंसर बन जाएगा। क्या आंसर है? अच्छा O2 2 नेगेटिव दिया है तो O2 2 नेगेटिव ले लेते हैं। यहां पर हम, अ, O2 2 नेगेटिव इसके भी पीछे आ जाएगा, इधर आप O2 2 नेगेटिव लिखोगे, ठीक है, इधर आप O2 2 नेगेटिव लिख दोगे, ये रहा O2 2 नेगेटिव। O2 2 नेगेटिव में कितने हो जाएंगे, इसमें हो जाएंगे आपके 18 इलेक्ट्रॉन, तो इसका बॉन्ड ऑर्डर हो जाएगा 1। यानी कि आंसर जो आएगा वो आएगा O2 positive, O2 negative and O2 2 negative, ये आंसर आएगा। इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा, इसका आएगा सर 2.5, इसका आएगा 1.5 और इसका आएगा 1। विदाउट मैंने molecular orbital diagram बनाए भी ये क्वेश्चन मैं अटेम्प्ट कर सकता हूं। तो आंसर क्या करने वाले हो आप, करोगे O2 positive, O2 negative and O2 2 negative, यानी कि डी ऑप्शन। डी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा बच्चे, सही जवाब हो जाएगा। आप चाहे तो इसको इस तरीके से भी समझ सकते हो, molecular orbital diagram से भी समझ सकते हो, ये रहा, ठीक है। O2 का आपने देख लिया है, O2 का कितना है, 2 आया है, ठीक है। O2 पॉजिटिव अगर होता, O2 पॉजिटिव होता तो एक इलेक्ट्रॉन यहां से चला जाता, 6 माइनस वन होता। O2 पॉजिटिव अगर हम देखें तो O2 पॉजिटिव कितना हो जाता, वो हो जाता one by two, six minus one यानी कि 2.5। क्लियर है, O2 पॉजिटिव इतना होता। O2 नेगेटिव कितना होता, एक इलेक्ट्रॉन यहां पर आता, 6 माइनस थ्री हो जाता, तो O2 नेगेटिव कितना हुआ, one by two, six minus three यानी कि कितना, 1.5। बच्चे O2 2 नेगेटिव कितना होता, दो इलेक्ट्रॉन में O2 2 नेगेटिव तो भैया F2 ही तो हो गया, F2 तो ही हो गया, तो O2 2 नेगेटिव का कितना कर दोगे, O2 2 नेगेटिव का हो जाएगा वन बाई टू।
सिक्स माइनस फोर यानी कि वन, तो सीधा हो गया two point five, O two positive, O two negative and then O two two. क्या आप ये क्वेश्चन करने में सक्षम हैं? मैं आप पे विश्वास कर लूं, भरोसा कर लूं? प्लीज इस ट्रिक को थोड़ा सा महत्वपूर्ण देना, थोड़ा सा महत्व देना, आपकी बात बन जाएगी। ठीक है, चलिए भाई आगे चलते हैं। एक क्वेश्चन और आपके सामने, ये जैम 2016 में था, बहुत अच्छा क्वेश्चन, मतलब कि molecular orbital diagram लोग समझते हैं, उनको सारा आता है, मगर अगर ये नहीं देखा होता तो गड़बड़ कर सकते थे, ये टॉपिक नहीं देखा होता तो गड़बड़ कर सकते थे। क्वेश्चन क्या है? Diatomic molecule that has have two pi bonds, IIT JAM 2016 star. Star जब भी मैं लेके आऊंगा तो समझ जाना वो क्या है बच्चे, एमएसक्यू। बहुत इंपॉर्टेंट एमएसक्यू होते हैं बच्चा, इसको क्या कहोगे आप, एमएसक्यू, यानी कि एक से ज्यादा आंसर हो सकते हैं। तो क्या आंसर इसका होगा? ये N2 है भाई, N2, जस्ट N2 है, B2 O2 C2। ठीक है, तो देखो भाई दो पाई बॉन्ड उसने कहा है, तो सर आपने जो पढ़ाया था वो देखते हैं क्या पढ़ाया था। B2, B2 का बॉन्ड ऑर्डर याद होना चाहिए, 10 इलेक्ट्रॉन है, 10 इलेक्ट्रॉन है, इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना होता है बच्चे, 1 होता है। तो इसके तो कहानी ही खत्म कर दो, क्योंकि वो दो पाई बॉन्ड पूछ रहा है, गोली मारो इसको। और वो वन जो बॉन्ड होता है वो कैसा बॉन्ड था, पाई बॉन्ड था, याद कर लो थोड़ी देर पहले, अरे थोड़ी देर पहले बच्चा पढ़ाया है, ऐसे मत करो। सी टू, सी टू का बॉन्ड ऑर्डर प्यारे बच्चे कितना होगा, दो। आपने अभी बताया था सर कार्बन और कार्बन में जो दो डबल बॉन्ड होते हैं वो दोनों क्या होते हैं, पाई होते हैं, क्योंकि वो दोनों बॉन्ड किससे बन रहे होते हैं, पाई मोलिकुलर ऑर्बिटल से। तो ये दोनों जो होते हैं वो टू पाई होते हैं। तो बच्चा मुझे एक आंसर तो मिल गया, क्या एक आंसर तो मिल गया, सी टू तो मुझे आंसर मिल गया है, सी टू तो मुझे आंसर बच्चे मिल गया है। इसके बाद अगर मैं बात करूं ओ टू, O2 के अंदर सर होते हैं O, इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना होता है, O2 का बॉन्ड ऑर्डर होता है कितना, O2 का होता है बॉन्ड ऑर्डर दो, O डबल बॉन्ड O, मगर एक सिग्मा था प्लस एक पाई था, एक मिनट जाकर पीछे एक मिनट लगेगा, देख सकते हो, एक सिग्मा एक पाई, तो ये नहीं होगा हमारा आंसर। तो हमारा आंसर अब लास्ट जो बचा है वो है क्या, N2। ये देख लिया आपने, B2 देखा, C2 देखा, O2 देखा, N2, N2 ये रहा, एक सिग्मा प्लस टू पाई, तो यहां पर भी दो पाई आ रहे हैं, यहां पर भी दो पाई आ रहे हैं, और C2 में भी क्या हो रहा है, C डबल बॉन्ड C, ये दोनों ही क्या है, दो पाई आ रहे हैं। आंसर क्या होगा, N2 and C2 will be the right answer बच्चा। तो ये आपका आंसर हो जाएगा N2 and C2 will be the right answer. बोलो हाँ या ना, ये दोनों आपके आंसर हो जाएंगे, कौन से, C and D। O2 में एक सिग्मा होता है और एक पाई होता है, और B2 में सिर्फ एक ही बॉन्ड होता है, दैट इज पाई बॉन्ड। बोलो समझ में आया या नहीं आया?
C two N two इसके आंसर हो गए हैं। ये क्वेश्चन आपका यहाँ सी टू और N two will be the right answer. I hope clear है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आपको क्या पढ़ना है। तो बच्चे अब आप सक्षम है, एंट्री कर सकते हो heteronuclear diatomic molecular orbital diagram. देखते ही भाग मत जाना, है ना, ऐसे डर मत जाना, कुछ भी नहीं है, बिल्कुल इजी है, तरीके से पढ़ना चाहिए, जोड़कर एक दूसरे को पढ़ेंगे समझेंगे तो सारी बातें समझ में आ जाएगी, है ना। ये मुश्किल इसलिए लगता था पहले क्योंकि आप बुक्स नहीं पढ़ते हैं, अब भी नहीं पढ़ रहे होंगे, मगर बच्चा बुक्स पढ़ना स्टार्ट कर दो, रेफरेंस बुक खासकर जैसे कि हाउस क्राफ्ट हो गया, एटकिंस हो गया, मिसलटार हो गया, ये इनऑर्गेनिक Chemistry जिसको मैं फॉलो करूंगा, आपको जो भी इनऑर्गेनिक Chemistry का पढ़ाया जाएगा वो इन तीन बुक से ही कुछ ना कुछ होगा, और एग्जाम में भी जो क्वेश्चन बनते हैं उनके सारे रेफरेंस इन तीन बुक से मिल जाते हैं ना। ये बुक आप प्लीज़ प्लीज़ फॉलो करो, हाउस क्राफ्ट वगैरह ये सब book, Housecraft, Atkins, inorganic chemistry में ये दो बहुत इंपॉर्टेंट बुक है। बच्चा हेटेरोन्यूक्लियर क्या है? हेटेरोन्यूक्लियर सर जैसे कि ए बी टाइप के मॉलिक्यूल ना, ए बी टाइप जैसे कि भाई एक एच टू था वो ए टू हो गया, ए बी टाइप का इसके एग्जांपल्स क्या होंगे सर? हम अभी तक जो क्वेश्चन आया है वो एक बार ही एच एफ के ऊपर आया, एन ओ के ऊपर आया, ये सिंपल है बहुत ज़्यादा। हम एच एफ भी देखेंगे, ओ एच नेगेटिव भी देखेंगे, सी ओ भी देखेंगे, सी ओ पॉजिटिव भी देखेंगे, एन ओ भी देखेंगे, C N negative. C O positive तो जब उसी में इसको एक बार एक पॉइंट इसका हम ऐड कर लेंगे, सिंपल सा। बाकी ये molecular orbital diagrams हम समझने वाले हैं आराम से, सिंपल तरीके से स्टेप बाय स्टेप चलेंगे, जो बताया जा रहा है उसको पहले सुनेंगे, है ना, प्रेजेंट में चलेंगे, जिस मिनट पे जो चल रहा है उस मिनट को जिएंगे और इस मिनट की सारी चीज़ समझने की कोशिश करेंगे। आगे क्या होने वाला है अगले दो तीन घंटे बाद वो नहीं सोचना है ना, ज़्यादा बड़ा नहीं होगा, छोटा ही होगा, आराम से आप कवर कर लोगे। सबसे पहले मैं आपको कुछ बेसिक बातें बता देता हूँ जो ऑलरेडी हम इस lecture में अभी देख चुके हैं। क्या कि हेटेरोन्यूक्लियर में जैसे ए बी टाइप का होता है, मान लो बी की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किससे ज़्यादा है, ए से ज़्यादा है, तो इसके लिए आपका molecular orbital diagram कैसा होगा, ये ए होगा, मान लो ये ए का एटॉमिक ऑर्बिटल है, ये बी का, तो बी का एटॉमिक ऑर्बिटल क्योंकि बी की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा थी तो बी का एटॉमिक ऑर्बिटल नीचे होगा और ये आपको इस तरीके से बनेगा, ठीक है। ये हो गया बी एम ओ और ये हो गया क्या, ए बी एम ओ। ये बातें अभी अभी हमने करी हैं कि बी एम ओ में करेक्टर होंगे किसके, बी के करेक्टर ज्यादा होंगे, बी के करेक्टर ज्यादा होंगे, और बी क्या है, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो आप कह सकते हो ये जो साइन है सी एच आई, काई इसे बोलते हैं या जो भी आप नाम से बोलना चाहो, सी एच आई बेसिकली है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का सिंबल है, जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा उसका एटॉमिक ऑर्बिटल नीचे आएगा। और बी एम ओ क्या ज्यादा करेक्टर, बी एम ओ की ज्यादा रिजेम्बलेंस किसके साथ होगी, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट के साथ। लेट सपोज आपके पास बच्चे ऐसी कहानी बन जाए, क्योंकि अब नॉन बॉन्डिंग इंट्रोड्यूस होने वाले हैं, कि भाई बी की इलेक्ट्रोनेगेटिव ना असर बहुत ज्यादा है। अगर हम बात करें बी की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत ज्यादा, हमने मान लो कह दिया।
एक सेकंड, बी की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हमने कहा ए से बहुत ज्यादा है, तो बच्चे ये दोनों की एनर्जी गैप भी बढ़ती चली जाएगी। ये ए हो गया, ये बी हो गया, ए का एटॉमिक ऑर्बिटल, ये बी का। जब इनकी एनर्जी गैप बच्चे बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी तो ये किस में बैठेगा, एनबीएमओ में, और ये किस में बैठेगा, ये दोनों ही किस में बैठेंगे, नॉन बॉन्डिंग मोलिकुलर ऑर्बिटल में बैठेंगे। ये याद रखना, एनबीएमओ में दोनों बैठेंगे, नॉन बॉन्डिंग मोलिकुलर ऑर्बिटल में बैठेंगे। ये दो एग्जाम्पल जस्ट मैंने आपको समझाने के लिए लिए हैं इस तरीके से। मतलब क्या, जब बहुत ज्यादा एनर्जी गैप हो, ये ए का एटॉमिक ऑर्बिटल हो गया और ये बी का एटॉमिक ऑर्बिटल हो गया, जब बहुत ज्यादा एनर्जी गैप होगा तो इस तरीके से चीजें चलेंगी। क्लियर है भाई? सही से लिख लो इसको कि ये क्या है, एनबीएमओ है। और प्लीज थोड़ा सा संयम रख के इसको पढ़ना है, है ना, जल्दबाजी में नहीं पढ़ना। NBMO, non bonding molecular orbital. Clear है बच्चे? तो आइए शुरू करते हैं पहला एच एफ का, है ना, एच एफ का मोलिकुलर ऑर्बिटल मैं आपको शुरू करवाता हूं। जस्ट जो जो चीजें मैं आपको बताऊंगा वो आराम से सुनना है और फिर अप्लाई करना है, ठीक है। देखो भाई, यहां पर हमने हेडिंग डाली है क्या, एच और एफ, हमने ये मोलिकुलर ऑर्बिटल डालना है। अगले दो या पांच मिनट आप पेन नहीं चलाओगे, पेन को त्याग दोगे और सिर्फ अपने दिमाग को एक्टिवेट रखोगे। ये है बच्चा हाइड्रोजन। हाइड्रोजन के पास one S one electronic configuration होती है, फ्लोरीन के पास होती है one S two, two S two, two P five. थोड़ा सा इधर ले लेते हैं, हाइड्रोजन के पास होती है वन एस वन और फ्लोरीन के पास होती है sir one S two, two S two, two P five. एक बात याद रखना, जब हम ये हेट्रोन्यूक्लियर एटॉमिक डायट, हेट्रो मतलब कि हेट्रोन्यूक्लियर डायटोमिक एमओ डायग्राम पढ़ रहे होंगे तब हम वैलेंस इलेक्ट्रॉन को लेकर चल रहे होंगे, ठीक है। अब जैसे बच्चे की यहाँ पर अगर हम बात करते हैं, ये आपका क्या हो गया, ये हो गया यहाँ पर हाइड्रोजन, ये हो गया यहाँ पर फ्लोरीन, ठीक है। हाइड्रोजन के पास एक एटॉमिक ऑर्बिटल है जिसका नाम है वन एस। अब हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी तो माशाल्लाह कम ही है, फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी माशाल्लाह बहुत ज्यादा है, बहुत बहुत ज्यादा है। तो हाइड्रोजन का वन एस यहाँ पर होगा, इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है, कम है। यहाँ पर आपको पता होगा कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी फ्लो ऑफ फ्लोरीन तो भैया वाह बहुत ज्यादा है। तो फ्लोरीन के, क्योंकि मैंने कहा वैलेंस इलेक्ट्रॉन लेंगे तो वैलेंस शेल टू एस और टू पी लेंगे, उसका वन एस ले लिया, तो फ्लोरीन का टू एस कहीं यहां पर होगा, फ्लोरीन का two P X, two P Y, two P Z कहीं यहाँ पर, ये टू पी एक्स हो गया, टू पी वाई हो गया, ये क्या हो गया, टू पी जेड हो गया, ठीक है। ये यहाँ पर हमने इसका बंटवारा कर दिया इस तरीके से ताकि हमारी ये है वो थोड़ी सी सुंदर दिखे। क्लियर है? इस तरीके से यहां पर हाइड्रोजन की तरफ ये हो गया। अब एक बात बताओ, यहां पर ध्यान से सुनना, फ्लोरीन का ये टू एस है, फ्लोरीन का टू एस क्या बना सकता है? एस ऑर्बिटल सिर्फ सिग्मा बना सकता है। ये पूछने जाएगा, हाँ जी मेरे साथ सिग्मा बनाओगे? ये कहेगा कि भैया हम दोनों में बहुत ज्यादा दूरियां हैं, आप अपना देखो मैं अपना देखता हूं। ये बेचारा कुछ नहीं देख पाएगा और चुपचाप नॉन बॉन्डिंग में आकर बैठ जाएगा और इसे बोला जाएगा N B M O, non bonding molecular orbital. आई बात समझ में? टू एस कुछ नहीं कर पाया तो वो नॉन बॉन्डिंग molecular ऑर्बिटल में बैठ गया। हाइड्रोजन को भी अब याद आया कि भाई देखो कुछ ना कुछ जीवन में करना ही पड़ेगा, उसके साथ नहीं मिले। अब हम क्या कर सकते हैं, उसके टू एस के साथ तो इसलिए नहीं मिले क्योंकि बहुत ज्यादा एनर्जी गैप है, मगर इसके साथ तो एनर्जी गैप कम है। मगर ये वन एस है, ये two P X, two P Y, two P Z है। एस की प्रॉब्लम ये है कि वो सिग्मा बना सकता है, तो यहां पर वो किसके साथ मिलेगा? Two P X, two P Y, two P Z में। गेट पर हम गए, पूछा कि हमारे बगल में हाइड्रोजन रहता है, वो सिग्मा बनाने को चाह रहा है, आप में से कौन है जो सिग्मा बना सकता है? तो बच्चा कौन होगा जो सिग्मा बनाएगा? सबको पता है, इन तीनों में से सिग्मा कौन बनाएगा? टू पी जेड बनाएगा। तो यहां पर ऊपर चला जाएगा एक सिग्मा स्टार और यहां पर चला जाएगा सिग्मा। इस सिग्मा को सिग्मा एस पी जेड भी कहते हैं क्योंकि ये एक एस से आया है और पी जेड से आया है। इस सिग्मा स्टार को सिग्मा स्टार S P Z भी कहते हैं। और ये इस तरीके से। क्या कहानी यहीं पर रुक जाएगी? क्या कहानी यहीं पर समाप्त हो जाएगी या कुछ और हो सकता है? सर बिल्कुल हो सकता है। ये जो टू पी एक्स, ये टू पी वाई है, ये क्या कर रहे हैं जीवन में? कुछ नहीं कर पा रहे, तो ये नॉन बॉन्डिंग में बैठेंगे और इस तरीके से ये दोनों भी क्या होते हैं, एन बी एम ओ बनते हैं, ये दोनों के दोनों। ठीक है, कितने नॉन बॉन्डिंग molecular orbitals हो गए? ये दो, एक ऑर्बिटल ये है, दो ऑर्बिटल ये है, तीन नॉन बॉन्डिंग molecular orbitals आपके पास हो गए। ये था एच एफ का molecular orbital diagram. आइए दोबारा गा देता हूं सारे गाने। हाइड्रोजन का वन एस था, वो वन एस ही रहेगा। फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है तो उसके ऑर्बिटल्स नीचे हैं बच्चे, मानते हो कि नहीं मानते? फ्लोरीन का टू एस और टू पी एक्स, यहां पर two P X, two P Y, two P Z है। फ्लोरीन का टू एस सिर्फ सिग्मा बना सकता है। पूछने गया हाइड्रोजन के साथ, हाइड्रोजन ने कहा बहुत ज्यादा दूरियां हैं हमारे बीच में, पॉसिबल नहीं है। चुपचाप बिना किसी बहस किए नॉन बॉन्डिंग में बैठ गया और कुछ नहीं कर सकता था। जब एनर्जी गैप ज्यादा हो जाएंगे तो नॉन बॉन्डिंग में रहना ही तो पड़ेगा ना बच्चे, समझोगे ना तभी रिटेन कर पाओगे, तभी लंबे टाइम तक इस चीज को अपने दिमाग में जोड़े बैठोगे, है ना। वरना दो महीने बाद फिर कहोगे अरे क्या था वो सब कुछ। तो इसीलिए पेज के इस कॉर्नर में हिंदी में ये सारी बातें लिख लो कि फ्लोरीन का 2s कुछ नहीं कर पाया, नॉन बॉन्डिंग में बैठ गया, हाइड्रोजन का 1s सिर्फ सिग्मा बना सकता था, और सिग्मा फ्लोरीन से पूछने गए तो फ्लोरीन के 2pz ने हाँ भरा, क्यों? क्योंकि z axis consider as internuclear axis. अगर क्वेश्चन में मान लो आ जाए कि z x axis को इंटरन्यूक्लियर एक्सिस कंसीडर करो तो यहाँ पर सिग्मा spx हो जाता और पाई एक्स और पाई जेड और पाई वाई के क्या बनते, नॉन बॉन्डिंग बनते। ठीक है, इलेक्ट्रॉन भर देते हैं, इलेक्ट्रॉन कितने भरे जाएंगे, एक इलेक्ट्रॉन यहां से और सात electron two S two two P five. यहां पर चाहे यूं कर लिया करो, एक इलेक्ट्रॉन यहां है, दो इलेक्ट्रॉन यहां है, इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन है, पांच इलेक्ट्रॉन है, पांच और दो सात और एक आठ, आठ इलेक्ट्रॉन भरने हैं, दो दो चार दो छह और सात और आठ, आठ इलेक्ट्रॉन आपने भर दिए हैं। कितने इलेक्ट्रॉन आपने भर दिए बच्चे, आठ इलेक्ट्रॉन आपने भर दिए हैं। बॉन्ड ऑर्डर क्या होगा सर, आइए देखते हैं। वन बाय टू बॉन्डिंग में कितने हैं, क्या इसे आप बॉन्डिंग कहोगे? इसे बॉन्डिंग नहीं कह सकते बच्चा, क्यों? क्योंकि ये तो नॉन बॉन्डिंग है, बॉन्डिंग में तो सिर्फ सिर्फ एक यही है सिग्मा, तो सिग्मा बॉन्डिंग में कितने हैं, दो है, ये भी नॉन बॉन्डिंग है, इसको भी नहीं कंसिडर किया जाएगा। एंटी बॉन्डिंग खाली है, टू माइनस जीरो यानी कि वन, यानी कि जो एच एफ का बॉन्ड है उसमें कितना बॉन्ड होता है, एक बॉन्ड होता है। और क्यों बना है वो बॉन्ड, वो सिग्मा के कारण बॉन्ड बना है, इसीलिए जो ये बॉन्ड होगा ये क्या होगा, सिग्मा बॉन्ड होगा। आपको पता होगा फ्लोरीन के पास कितने लोन पेयर होते हैं, तीन लोन पेयर यहां पर दिखाओगे। अब बच्चा ये तीन लोन पेयर कौन से हैं, अरे जो नॉन बॉन्डिंग में थे ना वही ये तीन लोन पेयर हैं, ये वाले लोन पेयर, ये दोनों। तो ये तीनों लोन पेयर भी इक्विवेलेंट नहीं होते, एक टू एस के नॉन बॉन्डिंग से आता है, एक टू पी एक्स के नॉन बॉन्डिंग से कहा जाएगा और एक टू पी वाई के से कहा जाएगा। टू पी जेड ने तो भैया बॉन्ड ही बना लिए थे। ये है आपका एच एफ का molecular orbital diagram. चाहता तो मैं ये भी कर सकता था कि डायरेक्ट बुक से ये छपा हुआ ले आता और फिर आपको वहां बना बना के मतलब उसी से समझाता, मगर बच्चे पेन चलाने का मजा ही अलग है, खुद जब पेन चला के समझोगे ना उसकी बात ही अलग है, बहुत अच्छी बात होती है वो। समझ में आया ना भाई, उम्मीद है आ गया होगा। अभी ये और अच्छे से समझ में आ जाएगा जब आप OH नेगेटिव का देखोगे, है ना। OH नेगेटिव का देखोगे वो सेम है, OH नेगेटिव का भी बच्चे सेम है। एक बार किसी को अगर पूरा देखना है एक साथ तो देख सकता है ऐसे। OH नेगेटिव का दिखा देते हैं अब आपको, है ना। यहां पर हेडिंग डालो क्या, OH एच नेगेटिव, वैसे नेगेटिव ऑक्सीजन पर ही होता है, एच पे नेगेटिव नहीं होता, बस लिखते वक्त हम वो कर देते हैं गलती। तो यहाँ पर हाइड्रोजन वैसे का वैसा ही है, हाइड्रोजन कैसे का वैसा, वैसे का वैसा, one S one, O negative कितना हो जाएगा one S two, two S two. भाई ओ नेगेटिव क्या हो गया, फ्लोरीन ही बन गया एक तरीके से, फ्लोरीन ही तो बन गया ये एक तरीके से। तो इसका सेम आता है, बिल्कुल सेम, जैसे एच एफ का आएगा वैसे ही ओ एच नेगेटिव का आएगा। इसीलिए पढ़ने में भी थोड़ा आपको हेल्प करेगा, क्योंकि दो टॉपिक को आपको रिवाइज हो जाएंगे। यहाँ पर एक लाइन इधर खींच लो, यहाँ पर एक लाइन इधर, ठीक है। यहाँ पर आपने हाइड्रोजन लिख दिया, यहाँ पर आपने ओ नेगेटिव लिख दिया। अब आपको पता है हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अब भी डेफिनेटली कम ही है, तो हाइड्रोजन का वन एस यहाँ पर, ऑक्सीजन का टू एस यहाँ पर, ऑक्सीजन का two P X two P Y, two P X two P Y and two P Z यहाँ पर, ठीक है। क्या करेगा, कुछ नहीं करेगा, किसी से मिक्स ही नहीं हो पाएगा, सीधा नॉन बॉन्डिंग में आकर यहां पर चुपचाप विराजमान हो जाएगा। क्या करेगा, सिग्मा बनाएगा, किसके साथ, टू पी जेड के साथ। तो एक सिग्मा स्टार, एक सिग्मा, यहाँ पर एक का नाम होता है sigma S P Z, sigma S P Z, और यहाँ पर बनेगा क्या, सिग्मा स्टार एस पी जेड। ये इधर गया इस तरीके से, ये इधर, ठीक है। Two P X two P Y क्या करेंगे, चुपचाप नॉन बॉन्डिंग में आकर बैठ जाएंगे। तो यहां पर लिख लेना, ये भी क्या है सर, ये भी नॉन बॉन्डिंग molecular ऑर्बिटल है और ये भी नॉन बॉन्डिंग molecular ऑर्बिटल है। वो पाई के हैं और ये सिग्मा का है, मतलब टू एस का है और वो टू पी का है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन कितने हैं, वही एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर था, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर थे, इसका वन एस लिया ही नहीं है तो उसको मोलिकुलर ऑर्बिटल में भी नहीं लेना, और पांच इलेक्ट्रॉन यहाँ, आठ इलेक्ट्रॉन टोटल सर भर दो, दो, दो चार, दो छः और दो आठ। बॉन्ड ऑर्डर वही same bond order, one by two. Bonding में कितना, बॉन्डिंग में कितना भाई, बॉन्डिंग, ये बॉन्डिंग नहीं है, ये वाला बॉन्डिंग है, तो बॉन्डिंग में दो, एंटी बॉन्डिंग में कितने सर, जीरो, क्योंकि ये तो नॉन बॉन्डिंग है, टू माइनस जीरो बच्चा कितना आ जाएगा, वन बॉन्ड ऑर्डर आ जाएगा। बोलो हाँ या ना। ये था आपका ओ एच नेगेटिव का molecular orbital diagram. चीजों को सिंपल लेना है, है ना। इसका होमो लूमो देख लेते हैं, प्रीवियस का भी देख लेते हैं। जैसे इसका होमो आपसे कोई पूछ रहा है, क्या होगा भाई, highest occupied molecular orbital. GATE का ये क्वेश्चन था, गेट में ये क्वेश्चन आया है। द मैं आपको मतलब कि क्वेश्चन ऐसे बोलते, अगर कोई पूरा lecture देख रहा है तो वो पूछेगा, समझेगा कि कितने क्वेश्चन हम मुंह जबानी जस्ट डिस्कस कर लेते हैं।
क्योंकि I know किसमें अभी क्या आया हुआ है, किसमें क्या आया हुआ है, ये चीजें देख देख के पता लग चुका है कि किसमें क्या आया हुआ है। तो मेरे को जो चीजें पता है वो भी सुना करो भाई। होमो, ये क्वेश्चन आया हुआ है, the HOMO of H F, options भी याद हैं, bonding, anti bonding, non bonding और एक ऑप्शन था आयनिक बॉन्डिंग। तो आयनिक बॉन्डिंग नहीं, बॉन्डिंग भी नहीं, नॉन बॉन्डिंग आपका आंसर होगा। होमो मतलब ये ऑक्यूपाइड है, ये ऑक्यूपाइड है, ये ऑक्यूपाइड है सर, ये हाईएस्ट ऑक्यूपाइड है, इसके ऊपर कोई ऑक्यूपाइड नहीं है ना, तो ये हाईएस्ट ऑक्यूपाइड है। तो बच्चे इसका जो, अ, आंसर होगा कि भाई होमो क्या होगा इसका, होमो होता है इसका नॉन बॉन्डिंग, ठीक है, नॉन बॉन्डिंग है ना। होमो और लूमो एक एक्चुअली अगर आपको कोई कह रहा है फ्रंटियर ऑर्बिटल क्या होते हैं, तो होमो और लूमो ही आपके फ्रंटियर ऑर्बिटल्स होते हैं, ये भी ध्यान रखना। कोई आपको कह दे कि फ्रंटियर ऑर्बिटल्स में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, तो यहां पर आपको दिख रहे हैं, ये आपका होमो में पूछ रहा है, तो होमो और लूमो दोनों ही फ्रंटियर ऑर्बिटल्स। अगर ये फ्रंटियर ऑर्बिटल्स वर्ड मेंशन कर दे, हालांकि ये जब आप आगे जाओगे तब आप पढ़ोगे। लूमो अगर इसका कोई पूछ रहा है तो लूमो क्या होगा, लूमो है इसका लोवेस्ट अनऑक्यूपाइड molecular orbital, ये ऑक्यूपाइड है, ये नॉन ऑक्यूपाइड है, तो ये जो आपका नॉन ऑक्यूपाइड है यानी कि अनऑक्यूपाइड, वो हो जाएगा आपका LUMO, that is sigma star. और बच्चे सिग्मा स्टार को आप क्या बोलोगे, सिग्मा जिरेड या अनजिरेड? सिग्मा जिरेड थे और सिग्मा स्टार क्या हो गए, सिग्मा अनजिरेड हो जाएंगे। तो होमो और लूमो से भी क्वेश्चन बन सकते हैं किसी भी molecular orbital diagram से। क्वेश्चन जो भी बने वो क्वेश्चन तभी होगा जब आप उनका molecular orbital diagram कर पाओगे। तो ये एच एफ का इसी तरीके से होमो लूमो है और ओ एच नेगेटिव का भी होमो यही रहेगा, ये आपका होमो हो गया, ये आपका यहाँ पर क्या हो गया, लूमो यहाँ पर आपका हो गया है, ठीक है। होमो ये and non bonding molecular orbital और सिग्मा स्टार क्या हो गया, लूमो हो गया है। चलिए अब हम बात करेंगे सीओ के molecular orbital diagram में। तो बच्चा सीओ का molecular orbital diagram थोड़ा सा आपको पेशेंस से समझना है, है ना। इसकी सबसे खास बात है, देखो क्वेश्चन इससे गलत नहीं होगा इतनी मैं गारंटी। और पहले मैं आपको यही बात बता दूं कि आप इसमें घबराना मत, क्वेश्चन जो आने वाली जो चांसेस जहां जहां से वो सारी बातें आपको पता होंगी, तो वो क्वेश्चन आपके गलत कभी नहीं होंगे। बस दस पंद्रह मिनट शांति से बैठकर विश्वास करके आराम से कि हाँ दस पंद्रह मिनट विश्वास ये करना है कि हाँ मैं समझ रहा हूं और मुझे समझ में आएगा ना, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस अपने ऊपर रखना है, अपने ऊपर भी, मेरे ऊपर चलो आपको हो गया होगा या नहीं हुआ होगा, इतना पढ़ने के बाद हो गया होगा, अब अपने ऊपर भी थोड़ा सा रखो कि अगर मैं सर की बात पंद्रह मिनट ध्यान से सुन लूंगा तो मुझे पूरा समझ में आ जाएगा। जहां पर भी पढ़ो इस मोटिवेशन से पढ़ा करो। अब ये जो सीओ का molecular orbital diagram है, इसके लिए मैं पिक्चर भी लेके आया हूं। जैसे कि एक सबसे बड़ी खास बात इसकी है, जैसे कि आप हाउस क्राफ्ट में देखोगे थोड़ा सा अलग लिख दिया गया है, थोड़ा सा अलग तरीके से दिखाया गया है, बनता कैसे है वो दिखा दिया उसमें, है ना, थोड़ा सा अच्छे से बता दिया कि बन कैसे रहा है वो दिखा दिया।
और एटकिंस उठाओगे तो थोड़ा सा अलग तरीके से उसको रिप्रेजेंट किया है, तो थोड़ा सा ये अलग अलग जगह से आपको अलग अलग तरीके से दिखता है, मगर हम सारी बातें कवर करने वाला molecular orbital diagram सीओ का पढ़ेंगे, है ना, सारी बातें बनाएंगे। ये भी लेके आया हूं, ये आपको दिखाने के लिए, सारी बातें समझाने के लिए ये भी लेके आया हूं, ये बाद में देखेंगे, है ना, इसे देख के घबराना नहीं है, पहले हम अपना खुद से समझेंगे, ठीक है। चलिए धीरे धीरे करना है, कोई जल्दबाजी नहीं करनी। कार्बन है, यहाँ पर कार्बन लिख लो प्यार से, टू एस टू कार्बन की electronic configuration, two P two oxygen की electronic configuration, two S two, two P four, ठीक है। यहाँ पर एक लाइन खींच दो इस तरीके से, ठीक है बच्चे। ये आपका अगर हम बात करें यहाँ पर, अगर हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, ये हो गया कार्बन, ये हो गया क्या, ऑक्सीजन, ठीक है, कार्बन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, क्लियर है। कार्बन के पास यहाँ पर क्या है, कार्बन के पास है बच्चे टू एस, तो ये मिट जाता है, थोड़ा सा मिटाओ, यही जीवन की सच्चाई है, थोड़ा सा मिटाओ सब मिट जाता है। ये आपका क्या हो गया, टू एस हो गया, ठीक है, ये आपका क्या हो गया, टू एस हो गया, और ये क्या हो गया, two P X, two P Y, two P Z, ठीक है। इसे आपने लिख दिया two P X, two P Y और टू पी जेड। आराम से, घबराना नहीं है, आराम से, ठीक है। यहाँ पर ऑक्सीजन क्या है, ऑक्सीजन आपका हो गया बच्चा टू एस, यहाँ पर हो गया टू एस, और ऑक्सीजन का यहाँ पर हो गया two P X, two P Y और टू पी जेड। अब बच्चे ध्यान से समझो, देखो यहां पर मैंने आपको कार्बन और ऑक्सीजन जब हम पढ़ रहे थे, जब आप याद करो C2 और O2 हम पढ़ रहे थे, तो हम कह रहे थे C2 में sp मिक्सिंग होगी, क्योंकि कार्बन का जेड इफेक्टिव क्या होता है, कम होता है, 2s और 2p के बीच में एनर्जी गैप कम होता है, तो इन दोनों में sp मिक्सिंग होती है। अंदर जाने से पहले, अंदर जाने से पहले यहां पर sp मिक्सिंग होती है, ये 2s और ये 2pz, ठीक है। यहां पर आप क्या लिख सकते हो कि ये जो डेल्टा ई है, है ना, आप यहां पर लिख सकते हो क्या कि ये जो डेल्टा ई है, ये डेल्टा ई क्या है, इज लेस, यहां पर ये डेल्टा ई क्या है, कम है, तो यहां पर sp मिक्सिंग होती है। क्या होता है बच्चे, sp मिक्सिंग हो जाती है। तो ये 2s अब किसके साथ मिक्स करेगा, s PZ के साथ मिक्स करेगा। यहां पर बच्चा दो क्रिएशन क्रिएट होती है, दोनों ही sp होती है, दोनों ही क्या होती है, sp होती है, इतना ध्यान रखना, दोनों क्या होती है, sp होती है। इन दोनों ने मिलकर, इन दोनों ने मिलकर, इन दोनों ने मिलकर क्या बना लिए, ये टू पी एस पी एस पी बना लिए। अब अगर आपसे बात करें, अब अगर आपसे बात करें कि ये टू एस और ये टू पी ने मिलकर दो क्रिएशन कर ली है, अब कार्बन की तरफ से लड़ाई करने कौन आ रहा है, चार लोग आ रहे हैं, two P X, two P Y और ये दोनों एक हैरानी की बात है कि बुक में जब आप molecular orbital diagrams देखोगे तो ये बने हुए नहीं दिखेंगे, ये बने हुए नहीं दिखेंगे, ये इसी के थ्रू ही समझाया जाता है। मगर जब आप लैंग्वेज पढ़ोगे तो ये बने हुए आपको समझ में आएंगे कि अंदर जाने से पहले दो एसपी क्रिएशन वहां पर हो रही होती है, ठीक है। मगर इधर डेल्टा ई क्या है, यहां पर डेल्टा ई ज्यादा है। आपने देखा था O2 और F2 में डेल्टा ई क्या होता है, ज्यादा होता है, तो यहां पर क्या होता है, कोई भी एसपी मिक्सिंग नहीं होती, नो एसपी मिक्सिंग, यहां पर एसपी मिक्सिंग नहीं होती, ठीक है। तो अब ये जो 2s होता है, ये 2s यहां पर ना इससे मिल पाया ना इससे मिल पाया, तो ये 2s यहां पर नॉन बॉन्डिंग में बैठ जाता है, ठीक है। यहां पर ये नॉन बॉन्डिंग में बैठ जाता है, है ना। इसको ध्यान रखना, ये नॉन बॉन्डिंग करेक्टर इसमें ज्यादा होते हैं। आप molecular orbitals में देखोगे कि ये इससे जुड़ा हुआ दिखेगा, मगर स्टिल ये नॉन बॉन्डिंग के करेक्टर ज्यादा होते हैं। जो रिटर्न लैंग्वेज है वो ये है कि नॉन बॉन्डिंग के करेक्टर ज्यादा होते हैं, नॉन बॉन्डिंग ये ज्यादा होता है, तो इसको एज इट इज हम छोड़ देते हैं, ठीक है। अब यहां पर सबसे पहले समझो कि भाई ये 2px था, ये 2py था, तो इन दोनों ने यहां पर आपके पास क्या बनाया, एक पाई बनाया, और यहां पर आपके पास एक पाई स्टार बनाया, और इधर से भी कौन आया, इधर से भी आया आपका कौन, इधर से 2px 2py 2px 2py, तो यहां पर आपका पाई बन गया, और यहां पर क्या बन गया बच्चे, पाई स्टार बन गया। आई बात समझ में? अब मेरे को बताओ कि कौन बचा है झगड़ा करने के लिए। इसकी तरफ से 2s डन हो गया, 2px 2py डन हो गया, बचा सिर्फ 2pz। कौन बचा है, सिर्फ 2pz बचा है, और इसकी तरफ से कौन बचा है, sp बचा है, और ये दो sp बचे हैं, ये दोनों डन हो गए। तो अब एक यहां से आपके पास एक sp के थ्रू इधर है ना, इसको थोड़ा सा ढंग से लिखेंगे, इसको थोड़ा सा ढंग से लिखेंगे, यहां पर ये रहा, और एक इधर जाएगा, एक सिग्मा यहां पर बनेगा और एक सिग्मा स्टार ऊपर की तरफ बन जाएगा। ये आपका क्या हो जाएगा बच्चे, सिग्मा स्टार हो जाएगा। अब बचा क्या, बचा सिर्फ ये एक एसपी जो किस में बैठ जाएगा, जो यहां पर आके किस में बैठ जाएगा, नॉन बॉन्डिंग में इस तरीके से बैठ जाएगा। ये किस में बैठा जाएगा, नॉन बॉन्डिंग में बैठ जाएगा, ठीक है। ये होता है आपका क्या, CO का molecular orbital diagram. आराम से समझो, ध्यान से दोबारा सुनो। कार्बन था, ये कार्बन है, ये ऑक्सीजन है। पहले एक की कहानी को पकड़ो, पेन बाद में चला लेना, आराम से उतर जाएगा। वीडियो को बैक करके भी देख लेना, दो बार देखनी पड़ जाएगी तो भी कोई समस्या नहीं है। यहां पर अगर देखो ये एक्स, ये जब आप बुक पढ़ने जाओगे तो ये नॉन बॉन्डिंग वर्ड वहां पर आपको लिखा मिलेगा, और वो नॉन बॉन्डिंग वर्ड समझने के लिए आपको सारी बातें समझनी पड़ेगी। कार्बन के 2s और 2p में गैप कम होता है, इसलिए अंदर जाने से पहले ये दो मिक्स हो जाते हैं, sp और 2s और 2pz क्या हो जाते हैं, मिक्स हो जाते हैं। अब ऑक्सीजन में ये डेल्टा ई क्या है, डेल्टा ई मोर लिखो भाई, ज्यादा लिखेंगे ना, कम क्यों लिखेंगे।
यहां पर डेल्टा ई क्या है भाई, ज्यादा है, उधर डेल्टा ई लेस था, यहां पर डेल्टा ई क्या है, डेल्टा ई ज्यादा है, तो यहां पर कोई भी एसपी मिक्सिंग नहीं होगी, कोई एसपी मिक्सिंग यहां पर नहीं होगी, ठीक है। तो ये 2s शांति से आकर नॉन बॉन्डिंग में बैठ गया। अब इधर 2px 2py, इधर 2px 2py ने मिलकर एक पाई बनाया और एक पाई स्टार बना दिया। वहां पर का ऑक्सीजन की तरफ कौन बचा, सिर्फ 2pz बचा। वो 2pz आकर सिग्मा बनाएगा किसके साथ, इन दोनों sp में से एक sp के साथ वो सिग्मा बना लेगा और दूसरे वाला कहां पर बैठ जाएगा, नॉन बॉन्डिंग में बैठ जाएगा। आठ इलेक्ट्रॉन आपको भरने होते हैं, आठ इलेक्ट्रॉन यहां पर आप भर दोगे, कहां, दो दो चार, कितने आठ इलेक्ट्रॉन होंगे भाई, यहां पर देखो two S two two P two, चार यहां पर और छह यहां पर, दस इलेक्ट्रॉन, दस इलेक्ट्रॉन आपको भरने हैं, ठीक है। तो दो दो चार, दो छह और दो आठ, ये आठ इलेक्ट्रॉन आपने यहां पर इस तरीके से भर दिए। क्लियर है कि भाई सीधा है, कार्बन में पहले अंदर जाने से पहले 2s और 2pz ने मिक्सिंग की, जिसके कारण दो sp यहां पर क्रिएट हुए। अब कार्बन की तरफ से लड़ाई कौन करने आ रहा है, दो sp और एक 2px 2py ये आ रहा है, और इधर कौन आ रहा है, 2s 2px 2py 2pz। तो इस 2s को, ऑक्सीजन के 2s को कुछ नहीं मिला, नॉन बॉन्डिंग में बैठ गया। इस 2px 2py ने इस 2px 2py के साथ एक पाई बना लिया और एक पाई स्टार बना लिया, ठीक है। अब इन दो में से एक ने सिग्मा बना लिया और सिग्मा स्टार बना लिया और दूसरा कुछ नहीं कर पाया, तो वो नॉन बॉन्डिंग में बैठ गया। ऑक्सीजन का सारा मामला वहां पर डन हो गया। चीजों को लिख लो, सारी बातों को लिख लो, है ना, सारी बातों को लिख लो। अब यहां पर आप देखो, यहां पर आप समझ सकते हो, इसका बॉन्ड ऑर्डर देखो पहले तो, है ना, इधर हमारे पास जगह है। बॉन्ड ऑर्डर, बॉन्ड ऑर्डर कितना होगा, one by two. Bonding, bonding में क्या है भाई, बॉन्डिंग आपके पास यहां पर इसकी अगर बॉन्डिंग की बात करें तो सिर्फ ये दो छह इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग में, ये तो नॉन बॉन्डिंग है, ये छह इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग में है। बच्चा बॉन्ड ऑर्डर तक नहीं निकल पाएगा अगर आप इस तरीके से इसको नहीं समझोगे तो। ये आपको बताना पड़ेगा कि हाँ बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन छह ही है, एंटी बॉन्डिंग के खाली हैं, ये दोनों नॉन बॉन्डिंग करेक्टर के होते हैं, इसीलिए बच्चा सिक्स माइनस जीरो तीन बॉन्ड ऑर्डर बताया जाता है। इसको आप बॉन्डिंग नहीं समझोगे, है ना, ये वीकली बॉन्डिंग होते हैं, ये वीकली बॉन्डिंग होता है, मेजरली नॉन बॉन्डिंग ही होता है, तो आप इसे नॉन बॉन्डिंग लिखोगे और इसे काउंट नहीं करोगे, ये काउंट होंगे, ये सिर्फ ऑक्सीजन के थ्रू आता है, ये नॉन बॉन्डिंग में आप रखोगे। क्लियर है, ये आपका molecular orbital diagram सीओ का होता है, ठीक है, आई बात समझ में। अब मैं आपको थोड़ा सा जो पिक्चर आपको दी हुई है वो मैं आपको समझा देता हूं। देखो सबसे पहले तो ये एटकिंस का है, कहां का है ये, एटकिंस बुक है। अगर कहीं से रेफरेंस दिया जा सकता है तो एटकिंस जैसी बुक का दिया जा सकता है। पहली लाइन पढ़ो, the HOMO of carbon monoxide molecule almost non bonding sigma orbital, यानी कि यहां पर आओ, यहां पर आओ, होमो कौन सा होगा, ये ऑक्यूपाइड, ये ऑक्यूपाइड, ये ऑक्यूपाइड, ये हाईएस्ट ऑक्यूपाइड। तो इसका होमो अगर आ रहा है तो वो कौन सा आ रहा है, वो आ रहा है sir sigma non bonding. Sigma इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये एस और पी की जो क्रिएशन होती है ना वो सिग्मा क्रिएशन होती है, इसलिए इसको सिग्मा नॉन बॉन्डिंग कहा जाता है। तो हमारा ये पॉइंट प्रूफ हो गया है कि हाँ ये नॉन बॉन्डिंग है। रेफरेंस हमारा कौन सा है, ये रहा। द होमो दिख रहा होगा, आई थिंक नहीं दिख रहा होगा तो मैं पढ़ देता हूं। The HOMO of carbon monoxide orbit molecule is an almost non bonding sigma orbital largely localised on carbon. Carbon पे ही है, कार्बन पे ही तो है भाई, ये जो नॉन बॉन्डिंग है ये कार्बन का ही है, इसके तो कोई मुलाकात ही नहीं है। तो इस तरीके से आप इसको समझोगे, ठीक है। दूसरी बात, दूसरी बात यहां पर ये लाइन पढ़ो। अब जैसे कि ये जो सिग्मा आपको दिखाया हुआ है, ये मैंने फिर कहा, जैसे कि ये वन सिग्मा, आपको जो हमारा ये वन सिग्मा, वन सिग्मा मतलब पहला सिग्मा होता है, और हमारा पहला सिग्मा कौन सा है, नॉन बॉन्डिंग है। तो अगर आप पढ़ने जाओगे, इसको देखने की बजाय यहां पढ़ने जाओगे तो पहली लाइन लिख रखी है, the one sigma orbital is localized mostly on the oxygen atom and therefore essentially non-bonding. ये आपको मिल भी जाएगा, है ना। जैसे कि एज इट इज एक हाउस क्राउड बुक आपके पास जो स्टैंडर्ड बुक है उसमें ये जो ऑक्सीजन एटम है, ये जो ऑक्सीजन एटम है इसके टू एस के बाद ऐसे, जैसे इसको ऊपर बनाया हुआ है उसने इसको नॉन बॉन्डिंग में डायरेक्ट भी बनाया हुआ है। तो आप पढ़ने जाओगे तो आपको यहां पर तो सीधा सीधा पढ़ने पे आपको पता लग रहा है कि ये नॉन बॉन्डिंग होता है, और हाउस क्राउड बुक में डायरेक्ट नॉन बॉन्डिंग भी दिखाया हुआ है। तो आपको ये ध्यान रखना है, ये नॉन बॉन्डिंग ही कंसिडर करना है। The one sigma orbital is localised on the oxygen atom and therefore essentially non bonding. यानी कि सर ये जो आपका पहला सिग्मा है ये भी सिग्मा ही है, सिग्मा नॉन बॉन्डिंग ही बोलेंगे क्योंकि टू एस का है। तो ये जो आपका ऑर्बिटल है ये ऑलमोस्ट नॉन बॉन्डिंग है और ये टू ऑक्सीजन पर रियलाइज्ड है, है ना, ऑक्सीजन पर लोकलाइज्ड है। तो इसको समझेंगे इस तरीके से, ये ध्यान रखना, इसको इस तरीके से समझेंगे। ये नॉन बॉन्डिंग, ये नीचे वाला जो वहां पर फर्स्ट दिखाया हुआ है वो ये है नॉन बॉन्डिंग वाला ऑर्बिटल, वहां पर लिखा भी हुआ है ऑलमोस्ट नॉन बॉन्डिंग, तो प्लीज लैंग्वेज को पढ़ लिया करो, ठीक है। ये molecular orbital diagram आपको सीओ का नोट डाउन करना है, अपने पास इसको रखना है, ठीक है। इसके कुछ करेक्टरिस्टिक्स लिख लेते हैं एक बार, कुछ करेक्टरिस्टिक्स मैं आपको समझा देता हूं जो और आपको हेल्प करेंगी। करेक्टरिस्टिक्स ऑफ सीओ, सबसे पहली बात तो सर इसका होमो क्या है, इसका होमो आप बताओगे क्या? होमो जो है यानी कि हाईएस्ट ऑक्यूपाइड molecular Orbital, बच्चा वो हाईएस्ट ऑक्यूपाइड molecular Orbital कौन सा है? ये है ऑक्यूपाइड, ये ऑक्यूपाइड, ये है हाईएस्ट ऑक्यूपाइड। तो इसे आप सिग्मा नॉन बॉन्डिंग बोलोगे क्योंकि ये एस और पी की क्रिएशन से है। तो इसको आप क्या बोलते हो, सिग्मा नॉन बॉन्डिंग आप बोलोगे। अगर आपको कुछ भी ध्यान रखना है इन पांच पॉइंटों को ध्यान रख लेना सिर्फ।
दूसरा पॉइंट क्या है, लूमो। लूमो क्या है, लोवेस्ट अनऑक्यूपाइड molecular orbital, और वो कौन सा है, ये ऑक्यूपाइड है, ये अनऑक्यूपाइड है, तो लोवेस्ट अनऑक्यूपाइड कौन सा हो गया, ये आपका लोवेस्ट अनऑक्यूपाइड हो गया, दैट इज पाई स्टार आपका लोवेस्ट अनऑक्यूपाइड हो गया, ठीक है। जो सारी बातें इस पिक्चर में, जो अभी हमने पिक्चर ली है, वो जो सारी उन बातों को अगर समझना चाहोगे तो आप इसी molecular orbital diagram से समझ सकते हो। बॉन्ड ऑर्डर अगर आप समझना चाहोगे तो इसी molecular orbital diagram से समझ सकते हो जो हमने ये पढ़ा है बच्चे, ठीक है। जाते जाते एक बार अभी दोबारा इसको कंपाइल करने से पहले मैं फिर इसको रिवाइज कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, बस आपको ये ध्यान रखना है। देख लो कि कार्बन के 2s और 2p पहले मिक्स हो जाते हैं और यहां पर दो क्रिएशन कर लेते हैं, sp sp। अब कार्बन की तरफ से कौन लड़ने आ रहा है, आराम से सुनो, कार्बन की तरफ से कौन लड़ने आ रहा है, दो sp होंगे, एक 2px और एक 2py, और ऑक्सीजन की तरफ से 2s और ये तीनों। इस ऑक्सीजन को कुछ नहीं मिला तो ये ऑलमोस्ट नॉन बॉन्डिंग बनाता है, जैसा हमने अभी अभी देखा, और ये 2px 2py मिलकर ये दोनों के साथ पाई स्टार और पाई की क्रिएशन करते हैं। वहां पर 2pz बना, आपको पता है 2pz सिर्फ सिग्मा बना सकता है, तो इधर sp, एक sp के साथ सिग्मा बनाया गया और एक सिग्मा स्टार बनाया गया। ये कुछ भी नहीं कर पाया तो ये नॉन बॉन्डिंग में बच्चे आकर बैठ गया, ये नॉन बॉन्डिंग में बच्चे आकर बैठ गया इस तरीके से, ठीक है। इसलिए इसका होमो क्या बढ़ गया, नॉन बॉन्डिंग, और लूमो क्या बन गया, पाई स्टार बन गया। इसका बॉन्ड ऑर्डर, बॉन्ड ऑर्डर और सीओ कितना आ जाएगा, वन बाई टू। अब ध्यान से समझो, बॉन्डिंग के कौन से है भाई, बॉन्डिंग के ऑर्बिटल कौन सी है, ये है बॉन्डिंग के, ये नीचे वाला नहीं है, ये नीचे वाला नहीं गिन रहे हैं। अगर मान लो इस पिक्चर में आप ये नीचे वाला गिनने जाओगे तो गड़बड़ हो जाएगी ना। देखो यहां पर अगर आप ये गिनना जाओगे, इधर गिनने जाओगे इसको, तो इसका बॉन्ड ऑर्डर आप छह बता ही नहीं पाओगे, है ना, इसका बॉन्ड ऑर्डर तीन बता ही नहीं पाओगे अगर इसको बॉन्डिंग गिनोगे तो। ये नॉन बॉन्डिंग में ही गिना जाता है और लिख भी रखा है वहां पर इसेंशियली नॉन बॉन्डिंग, यहां पर देखो नॉन बॉन्डिंग ये लिखा हुआ भाई यहां पर, ठीक है, नॉन बॉन्डिंग इसको बोला गया है। पढ़ देता हूं अगर नहीं पढ़ा गया, the one sigma orbital is localized mostly on the oxygen atom and therefore essentially non bonding, ठीक है। तो इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा, one by two, six minus zero that is three. बच्चा इसको समझना जरूरी था, इसको इसी तरीके से समझा जाएगा। अब एक और बात ध्यान रखना, बॉन्ड ऑर्डर और सीओ पॉजिटिव अगर आपको कोई पूछ रहा है तो वो कितना हो जाएगा बच्चे, ग्रेटर देन थ्री होगा, या फिर आप उसका आंसर 3.5 भी बता सकते हो, 3.5 भी बता सकते हो। ये कुछ पॉइंट्स आपको ध्यान रखने हैं बॉन्ड ऑर्डर। और सीओ नेगेटिव का कितना आएगा?
Bond order of CO negative अगर आपसे कोई पूछ रहा है तो वो आएगा 2.5। और इसीलिए अगर मान लो ये क्वेश्चन बन जाए जिसको मेरे को काफी ज्यादा लगता है कभी ना कभी ये बनेगा, क्या CO पॉजिटिव का सबसे ज्यादा होता है, देन CO का एंड देन CO नेगेटिव का, ये बॉन्ड ऑर्डर आपको ध्यान रखना है। ये डायरेक्ट वहां पर भी यूज होते हैं, कहां पर, मेटल कार्बोनिल्स जब आप पढ़ते हो, ठीक है। और ये बात आप और समझो, जैसे कि CO, CO कहां से देता है, सिग्मा से देता है, पाई स्टार। ये CO का मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है, ये होमो है, ठीक है, ये लूमो है। इसे कहा गया क्या, इसे कहा गया सिग्मा नॉन बॉन्डिंग और इसे कहा गया पाई स्टार। इसीलिए आप कभी भी देखोगे मेटल और कार्बोनिल जब आप आगे जाके पढ़ोगे, है ना, आगे जाके आपको ये दिखेगा कोई, जब आपको ऑर्गेनोमेटलिक्स पढ़ाया जाएगा तो वो कह देंगे सिर्फ कि ये आपने मेन molecular Orbital Theory में देखा है। तो CO सिग्मा से देते हैं, यानी कि ये मान लो लेट सपोज मेटल है तो इस सिग्मा से दे रहे हैं, सिग्मा से दे रहे हैं, एक्सेप्ट किस में करेंगे, पाई स्टार में एक्सेप्ट करते हैं, वापिस किस में लेते हैं, पाई स्टार में लेते हैं। इसी वजह से हम कहते हैं CO is a pi acceptor ligand. बोलो हाँ या ना। तो ये था बच्चे CO का कंप्लीट molecular orbital diagram, CO की सारी कहानी जो आपको समझनी थी, जो आपको देखनी थी, ठीक है। इस तरीके से आपको समझना है। होमो इसका सिग्मा नॉन बॉन्डिंग है, लूमो इसका क्या है, पाई स्टार है। बोलो हाँ या ना। अब इसके बाद आपको क्या देखना है, C N negative and N O का आपको समझना है। C N negative and N O का molecular orbital diagram आपको देखना है, ठीक है भाई। सी एन नेगेटिव का देखते हैं, सी एन नेगेटिव आपको किस तरीके से लेकर चलना है वो देखते हैं। अब बच्चे आराम से समझना, बहुत सिंपल है ये दोनों, सिर्फ सीओ में थोड़ा सा सोचना था। सी नेगेटिव, सी एन नेगेटिव और एन ओ बहुत आसानी से करेंगे। टोटल इलेक्ट्रॉन देख लो एक बार, इसका टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो गए हैं, कार्बन के पास सिक्स प्लस नाइट्रोजन के पास कितने, सेवन और प्लस वन यानी कि कितना, फोर्टीन इलेक्ट्रॉन। तो बच्चे यहां पर आप डायरेक्ट, यहां पर आप डायरेक्ट क्या लगा सकते हो, यहां पर डायरेक्ट आप केस लगा सकते हो एसपी मिक्सिंग वाला। अब बच्चा होता क्या है, कई लोग क्या करते हैं, सीओ कार्बन और ऑक्सीजन सिक्स प्लस एट फोर्टीन इलेक्ट्रॉन करके उस पर भी डायरेक्ट एसपी मिक्सिंग लगा देते हैं। वो छोटी क्लासेस में पढ़ना ठीक बात है, वो समझ लेना ठीक बात है, मगर जो मेन क्लासेस जब आप इस लेवल पे आते हो, आप मास्टर्स करने जा रहे हो, तो आपको ये समझना पड़ेगा, बुक्स में जो लिखा है वो बातें आपको समझनी पड़ी थी, जो हमने थोड़ी देर पहले समझ गया। आपका आंसर सारा वहां से भी आ जाएगा जब आप सीओ को भी एसपी मिक्सिंग की तरह पढ़ने लगोगे, है ना। यानी कि इसका molecular orbital diagram कैसा आएगा, C two B two N two के जैसा, इसके जैसा आएगा, सिमिलर एज, यहां पर लिख लो। मगर प्लीज हम उसको ऐसा नहीं पढ़ेंगे, वो स्पेशल अटेंशन डिजर्व करता है। कुछ लोग होते हैं ना थोड़े कॉम्प्लेक्स होते हैं, कॉम्प्लेक्स है ना, कई लोग होते हैं काफ़ी कॉम्प्लेक्स होते हैं, उनको स्पेशल अटेंशन चाहिए होती है, और स्पेशल अटेंशन देने के बाद वो कॉम्प्लेक्स लोग भी अच्छे लगने लगते हैं आपको, है ना भाई। गलत मत समझना, है ना, गलत मत समझना, आप लोगों का दिमाग बहुत ज़्यादा चलता है, मुझे पता है, ठीक है, मेरा उतना नहीं चलता, आप लोग ज़्यादा होशियार हो, आप लोगों के पास ज़्यादा समय है। समय मतलब क्या ही बताएं भाई, समय आपके पास कम है मगर आप लोगों को लगता है बहुत समय है। वो था ना एक मीम था, बहुत जगह है, बहुत जगह है, बहुत समय है, बहुत समय है, कम समय है भाई, थोड़ा सा पढ़ाई के लिए कम समय है, वैसे बहुत बड़ी है ज़िंदगी, अभी पेपर के लिए समय कम है, तो इसीलिए थोड़ा सा मेहरबानी मुझ पे करो और पढ़ाई कर लो भाई। कार्बन ले लो, नाइट्रोजन यहाँ पर आपने ले लिया, ठीक है। अब यहाँ पर बच्चा सीधी सी बात है, ठीक है, सीधी सी बात है क्या, वही वाला बनाएंगे भाई, टू पी वाला बनाएंगे, है ना, ये two p x, two p y, two p z. Carbon की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होती है तो इसको ऊपर रखेंगे, नाइट्रोजन यहाँ पर two p x, two p y और टू पी जेड। यहाँ पर क्या होगा सर, यहाँ पर हो जाएगा two p x, two p y और टू पी जेड। बोलो हाँ या ना, हाँ या ना भाई, बोल तो दो। अब इधर क्या करोगे बच्चे, यहाँ पर सीधा एसपी मिक्सिंग हो रहा है तो सिग्मा ऊपर रख दो सर, बस ज्यादा हमें अब सिरदर्दी मत दो, दिमाग खराब कर दोगे अब आप, इसलिए इस तरीके से बस निकल लो, सिग्मा को ऊपर कर दो। यहाँ पर सिग्मा ऊपर कर दिया और यहाँ पर इस तरीके से ये बन गया आपका क्या, molecular orbital diagram. ये हो गए क्या, pi pi two p x, pi two p y, sigma two p z, pi star two p x, pi star two p y, sigma star two p z. Sir total 14 electron है, 8 हम मान के चलते हैं, धरती में भर चुके हैं हम, धरती में कहाँ 1 है, सिग्मा 1 है, सिग्मा स्टार 1 है, सिग्मा 2 है, सिग्मा स्टार 2 है, इसमें 8 इलेक्ट्रॉन भर चुके हैं, बाकी के इलेक्ट्रॉन यहाँ पर भर दो, 2 8 भर चुके हैं, कितने बचे, 6 बचे, तो 4 और 2 6, ये लो भाई सारे बॉन्डिंग में आ गए, सारे बॉन्डिंग में आ गए। तो इसका बॉन्ड ऑर्डर बता दो हमें, इसका बॉन्ड ऑर्डर हम बता देते हैं, यहाँ पर कितना आ जाएगा, bond order of C N negative, यानी कि 1/2, बॉन्डिंग में कितने हैं 6, एंटी बॉन्डिंग पूरा खाली, 6 माइनस 0, यानी कि सर 3 बॉन्ड ऑर्डर आ जाएगा। बहुत बढ़िया, वैसे भी कर सकते थे 14 इलेक्ट्रॉन का 3 ही आता है, तो यहाँ पर वो सही बैठ जाता है, वो सीओ पॉजिटिव में सही नहीं बैठती वो ट्रिक है ना।
चलिए भाई बहुत बढ़िया, सुभान अल्लाह। आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं NO। क्लियर है ना, ये कर लोगे ना भाई, कोई दिक्कत तो नहीं है। होमो लूमो देख लोगे, होमो ये हो गया सिग्मा, सिग्मा टू पी इसका होमो हो गया, हाईएस्ट ऑक्यूपाइड, इसे आप क्या कह दोगे, होमो कह दोगे, और इसे क्या कह दोगे बच्चे, लूमो कह दोगे। लूमो समझ में आता है ना, लोवेस्ट अनऑक्यूपाइड, ऐसा पहला मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल जो अनऑक्यूपाइड हो, ये ऑक्यूपाइड था वो अनऑक्यूपाइड था, और होमो होता है हाईएस्ट ऑक्यूपाइड, मतलब ऐसा हाई ऑक्यूपाइड, ऐसा हाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल जो ऑक्यूपाइड हो, तो ये आपका होमो हो गया। जल्दी से NO को भी देख लेते हैं ताकि उसकी इच्छाएं भी पूरी हो जाए, वो भी कहे कि वाह ये भी पढ़ा करते थे लोग। NO seven electron plus eight electron, तो ये कितना हो गया, 15 इलेक्ट्रॉन हो गया, ग्रेटर देन 14 हो गया। तो यहां पर आप sp मिक्सिंग क्या कहोगे, यहां पर आप कहोगे सर नो sp मिक्सिंग। इधर आप क्या कह दोगे, नो sp मिक्सिंग। ये किसके जैसा बना सकते हो आप, ये बना सकते हो सिमिलर एज सिमिलर, ये बच्चा बनाया जा सकता है similar as O2 and F2 के जैसा बनाया जा सकता है प्यारे बच्चे। यहां पर आइए समझते हैं, ये बना दिया इधर एक डंडा, यहां पर दूसरा, और ये लिख दिया हमने क्या, नाइट्रोजन, यहां पर बच्चा लिख दिया ऑक्सीजन। खुद बनाओगे तो ज्यादा अच्छे से समझोगे। यहां पर लिखा हमने 2px, 2py और 2pz। और प्लीज जो बोल रहा हूं तो ना उसे भी सुना करो, इधर ही मत आंखें गड़ाए बैठे हो, जो बोल रहा हूं उसे भी सुनो ना, ऐसे थोड़ी ना होता यार। ये 2px हो गया, ये 2py हो गया, ये 2pz हो गया। सर आप कह रहे हो कि इसमें नो sp मिक्सिंग वाला बनाना है, यानी कि O2 और F2 वाला बनाना है, यानी कि उसमें सिग्मा कहाँ होते हैं सर, नीचे होते हैं, तो इसका सिग्मा कहाँ डाल दोगे, इसका सिग्मा नीचे डाल दोगे, यहाँ पर पाई, यहाँ पर, और इधर पाई स्टार और इधर सिग्मा स्टार। क्या बात है, sigma pi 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 star pi star और सिग्मा स्टार। बोलो हाँ या ना। टोटल कितने इलेक्ट्रॉन है, 15 इलेक्ट्रॉन है। इधर कितने इलेक्ट्रॉन डल जाएंगे, दो यहाँ पर 15 इलेक्ट्रॉन है, 8 नीचे गए तो बचे कितने, 7 इलेक्ट्रॉन, 2 2 4 2 6 और 1 7। आइए सर बॉन्ड ऑर्डर बता दो इसका, इसका बॉन्ड ऑर्डर बता देते हैं, 1/2। बॉन्डिंग में कितने हैं भाई, 6, एंटी बॉन्डिंग में कितना है 1, यानी कि 2.5। और वैसे भी कर सकते थे, 15 इलेक्ट्रॉन का तो कितना ही आता है, 2.5 आता है। अब देखो क्वेश्चन कैसे भी बन सकते हैं, बहुत अनेक क्वेश्चन बन सकते हैं। जैसे नेट का अगर आप उठाओगे, मैं आपको नेट के क्वेश्चन बता देता हूं, मुंह जबानी हम बात कर रहे हैं जस्ट। नेट में एक क्वेश्चन ये था कि NO से NO पॉजिटिव जब बनेगा तो इलेक्ट्रॉन किस मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल से निकलेगा। ऑप्शन बहुत सारे, sigma star, pi star, pi और जस्ट सिग्मा। तो अगर आपको NO से NO पॉजिटिव बनाना है तो इलेक्ट्रॉन कहां से निकलेगा, पाई स्टार से निकलेगा। अगर आपको NO पॉजिटिव से NO बनाना है तो इलेक्ट्रॉन आएगा भी कहां पर, पाई स्टार में ही आएगा। तो ये बिल्कुल तब समझ में आएगा जब आप पूरा molecular orbital diagram समझोगे, कहां पर इलेक्ट्रॉन निकलेगा, कहां पे इलेक्ट्रॉन आएगा, ये सब आप तभी तो समझोगे। मान लो NO से NO नेगेटिव बनाना है तो भी इलेक्ट्रॉन पाई स्टार में ही आएगा। इस तरीके के भी क्वेश्चन बन सकते हैं, कर लोगे। ये डायामैग्नेटिक है, पैरामैग्नेटिक है, हाँ ये तो आया भी हुआ है, जैम में आया हुआ है NO का, डायामैग्नेटिक है या पैरामैग्नेटिक है, दिख रहा है भाई, डायामैग्नेटिक है या पैरामैग्नेटिक, एक इलेक्ट्रॉन यहां पर दिख रहा है तो ये क्या है, पैरामैग्नेटिक है। तो बच्चे ये थे molecular orbital diagrams. उम्मीद करता हूं आप पेशेंस से इसको समझोगे, पेशेंस से इसको मतलब है ना, थोड़ा संयम, थोड़ा सा कामनेस, काम एंड कंपोज्ड रहो जिंदगी में बच्चे, शांत रहो, इस इसको दिमाग को शांत रखो। कई लोग क्या करते हैं, इसमें बहुत ज़्यादा भीड़ पैदा करके बैठे हैं, आपस में इतनी दुनिया बना रखी है, एक दुनिया इधर झगड़ा हो रही है, इसको इतना मतलब कि तंग करके रखते हैं अपने दिमाग को। दया खाओ इसके ऊपर, इसके ऊपर थोड़ी सी दया खाओ, बेफालतू की बातें सोचो मत जिंदगी में और क्या करोगे और क्या होगा और क्या नहीं होगा। शांति से बैठकर जो समय भगवान ने आपको दिया है इस वक्त पढ़ने का, उसको पढ़ लो, कुछ ना कुछ पक्का हो जाएगा। प्रोसेस पे ध्यान दिया करो भाई। मैं कसम से बता रहा हूँ, जब मैं ट्वेल्थ क्लास में था, मुझे कोई मेरे दिमाग में कभी कोई भागदौड़ नहीं चलती थी कि मुझे बहुत ज़्यादा नंबर लेकर आने हैं और मुझे दिल्ली यूनिवर्सिटी के इस कॉलेज में जाना है, कभी नहीं, कभी भी मैं नहीं सोचा। हाँ इतना सोचता था भाई माँ बाप भेज रहे हैं स्कूल में, बढ़िया, अपना काम है पढ़ना, उनका काम है पैसे देना, अपन पढ़ रहे हैं, इतना काम था। प्रोसेस पे ध्यान देना था, पढ़ाई करी, परसेंटेज आई, उस कॉलेज में आया जहां तक मैंने सोचा नहीं था, ठीक है। वहां पर आने के बाद कभी जिंदगी में ये नहीं सोचा कि मुझे उसी आईआईटी में या फिर उसी रैंक पे खेलना है जैम में, नहीं सोचा। बस ये सोचा था अच्छी रैंक लानी है, अच्छा काम करना है, मेहनत करनी है। अच्छी मेहनत करी, अच्छा रैंक आया, अच्छे कॉलेज में गए। उसके बाद कभी ऐसा नहीं सोचा कि अब पहले सेम में ये करना है, इसमें नेट निकालना है, गेट में ये रैंक लानी है, कभी ऐसा नहीं। हाँ पढ़ते रहना है, मेहनत करते रहना, सब कुछ हो जाएगा। एक पूरा टारगेट मत बनाओ कि इतनी ही रैंक और ये ही कॉलेज, सब हो जाएगा, उससे बहुत बेटर होएगा, बहुत बेटर होगा जितना आप बनाओगे। मगर वो तब होगा जब आप बनाने के अलावा बनाने के अलावा मेहनत करोगे उस चीज के लिए, है ना। सिर्फ इसी सोच में बैठे रहोगे कि इसी में जाऊंगा, इसी में जाऊंगा, इसी में जाऊंगा, उसके लिए मेहनत करो शांति से बैठकर, चुपचाप बैठकर। जो लोग शांति से भी काम कर रहे होते हैं ना, बहुत बड़ा धमाका कर देते हैं, ठीक है। आइए एक आधे क्वेश्चन कर लेते हैं ना, थोड़ा सा ज्ञान की बातें। I know आप कहोगे सर बस मिलो आप किसी दिन, आपको तो हम बताएंगे <laughs> आपने इतना बड़ा लेक्चर कैसे लिया, इससे भी बड़े लेक्चर की डिमांड कर रहे हो आप लोग, तो इससे भी बड़े लेक्चर ले लेंगे भाई, है ना, कोई दिक्कत नहीं है।
ये तो बहुत छोटे lecture हैं यार, ये तो आप बहुत कर सकते हो आराम से, इससे भी बड़े बड़े lecture आप कर सकते हो। आइए क्वेश्चन देखते हैं। The correct statement regarding the observed magnetic properties of NO, O2, B2 and C2 in the ground state. अच्छा भाई, यहाँ पर ये देखो जैम 2019 में एक और क्वेश्चन है ना, क्या है भाई, NO पैरामैग्नेटिक है, NO आपने अभी अभी देखा पैरामैग्नेटिक था, बिल्कुल पैरामैग्नेटिक है, ठीक है। चलिए B2, B2 भी पैरामैग्नेटिक ही था, B2 एंड C2 देख लेते हैं एक बारी। यहां पर हमारे पास कहां चला गया, ये रहा भाई। इसको पूरे lecture को जिसने अच्छे से करा है, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। ये आ गया आपका क्या, B2 आ गया, B2 भी क्या है, पैरामैग्नेटिक है। B2 ये रहा क्या, पैरामैग्नेटिक दिख गया भाई, ये लिखा हो पैरामैग्नेटिक। C2 क्या है, डायामैग्नेटिक है। C2 क्या है भाई, डायामैग्नेटिक है, ठीक है। N2 क्या है, N2 भी डायामैग्नेटिक है, ये दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर सारे पेयर्ड हैं, ये डायामैग्नेटिक है। O2 क्या है, पैरामैग्नेटिक है, ये दोनों अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन यहाँ पर हैं, ये अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो ये पैरामैग्नेटिक है। तो आपको B2 भी पैरामैग्नेटिक था, ठीक है, B2 पैरामैग्नेटिक था, मगर C2 डायामैग्नेटिक है, तो ये स्टेटमेंट क्या होगी, गलत हो गई। B2 पैरामैग्नेटिक है, O2 भी पैरामैग्नेटिक, B2 को भी पैरामैग्नेटिक कह दो, O2 भी पैरामैग्नेटिक है, हाँ जी, तो ये भी आपकी स्टेटमेंट क्या होगी, ये आंसर सही हो जाएगा। C2 आपका डायमैग्नेटिक वो कैंसिल हो गया, C2 डायमैग्नेटिक, जिसने सिर्फ C2 को पकड़ा होगा ना, इस C2 को भी पकड़ लिया होगा तो भी क्वेश्चन बन गया होगा कि C2 तो डायमैग्नेटिक होते हैं, है ना, C2 डायमैग्नेटिक होते हैं। ये देख लीजिए, एक बार दोबारा दिखा देते हैं अगर थोड़ा सा और देखना चाहते हो तो। ये रहा C2 का molecular orbital diagram, ये क्या है, डायामैग्नेटिक है, ठीक है। तो ये था आपका lecture regarding the molecular orbitals diagram, जिसमें हमने बहुत सारी बातें करी हैं। एक एक पॉइंट, एक एक बात इंपॉर्टेंट है, कोई फालतू की बात नहीं है, कोई भी, चाहे वो बेसिक से लेके एडवांस तक। अब मैं आपको ये भी बताऊंगा आपको पेपर में जाने से पहले क्या ध्यान रखना है। होमोन्यूक्लियर बहुत अच्छे से करना है, डायरेक्ट क्वेश्चन आएंगे वो ट्रिक ध्यान रखनी है, हेटेरोन्यूक्लियर अच्छे से करना है, जो जो बातें बताइए जैसे उसको समझते हुए पढ़ते हुए चले जाना है, देन आपका बात बन जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद आपका, थैंक यू सो मच। ये छोटा सा पॉइंट आपके लिए ज़रूर है, है ना, सबके लिए। Learning is never done without errors, बिना गलतियों के करे बिना आप सीख नहीं पाओगे। गलतियां करनी जरूरी ही है, और गलतियां तब होगी जब प्रैक्टिस करोगे, है ना, पढ़ोगे, क्वेश्चन लगाओगे, है ना। सिर्फ मेरे भरोसे या फिर किसी और के भरोसे कि सारे क्वेश्चन यही करवा देगा, तो आप गलतियां कब करोगे? और गलतियां सीधा एग्जाम में जाके थोड़ी ना करनी है, एग्जाम से पहले। अरे लेट सपोज आप दस हजार गलतियां करनी आपको आती है, तो आप दस हजार में से सारी गलती कोशिश करो यहीं कर लो, ताकि एग्जाम में कम करो। इतनी इतनी सिली मिस्टेक, जैसे कि ये एक आंसर था, मेरे को ये हमेशा खटकता है, गेट में ये, अ, 316.9 किसी का आंसर भर के आना था, ये पॉइंट मेरे से नहीं लगा, ये पॉइंट गलती से मैंने नहीं लगाया और ये आंसर भर दिया। अब आपको पता है रेंज आती है गेट में तो 316 से 317 रेंज आ जाती है और मेरा आंसर ही 3169 है, कहाँ मेरा आंसर सही होगा, जबकि पूरा सोल्व किया हुआ था। ये ऐसी चीजें, लेट सपोज मैंने अब आपको ये बता दिया तो ये पॉइंट आपको हमेशा ध्यान रहेगा कि इससे बचना है, आप थोड़ा सा कॉन्शियस रहोगे। इसलिए कहते हैं कि ट्राई करने से डरो मत। कई लोग होते हैं कि क्वेश्चन ट्राई करने से पहले बहुत ज्यादा डरते हैं कि भाई क्वेश्चन ट्राई करेंगे ना तो कॉन्फिडेंस टूट जाएगा, जो सीखा है उससे कॉन्फिडेंस टूट जाएगा। ऐसा नहीं है भाई, आप ट्राई करो, क्वेश्चंस नहीं लग रहे हैं तो दोबारा थ्योरी पढ़ो, फिर क्वेश्चन ट्राई करो, मगर ट्राई करना है, गलतियां करने से बिल्कुल नहीं डरना, वो आपका हक है। पेपर से पहले सारी गलतियां करना, एग्जाम में भी गलती होगी, मेरे से भी हुई है, सबसे होती है, नई गलतियां करना वहां पर, मगर कोशिश करो यहां पर आप अपनी सारी मिस्टेक्स रेक्टिफाई कर लो। Thank you so much, अपना ध्यान रखो, स्वस्थ रहो, मस्त रहो, मगर पढ़ते जरूर रहो। Take care and thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट lecture में।